एक बार हमेशा की तरह मैं आपको याद दिराना चाहूंगा कि आखिर हमने इस चेप्टर में क्या-क्या पढ़ लिया है तो बेटा हमने अब तक इस चेप्टर में विलेता पढ़ लिया है हेंड्री के नियम भी पढ़े वाश्पदाप क्या होता है वो देखा उसके उपर राउल के नियम के बारे में पढ़ा फिर अनादर्स मिलियन बहुत मज़ेदार था फिर अडू संख्या गुड हमने शुरू किया और अडू संख्या गुड के अंदर हमने देखा कि चाय के मुकाबले पानी के मुकाबले चाय का बॉलिंग पॉंट यादा होता है फिर यहां हमने देखा था पानी के मुकाबले आईस्क्रीम का हिमांक कम होता है और आज का जो क्लास है वो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है अज क्लास में हम पराशरन दाप के बारे में पढ़ेंगे। चली देखते हैं पराशरन क्या होता है और पराशरन दाप क्या होता है। तो चलो कहाने को बढ़ाते हैं तो अनुसंख्या गुण में कौथनांक में उन्नयान और हिमांक में अवनमन पढ़ चुके हैं आज हम पढ़ने वाले हैं परासरण दाप के बारे में तो चलो यहां आते हैं सबसे पहला प्रस्ण आप बताईए आपको क्या पता है परासरण के बारे में बेटा परासरण जिसे हम जिसे हम ऑस्मोसिस भी कहते हैं परासरण को ऑस्मोसिस और परासरण दाप को ऑस्मोटिक प्रेशर भी कहते हैं तो अब तुम मुझे बताओ आपको क्या पता है कि परअसरन क्या होता है इसके बारे में लोवर क्लास से परते आ रहे हैं क्लास नाइन्थ में ठेण्ट में थोड़ा बहुत आपको बताया गया पराऊसरन के बारे में ओके सा आखिर परासरान होता क्या है? मैं जब भी किसी बच्चे से प्रशन पूछता हूँ, मैं जब भी किसी बच्चे से ये पूछता हूँ कि परासरान क्या होता है? आस्मोसिस क्या होता है? तो वो एक दो बच्चे तो आंसर बता देते हैं, पर बहुत सारे बच्चे तूटे confusion अक्सर बच्यो दिमाग में रहता हैं मैं आप अपको सामने देख नहीं पा रहा हूं तде आसमो इसनों से कि प्रास्तरान क्या होता है कि बहुत सवाच्छों कि आहिए पढसर पता भी हो बहुत सारे बच्यों को इसका अंसर पता कि आखिर movement किस चीज़ का होता है विले का की विलायक का ये एक confusion होता है जब भी मैं परासरान के बारे में पूछता हूं तो दो confusion अक्सार बच्चों के दिमाग में होता है पहला कि भई गती कौन करता है कौन करता है किस का movement होता है विले का ये विलायक का और दूसरा confusion ये होता कि कहाँ से कहां कम सांधरता वाले से ज्यादा सांधरता वाले मुविमेंट होता है कि ज्यादा से कम के तरफ तो यह दो परेशानियां अकसर बच्चों दिमाग में रहता है अगर आपको इसमें डाउट नहीं है तो बहुत अच्छी बात है पर क्योंकि बहुत सार बच्चों को मैं जब फिजिकल क्लास लेता ह हो देख पाता हूँ कि बच्चों में अकसर यह दो कंफूजा रहता है तो बैटा आप lebih अगर कंफूज हैं परासरां को लेंकर या औसमोसिस को लेंकर तो कंफूजा नहीं का सिर्फ एक करन कहारण कि आपने परासरां का एक्चुल मीनिंग नहीं समझ आप ये परीभाष CR होता क्यूं है और कब तक होगा और कैसे होगा अगर आप यह समझ गया तो अपने आप आप परासरन का जो परिभाशा है वो आपके दिमाग में छप जाएगा तो हम बात करेंगे इस बारे में कि परासरन होता कब है दूसरा क्यूं होता है और तीसरा कब तक होता है अगर इसको पहले हटा देते हैं बेटा इसको हटा देते हैं मैंने यहाँ पर नीचे भी कुछ लिखा हुआ है उसको जरा चलो समझते हैं पर आसरान क्या होता है उसको समझने के लिए मैंने क्या किया मैंने ना यहाँ पर एक बड़ा सा बरतन ले लिया इस बरतन की बीच में मैंने एक partition कर दिया एक border बना दिया यह देखो मैंने एक partition कर दिया और मैंने जो partition किया है मैंने जो partition किया है बेटा उसमें देख सकते हो छोटे छोटे hole है छोटे छोटे छेद बने हुए है pores बने हुए है तो यहाँ पर छोटे छोटे पोर्स बने हुए इस बीच में जो मैंने पार्टिशन लिया है यहाँ बीच में मैंने जो पार्टिशन लिया इसमें छोटे छोटे होल बने हुए है अच्छा जी अब मैंने क्या किया दोनों तरफ दोनों तरफ बराबर मातरा में दोनों तरफ मैंने बराबर मातर में पानी ले लिया, वाटर ले लिया, और अब मैं क्या करूंगा, इसमें मिला दूंगा कोई भी एक विले, कोई भी एक सॉल्यूट, माहलों मैंने इसमें शक्कर मिला दिया, यह दोखे बेटा, यह शक्कर की अडू है, यह शक्कर की अडू इस तरफ भी मैंने शक्कर डाल दिया है इस तरफ भी मैंने शक्कर डाल दिया है बस फर्क इतना है कि एक तरफ शक्कर की कॉंटिटी यानि शक्कर की मातरा कम है एक तरफ शक्कर जादा है तो आप कहेंगे एक तरफ कम शांधर विल्यन है यह जो विल्यन है इसकी सांधरता कम है तो मैं लिख सकता हूं कि इसका इस वाले का concentration concentration मतलब सांधरता कम है less concentration less है और इस तरफ concentration high है यानि कि सांधरता ज्यादा है इस तरफ शक्कर कम है इस तरफ शक्कर ज्यादा है इधर सांधरता कम है इस तरफ सांधरता यह का पानई कम मीठा है यहां का पानई ज्यादा मीठा है अच्छा जी अप सुनना क्या होगा यह जो बीच में आपने इ संपर्ख में आगए उफ दोसरे के संपर्ख में आगाए अप देखना इससे होगा क्या आपको आपको कक्षा क्रीमटर्टर पढ़ा था उश्मा गतिकी यानि कि थर्मो डैनुमिक आपको याद कर देक्टा थर्मोडैनीमिक में एक डान्य में एक लॉख था जिरो पौक याद इस लॉट में क्या पढ़ाएया था याद दिलाँ या देखना असल में इस लॉक्षील को समझना मान लू आपके पास एक लोहे का तुकड़ा है जिसका तापमान है 25來到 श्रा मान लो और एक और लोहे का तुकड़ा है जिसका ताप मान 75 डिगरी सेल्सियस है और अब मैं अब देख सकते हैं कि एक लोहे का तुकड़ा थोड़ा ठंड़ा है और एक लोहे का तुकड़ा गर्म है अब बेटा मैं क्या करूँगा इन दोनों लोहे के तुकड़ों को आपस में जोड़ दूँगा ये देखिए मैंने क्या किया मैंने यहाँ पर इन दोनों लोहे के तुकड़ों को आपस में जोड़ दिया तो अब क्या होगा जो लोहा थोड़ा थंडा था जो लोहा थंडा था अब वो थोड़ा गर्म हो जाएगा और जो लोहा गर्म था वो थोड़ा थंडा हो जाएगा याने कि अपने आप क्या हुआ अपने आप यहाँ पर क्या हुआ उश्मा याने कि हीट ज्यादा ताप मान ज्यादा तापमान वाले ठोस से कम तापमान वाले ठोस के तरफ आता है उश्मा यानि कि उर्जा ज्यादा तापमान वाले ठोस से कम तापमान वाले ठोस के तरफ आएगा और ऐसा कब तक चलेगा जब तक दोनों ठोस का तापमान बराबर ना हो जाए यानि दोनों ठोस का ज स análम अवस्था में स सामे अवस्था में सा रीक वह भावन भी निकलेगा। पर इस से बाहर निकलने वाले उर्जेнов कारा थ यह आप लिए होते lat दूर ठॉकूर होते तो इनको एक दूसरे से कोई मतलब नहीं था। पर जैसी आपने उनको जोड दिया यह आ जोडते ही वो दोनों जो लोहे के तुकड़े थे इन्होंने कुछ ऐसा किया कि दोनों का ताप मान कुछ दिल के बाद एक जैसा हो गया तो यही लॉजिक अभी यहां पर लगता है अगर बीच में आपने जो पार्टिशन लिया है अगर वो पर्मनेंट पार्टिशन होता यह मतलब है कि अब दोनों विल्यन एक दूसरे के संपर्क में आ गया है अब क्योंकि दोनों विल्यन एक दूसरे के संपर्क में आ गया है और दोनों विल्यन का सांधरता बराबर नहीं है एक जैसा नहीं है तो अब यह दोनों विल्यन सोच रहे हैं कि चलो कुछ ऐसा करें कि दोनों तरफ विल्यन की सांधरता एक जैसी हो जाए क्योंकि अब ये दोनों एक दूसरे के कॉंटेक्ट में आ गए है तो अब ये दोनों विल्यन ये सोच रहे हैं कि चलिए कुछ ऐसा किया जाए कि दोनों तरफ का जो सांधरता है वो एक जैसा हो जाए और ऐसा करने के लिए ये दोनों क्या करते हैं सुनना बेटा अब ये दोनों क्या करेंगे तो अब मुझे आप एक बाँ बताओ दोनों तरफ शक्कर की मातरा अलग अलग है दोनों तरफ विले की मातरा अलग अलग है तो दोनों तरफ सांधरता अलग है याने कि दोनों तरफ पानी एक जैसा मीठा नहीं है तो अब ये दोनों बिल्लियन आखिर ऐसा क्या करेंगे कि दोनों तरफ सांधरता एक जैसा हो जाए दोनों तरफ का जो पानी है वो एक जैसा मीठा हो जाए क्या होने वाला है सुनना यहां पर दोनों तरफ सांधरता एक जैसा करने के लिए या ला क्यों ना मैं यहां से शक्कर के अड़ू इधर ले आऊं क्यों ना यहां यहां देखो यह बहुत सारे शक्कर के अड़ू है यानि कि विले विले के अड़ू है तो अगर मैं शक्कर के अड़ू थोड़े से इस तरफ ले आऊं तो एक समय ऐसा आएगा दुनों तरफ शक् मिलें आपने के इंधर नहीं आसकता वह इस तरफ न ही आ पाइगा नहीं किया अब बचछा दू सर भी कल क्या तो दूसरा भी कल्प है पानी याने की विलायक विलायक याने की पानी जल जल तो अब क्या होगा अब पानी यहां से यहां भागेगा पानी इस तरफ से इस तरफ जाएगा तो इस तरफ का देखो आयतन बढ़ेगा आयतन बढ़ेगा पानी के लेवल बढ़ता जा रहा है पा यानि कि विलियन गाड़ा होता जा रहा है याद रखना हमारा टार्गेट क्या है इधर का विलियन और इधर का विलियन दोनों तरफ सांधरता बराबर करना है यानि कि दोनों तरफ के पानी को एक जैसा मीठा करना है तो पानी अपने आप भाग रहा है तो इधर पानी का लेवल कम होगा जिससे पानी गाड़ा होगा और मिठास जो पहले कम था वो बढ़ता जाएगा यानि कि इस तरफ का सांधरता जो पहले कम था अब बढ़ेगा और इस तरफ पानी बढ़ रहा है पानी बढ़ रहा है यानि कि विल्यन फीका होता जा रहा है तो जो विल्यन पहले जादा मीठा था अब वो कम मीठा होगा यानि कि आयतन बढ़ने से आपको पता होना चीए आयतन बढ़ने से सांधरता कम होता है तो बस बेटा क्या है उन्नियम याद है आपको सांधरता आयतन के वितकरमानुपाती होता है तो यहां आयतन कम हुआ तो सांधरता बढ़ा यहां आयतन बढ़ा तो सांधरता कम हुआ तो इससे अब क्या होगा? इससे क्या होगा? कि जिस विल्यन का पहले सांधरता कम था अब वो बढ़ रहा है और जिस विल्यन का सांधरता ज्यादधा वो कम हो रहा है और ऐसा चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा कब तक जब तक दो तरफ विल्यन का सांधरता एक जैसा ना हो जाए तो आपने क्या देखा? यहां पर एक घटना हुई जो अपने आप अप शुरू हो गई, उसमें क्या हुआ? अपने आप पानी, अपने आप पानी, कम सांधरता वाले विल्यन से जादा के तरफ गया, हमेशा पहली बात पानी ही मूव करेगा, और दूसरा कहां से कहां? कम सां तो आस्मोसजी क्या होता है बोफ्मेंट औफ घमासाओंगा मुव्मेंट ऑफ-मीत ओटर यह लिए चानियांट्रियंट मॉलेकूल कि प्रांस अलती डोन्य तलिवफ़ करेगा हैं अलत्री सद्सांधरता नाहोच आप बताई यह जैसा दो हो इसेशन लिया, उसमें इतना छोटे छेद है कि शक्कर के अडू पार नहीं हो पाएं, इस तरह के पार्टिशन को आप कहते हैं, बेटा, अर्ध पार गम्यां, अर्ध पार घर में भिली, आपने बोला अर्ध पार गम्यां, याने की आधा पार करने का चमता, तो यह जो बीच यह नहीं दे रहा है यह यह जो यह जो बीच में पार्मिशन लिए हो वह शक्कर के अड़गों को पार होने का परमिशन नहीं दे रहा है इसको बोलते हैं भटा हम लों Semi Permeable Membrane कई बार तो कई शब्द हिंदी में फटाकस दिमाग में आता नहीं है तो मैंने कहा कि कई बच्चों को ये डाउट होता कि क्या मूव करता है विले की विलायक तो क्लियर है बटा विले मूव नहीं कर सकता शक्कर मूव नहीं कर सकता क्यों क्योंकि बीच में जो partition है उसमें 6 दितने चोटे हैं कि विले मूव नहीं कर सकता अब बता दूसरा विलायक तो कौन मूव करेगा हमेशा विलायक कहां से कहां लो से हाई लो से हाई क्यों ओकि दोनों तरप का साधरता एक जैसा हो सकें तो चलिए आखरी बार रिपीट करता हूं कि जब भी दो अलग अलग सांधरता वाले विल्लियंग तकरएंगे तो हमेशा पानी कम सांधरिलियंग से ज्याधा सांधर विल्यन तरब जाएगा और इसी घटनक बोलते हैं परासरन यानि की ऑस्मोसीज और अवर असा कब तक होता है जब तक दुनों तरब का जो सांधरता है वो एक जैसा ना हो जाए ठीक है अब यह तो हो गया परासरन अब बात करते हैं परासरन दाब क्या होता है तो पानी अपने आप मूव कर रहा है गौर सुनना पानी अपने आप जा रहा है यानि कि परासरन चल रहा है परासरन चल रहा है एक समय ऐसा आएगा कि परासरन रुख जाएगा पानी का जो गती है पानी का जो मुव्मेंट हो रुख जाएगा मुझे पता है पर मैं चाहता हूं कि इस घटना को मैं रोकूं मैं चाहता हूँ इस घटना को मैं रोकूं मैं परासरन को रोकने जा रहा हूँ मैं परासरन को रोकने जा रहा हूँ कैसे करूंगा उसके लिए जाज़बटे मैंने क्या किया मैंने यहाँ पर एक पिश्टन लगा दिया यह देखिए मैंने यहाँ पर एक पिश्टन लगा दिया और इस पिश्टन के माध्यम से अब मैं इधर दाब दाब लगाऊंगा यानि की प्रेशर प्रेशर लगाऊंगा तुम बताओ पानी जो इस तरफ जा रहा है पानी जो इस तरफ जा रहा है बेटा उसके गती के विरुध मैंने दाब लगाया प जब भी पानी जिस दिशा में जा रहा हो उसके विरुद अगर आपने दाब लगाया तो पानी मूव करना बंद कर देगा याने की परासरन रुक जाएगा तो गौर सुनना वह दाब वह दाब जो परासरन को रोक दे वह दाब जो जल के गती को रोक दे कहलाता है बेटा परा परासरन दाब किसे कहते हैं मैंने साब लिखा है कि वह दाब जो परासरन को रोक दे पानी के गती को रोक दे उसे कहते हैं बेटा हम परासरन दाब अब कई लोग सोच रहोंगे क्यूं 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 रोके वो तो कभीन-कभी अपने आप रूखी जाएगा कभीन-कभी पर परेशन्द तो अपने आप रूख जा ऐगा पर जबरदस्ति क्यों हम क्यों रोक रहें इसको मैं बताउंगा परासरन का debt up को यो देना पड़ा परासरन क्यों रोखना परता है ये भी मैं आपको बताउंगा फिलहाल यह पर सब्सक्राइब का देफिनेशन था प्रास्त्राण दाप का डेफिनेशन स्क्रीन शॉट लिजे फिर कहानी को आगे बढ़ाता हूं मैं तब तक आपके थोड़े कमेंट पढ़ लू क्या बोल रहें आप बेटा बारवीम बड़े बड़े चेप्टर है अच्छा मैं आपके खुश खबर देता हूं हाला कि हम इसकी बारें बाद में डिस्कस करेंगे अभी न अभी क्या चरहा अप्रेल मैं से मैं से मेरी क्लासेस सुबे होंगी अभी जब ता छुट्टी चलेंगी और सुबे हमनों हर दिन क्लास लगाएंगे अभी हमनों डिस्कस कर रहते सुबे हमनों हर दिन क्लास लगाएंगे ताकि गर्मी भर में अधिक से अधिक से लिबस हमारा हो सके ठीक है तब है तो अब आप चिंटना करें आपको वे बताया जाएगा चलो आगे बरतें बेटा तो अभी मैं लगाया तो औसमुसिस रुख गया गोर सो सुनना जब मैंने प्रेशर लगाया तो पानी इस तरफ जाना बंद कर दिया उपNew चरफ फ्र quadrant कर दिया अब तु मुझे बताओ अगर अब मैं और ज्यादा प्रेसर लगा दूगा यहां पर अगर मैं और ज़्यादा प्रेशा लगा दूँगा प्रासरन दाब से भी ज़्यादा प्रेशा लगा दूँगा तो अगर मैं यहाँ और ज़्यादा प्रेशा लगाया तो क्या होगा बताएंगे मेरे को सो कि एक यह तुम्होचा जनी खर्व ने होगा कुछ और होने वाला है आगर मैं दाब लगाता हूं तो पानी का मूवमिंट रुख जाएगा अगर मैं जादा दाब लगा दिया तो पानी उल्टा भागेका पानी इस तरह से इस तरफ भागे गा अब पानी उल्टा भागेगा तो इसको बोलते हैं बेटा ये क्या था ये क्या था परास्रान यानिके आस्मोसिस ये क्या था आस्मोसिस अभी तक क्या हो रहा था आस्मोसिस अब आप यहां पर बहुत ज्यादा प्रेशा लगा रहे हैं तो जब आप ज्यादा प्रेशा लगा देते हैं तो पानी उल्टे दिशा में जाएगे, तो बोलते हैं बटा, reverse osmosis, reverse osmosis, मैंने कहा, reverse osmosis, क्या बोला मैंने, reverse osmosis, आरो, आरो, आरो purifier, आरो purifier का पानी पिये हो न, है जी, आप देखना, टीवी में भी ग्या पना आता है, आरो purifier का ही पानी पिये, तो बताओ, आपने हैं हैं बटा, आरो purifier, तो पानी पीने के लिए जब हम आरो purifier चुरते हैं, तो तो आरो का मतलब होता है, reverse osmosis, हैं जी, आरो का मतलब होता है, लीवार्स आस्मोसिस याने कि आपके घर में वो जो आरो प्यूरिफायर है आरो प्यूरिफायर है ना तो बेटा वो आरो प्यूरिफायर में जो आरो शब्द है उसका मतलब रिवर्स आस्मोसिस होता है याने कि जो रिवर जो जो आरो प्यूरिफायर सोते हैं उसमें रिवर्स आस्मोस विपरित पराश्रान कहते हैं उसको विपरित पराश्रान कहा जाता है ठीक है तो अभी इसको explain करने के लिए चलो एक बार मैं दुबारा यहां पर कहानी में वापस आता हूं कि आखिर एक मिनट एक मिनट तो आखिर हाँ आखिर आरो प्यूरिफायर कैसे काम करता है आरो प्यूरिफायर कैसे काम करता है चलो मैं आको दिखाता हूं ठीक है यहां देखना चलो एक आरो प्यूरिफायर बना लेते हैं बेटा आरो प्यूरिफायर बिल्कुल सिंपल है बिल्कुल वैसा ही है जैसे अभी आपने द देखा था यह देखो यह देखो यह देखो मालो कि मैं यहां पर एक आरो प्यूरिफायर आपके लिए बना रहा हूं अच्छा को पता बेटा यह जो आरो प्यूरिफायर होता है यह बहुत ताकतवर होता है यह जो आरो प्यूरिफायर होता है यह बहुत ताकतवर होता है इत प्यूरिफायर उसमें से पीने लायक पानी निकाल के आपको देदेगा आरो प्यूरिफायर इतना ताकतवर होता है कि आप इसके अंदर कितना भी गंदा पानी डाल दो कितना भी गंदा पानी डाल दो बेटा आरो प्यूरिफायर आपके लिए उसके अंदर से पीने लायक प करीब बारा तेरा साल पहले की बात है जब Aro Purifier शुरू-चुरू market में आए था तो na TV में विज्ञापन आता था एक विज्यापन मुझा याद है उस विज्ञापन भूता था एक करोड चैलेंज मुझे भी याद रबारा तेरा साल पहले की बात है टीवी में एक एक करोड चैलेंज आप अपने घर से गंदा पानी लाइए हम आपको पीने लायक पानी देंगे ऐसा कुछ विज्यापन था एक करोड चैलेंज और उस विज्यापन में दिखाता था कोई नाली से पानी ला रहा है कोई नाले से पानी ला रहा है कोई यहां से तो क्या ऐसा सं पानी निकाल सकता है अब प्लीज अब कोई करेगा नहीं आप नाली के यह चेक करने लिए अच्छा सर ने ऐसे बोला था कन्फरम करते हैं कि सही बोला है कि जूड तब उसके लिए पर मैं जो बोल रहा हूं इसको सच यह जूड शाबित करने के लिए आप नाली का पानी अभी ऐसा हुआ तो हा रोफ प्यूरीफार बहुत ताकतवार होता है अभठ कैसे काम करता मैं आपको सीखाता हूं समझने के लिए एक काम करते हैं बटा जो समुद्री पानी होता है जो समुद्र का पानी जो समुद्र का पानी से खुब सारा नमक होता है उसमें धेर सारा नमक होता है हम उस पानी को नहीं पी सकते तो बटा समुद्र के पानी से चलिए अब मैं आपको पीने लायक पानी निकाल के दिखाता हूँ माल लो कि मैं यहाँ पर ले लेता हूँ sea water यानि की समुद्री पानी अब आपको पता है बटा अगर मैं यहाँ से समुद्री पानी अंदर भेजूँगा तो समुद्री पानी में धेर सारा नमक होता है धेर सारा नमक होता है और इस तरफ नॉर्मल पानी है नॉर्मल पानी है मतलब या तो उसमें नमक नहीं होगा यह नहीं के बराबर होगा नहीं है समझो तो बेटा इस तरफ नमक पानी है यानि कि इस तरफ सांधरता यानि कॉंसेंट्रेशन हाई है इस तरफ नमक कम है यानि कि सांधरता कम है लो कंसेंट्रेशन अब सुनो मैंने इस तरफ नमक वाला पानी डाल दिया मैं जानता हुआ इस पानी को नहीं पी सकता अब सुना मेरी अगर मैं कुछ नहीं करूँगा तो अपने आप परासरन शुरू हो जाएगा याद रखना परासरन एक स्वताह परिवर्तित अभिक्रिया है यानिकि अपने आप होने वारा क्रिया है अगर कुछ नहीं करोगे न तो अपने आप पानी इधर जाएगा इधर को जाएगा मैं मैं बता चुका हूं मैं बता चुका हूं कि पानी हमेशा कम सांधरता से जादा सांधरता के तरफ आता है तो अगर मैं कुछ नहीं करूंगा तो पानी इस तरफ आएगा लेकिन मैं कुछ करूंगा क्या यहां से प्रेशर देने वाला हूं तो बेटा अगर मैं यहां से भयानक pressure दूंगा अगर मैं यहां से बहुत high pressure दूँगा तो क्या होगा पानी उल्टा भागेगा किस तरफ इस तरफ पानी धर जा रहा है तो बिटा नमक यही रह जाएगा नमक यही रह जाएगा और नमक वाले पानी से मैंने पीने लायक पानी निकाल दिया धीरे धीरे जल का इस तर बढ़े गए तो पानी के लेवल बढ़ रहा है उसके पानी पानी यहां से बाहर आएगा आप एक ग्लास लीजिए पानी को जमा कीजिए और पी लीजिए तो इस तरह से वह ऐसा टाइप को दिखता है उस आरोफ प्यूरी फैर में उपर का हिस्सा पार दर्शी होता है ट्रास्परेंट है ना उपर का हिस्सा पार दर्शी होता है ट्रास्परेंट रहता है जिसमें अंदर में अजीब अजीब टाइप का मशिन दिखता होगा आप ध्यान दिया बहुत पेची दे तंत्र सिस्टम दिखाई देगा वो क्यों दिखाने के लिए अरे भाई आरो प्यूरिफायर खरीद के लाओंगा तो ऐसा अजीब अजीब टाइप का मसीन दिखेगा तब तो मेरे को लएगा ना कि हाँ इसे मसीन लगा है काम करेगा सबको ढग दूंगा मसीन लगा होता है ने बेटा वह बहुत ताकतवर होता है ताकतवर मतलब हाई प्रेशर क्रियेट करने के लिए हाई प्रेशर क्रियेट करने के लिए तो क्या समझे अगर यह आरो प्यूरिफायर है तो इसमें लगा हुआ मसीन इतना हाई प्रेशर क्रियेट करता है कि यहा को सकता तुमने ऐसा आपको और हिए साउल्य याने के विले को यहाँ रोक्देगा और सिर्फ पानी को सिर्फ पानी को इधर आने देगा जिसे कारण आप पीने लायक पानी ले सकते हैं अब अब एक करीब चार-पांस साल पहले बेटा मैंने मैंने एक आर्टिकल पढ़ रहा था चार-पांस साल पहले मैंने एक आर्टिकल पढ़ा जिसमें लिखा हुआ था कि अगर आप आरो प्यूरिफायर का पानी बहुत सालों तक पीते रहोगे तो आपका बॉडी प्रॉबलम में आ सकता है मैंने एक आर्टिकल में पढ़ा था कि अगर आप आरो प्यूरिफायर का पानी बहुत सालों तक पी ओगे तो आपका जो body है वो problem में आ सकता है कैसे कैसे मैं आपको बताता हूँ अच्छा आपको पता है यह जो आरो purifier होता है ने बेटा यह इतना ताकतवर होता है कि पानी में जो जहरीले ions होते हैं जहरीले ions याने की जैसे की arsenic, arsenic, lead, हाँ जी mercury तो जहां सुनेंगे पानी में जो harmful जो नुकसान डायक ions होते हैं उसको यह रोक देता है पानी में अगर जहरीले ions हैं तो उसके रोक देता है क्योंकि यह बहुत ताकतवर है पर परशानी क्या है कि बीच में आपने यहां जो partition लिए है ने बेटा बीच में यहां पर जो partition है वो यह जज नहीं कर पाता कि जो आयन है वो हमारे body के लिए काम का है कि नहीं है मेरे कहने का मतलब है यह जो partition है यह सब को रोकता है सब को रोकता है चाहे वो बुरे ions हो यह अथे ions हो अब बेटा परशानी यह है कि आपको पता होना चीह है कि पानी में कुछ ऐसे आयन भी होते हैं जो हमारे body के लिए काम के हैं जैसे कि बेटा sodium आयन, chloride आयन, magnesium आयन, calcium आयन यह सब ऐसे आयन है जो हमारे body के लिए जरूरी है अब परशानी क्या है यह तो पहचान नहीं पाता differentiate नहीं कर पाता यह क्या करेगा खराब आयन को तो रोके गही अच्छे ions को भी रोकने लगता है मतलब तुम ऐसा पानी पी रहे हो जिसमें वे ions नहीं है जो हमारे body के तो अब क्या करें प्यूं कि ने प्यूं अब क्या करें इसे प्यूं कि ने प्यूं तो जवाब है बेटा पी लेना चाहिए जवाब है पी लेना चाहिए क्योंकि पहला target है कि खराब आयस हमारे body में ना जाए और दूसरा अगर ये मेरे body में नहीं जा रहे हैं तो दूसरे फल खाते हैं, उसके माध्यम से इन आयनों की कमी को पूराप कर सकते हो, पर एक बार अगर ये आपके बॉड़ी में घुज गया, ज्यादा खर्चा भी ठा देगा, तो चिंता ना करें, अगर आपके बॉड़ी में ये सब आयन्स की कमी हो जाएगी, तो खान पान से, अच्छ मैंने बताया परासरन क्या होता है, दूसरा बताया परासरन दाप क्या होता है, और तीसरा मैंने बताया कि विपरित परासरन क्या होता है, अब चलिए मैं आपको बताता हूँ, परासरन हमारे आम जीवन में कहां कहां देखने को मिलता है, परासरन के अनुप्रियोग क्या ह बस इतना याद रखना कि परासरन गौर सुने बैटा जो परासरन होता है उसमें एक ही चीज होगा पहला पानी मूफ करेगा कहां पानी मूफ करेगा कम सांधरता वाले निकाय से जादा शांधरता वाले निकाय के तरफ बस इतनी से बात आपको याद रखनी है ठीक है तो आप लिख किलाते नहीं हो बस explain करते हो तो आप लोग के लिए यह सब लिख किलाता हूं हाला कि हम थोड़ा ज्यादा ही बताते हैं पर उसके बावजूद जो कुछ आपको explain किया जाता है आप क्या किया करो जैसी टीचर आपको कुछ पढ़ाता है उसी दिन आप रात में थोड़ा सा पूस्तक से पढ़ लो तो आपके दिमांग में बैठ जाएगा आप एकदम बात इस चैप्टर का नोट्स अभी अपलोड नहीं हुआ है एक दो दिन में हो जाएगा तो वहीं बोल रहा हूं बेटा आपना सीखो कि आपको क्या बताया जा रहा है और खुछ से नोट्स बना लिए ना वह आपको याद भी हो जाएगा और एक्जाम में बहुत कारगर साबि ठीक है यहाँ देखना मैंने ना एक बरतन ले लिया बेटा एक बरतन ले लिया इस बरतन में मैंने पानी ले लिया पानी ले लिया और इसके अंदर जानते हैं मैंने क्या ले लिया बेटा इसके अंदर मैं ले लिया किश्मिश यह देखो किश्मिश इसों बहुत हैं रेज नहीं होता याने कि किश्मिस में जो पानी है वह बहुत मिठा है यानि किश्मिस है हाई कंसंट्रेशन में हाई कंसंट्रेशन और बाहर का पानी मिठा नहीं है यानि बाहर का पानी है लो कंसंट्रेशन में यानि कम सांधरता में और मैंने अभी अभी आपको बताया था जब अलग-अलग सांधरता वाले विल्यन तकराते हैं तो पानी अपने आप कम सांधरता से जादा के तरफ जाने लगता है तो अपने आप पानी कम सांधरता से जादा के तरफ जाएगा यानि पानी किश्मिस के अंदर जाएगा किश्मिस फूल जाएगा इस घटना को बोलते हैं बेटा हम लोग इसको बोलते हम लोग एंडो आस्मोसिस जब पानी किसी निकाय के किसी सिस्टम के अंदर जाए इसे बोलते बेटा एंडो आस्मोसिस जाने कि अंतापरास रहना अच्छा एक उदारन और देखो एक उदारन और देखो जी एक देखो मैंने ना एक बरतन ले ल बाहर कौन बाहर बाहर चो पानी में तेर सारा शक्कर घॉल दिया है या राल है जो स intuit पानी आनल नोस वह बहुत जो सारा मिठा है भाहर का जो पानी है वह बहूत मेठा है या इस इस बार बाहर है high concentration और अंगुर पानी के मुकाबले कम मिठा हो गया यानि कि यह है बेटा कम concentration और मैंने क्या बताया था जब अलग सांधरता वाले निकाए आपस में टकराते हैं तो पानी अपने आप कहां से कहां जाता है कम सांधरता से जादा के तरफ यानि कि इस बार पान याने की ठीक तो है ठीक तो है एक्जो ओस्मोसिस यानि की पानी का बाहर जाना तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसे उधारण हैं जिसमें आपको दो अलग अलग सांध्र वाले जो सिस्टम हैं जब वो टकराते हैं तो पानी को मूवमेंट अपने आप किसी एक निशा से दू प्लीज इसका स्क्रीन शॉट लेंगे मैं थोड़ा पानी पी लूँ और आप के कमेंट थोड़ा देख लूँ प्लीज इसकी शॉट लेंगे बेटा बेटा आप पूछ रहा हो कि अंदर ही अंदर सब कुछ हो जा रहा है तो फिर उसको अंता कैसे बोले आपने कछा ग्यारव किसमिस कैसे बनाते हैं या अच्छा कोर्शन आपने पूछा है पता है अभी एक बच्चे ना पूछा है किसमिस कैसे बनाते हैं कई बच्चों को ऐसा लगता है कि अंगूर को सुखा देने से किसमिस बन जाता होगा है ना ना इल्ले नहीं बनता है अगर आप अंगूर को स रहते हैं मस ऑलो सूखने वाला रहता इसको राख मिष्ट कैसे बनता है कि एसे बताता हूं हम क्या करते हैं अंगूर को पानी में डाल देते हैं ऐसे पानी में το कूप सारा नमक होता है शक्कर नहीं होता शक्कर नहीं होता खूब सारा नमक होता है तो पानी में अगर खूब सारा नमक रहेगा उसमें अंगूर को डालोगे तो बैटा अंगूर के तुलना में पानी ज्यादा सांध्र है अब सांध्रता चेक करते समय यह जरूरी थोड़ी है कि इसमें भी अंगूर हो इसमें भी शक्कर हो इसमें भी शक्कर हो ऐसा नहीं है एक में शक्कर हो सकता है तो अंगूर को पहले हम कुछ समय के लिए ज्यादा सांधर विल्यन में डुबाते हैं यानि कि नमक वाले पानी में डुबाते हैं जिससे अंगूर श्रिंक हो जाता है सिकूर जाता है क्यों सिकूर जाता है अंगूर के अंदर से पानी निकल जाता है वह सिकूर जाता है उसके बाद उसको सुखाते हैं और फिर वो बनता है किस्मिस फिर वो बनता है किस्मिस करक्ट ओके अगे बढ़ते हैं तो अभी आपने देखा कि क्या होता है परासरन फिर आपने देखा परासरन दाब क्या होता है बाहे परासरन और अंतह परासरन क्या होता यह अब चलो कहानी को आगे बढ़ अभी कुछ दिर पहले आपने देखा था कि इस इक्जामपल में जब मैंने प्रैशर दिया तो परासरन रुख गया था अब मैंने कितना प्रैशर दिया उसको चेक करने के लिए आप यहां पर न ऐसा आप बैरोमिटर लगा सकते हो बेटा यह देखो आप यहां बैरोमिटर लगा सकते हो किसको बोलते हैं बैरोमिटर दाब ग्यात करने के लिए यानि प्रैशर पता करने के लिए हम बैरोमिटर लगाते हैं यहां से लगा दो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आपने कितना दाब लगाया अब कोशन यह उठता है कि क्या परासरण दाब भी अडू संख्या गुड़ है है जी भूलेंगे नहीं बेटा अभी आप अडू संख्या गुड़ पढ़ रहे हैं अभी आप अडू संख्या गुड़ पढ़ रहे हैं याने की 취능, Colligative, Properties पढ़ रहे हो और अडू संख्या गुड़ क्या होता है वे गुड़ जो मिलाए गए सॉल्यूट के मातरा पे निर्भर करते हैं वे गऴ जो मिलाए गए विले के मातरा पे निर्भर करते हैं उसे वो देफ़ अडू संख्या गुड़ तो हमने देखा था कि कोथनांग में उन्यान और हिमांग में अवनमन हाँ ये अडू संख्या गुड तो थे पर अब प्रशन है कि क्या परासरन दाप भी अडू संख्या गुड है मतलब क्या ये भी और वो की संख्या पर निर्भर करता है हां करता है कैसे बेटा इस तरफ विले कम था इस तरफ विले ज्यादा था तो पानी इधर आ रहा है गौर सुनना पानी इस तरफ आ रहा है क्योंकि आपने इस तरफ विले ज्यादा लिया हुआ है तो पानी यहां रह तो बेटा अगर आप इधर और ज्यादा मातरा में अगर आप यहां और ज्यादा मातरा में विले लोगे याने कि विले के मातरा बढ़ाओगे विले के अड़ों की मातरा बढ़ाओगे तो बेटा अब पानी और ज्यादा इस्ट्रॉंगली मूव करेगा पानी और ज्यादा से इधर मूफ करेगा तो उसको रोकने के लिए प्रैशर भी आपको ज्यादा देना पड़ेगा तो क्या समझे प्रैशर ज्यादा देना पड़ेगा कि कम देना पड़ेगा वो अड़ों के संख्या पर डिपेंड कर रहा है इसलिए इसको अडू संख्या गुड कहते है इसलि परासरन दाब केलकुलेट करने के लिए हमारे पास जो सूत्र है वो ये है अच्छा पहले पतादू बेटा परासरन दाब को ना परासरन दाब को हम पाई से दर साते हैं पाई से पाई से और परासरन दाब केलकुलेट करने का सूत्र है पाई इक्वल टू सी आर टी एक और तो यह दो सूत्र हैं जिसके माध्यम से आप क्या ग्याद कर सकते हैं प्रासरणदाब और इस सूत्र में इस सूत्र में आर क्या है आपने कल्छा ग्यारवी में पढ़ा है इलेवंत में आपने पढ़ा है आर होता है बटा गैस कॉंस्टेंट जिसका कितना वैल्ली होता है जीरो पॉइंट जीरो एट टू वन लीटर एटी एम पर केल्वीन पर मो तो यह देखें इन दोनों सूत्रों का हम समय के साथ साथ उप्योग करेंगे और इसके निमेरिकल भी कि बनाएंगे चलिए इसको पहले इसक्रिंशोट ले लिजए प्लीज एक बच्चा पूछ रहा है एट पॉइंट पॉन्ट्री रहा हो भी होता है एट पॉइंट थ्री भी होता है पर यहां पर 8.3 नहीं होगा क्यों बताता हूँ मैं आपको आरटी क्या है बटा आर गैस और टी ताप मान है टी ताप मान है सी क्या है सी सांधरता है अरे भई आपका पूछना बिल्कुल सोभाविक है आप पूछ सकते हो सी क्या है टी क्या है पर आपने नोटिस क्या है केमेश्ट्री में पूरे केमेश्ट्री में जब जब टी लिखा जाता है तो ताप मानी होता है सी लिखा जाता है तो वह सांधरता यानि कॉंसेंट्रेशन ही होता है अच्छा बच्चा पूछ रहा था कि सर आर का मान तो 8.314 होता है आपने 0.021 क्यों लिग दिया मैं आपको को बताता हूं बेटा अगर आप क्लास 11 पढ़े हो अच्छे से तो आपको याद होगा आर का मान आर का जो मान है वह आपने 8.314 पढ़ा है कच्छा 11 वी में और अभी बता रहा हूं कि आर का मान 0.0821 लीटर ATM पर केलवीन होता है बेटा आर के दो वैल्यू होते हैं पर कब कब कौन सा वैल्यू यूज करते हैं सुन लो जारा जब आपके आप उर्जा उर्जा वाला चैप्टर पढ़ोगे उर्जा याने की एनर्जी या फिर हीट तो जब हम उर्जा या उश्मा से सम्मंधित अब होता यह होता है असलमें आर यही होता है पर इसमें आर की क्या है लीटर एटीम आर की काई क्या है लीटर एटीम और मैं आपको बता दूँ मैं आपको बता दूँ एक लीटर एटीम होता है बेटा 101.3 जूल के बराबर तो इसका ये मतलब हुआ कि अगर आप इस उपर वाले आर में 0.0821 बेटा अगर आप लीटर एटीम को हटाना चाहते हो और जूल लाना चाहते हो इसमें गुड़ा कर दो 101.3 तो लीटर एटीम हट जाएगा जूल बन जाएगा और इसमें गुड़ा करते ही यहीं माना आएगा तो असल में आर का वैल्यू इतना ही रहता है पर लीटर एटीम खोटा कि जूल के रूप में जब लेते हैं तो इस से मल्टीप्लाई करना पड़ता है तो जूल बन जाता है बेटा तो इस चेप्टर में आप इस चेप्टर में अभी आप क्या पढ़ रहे हो विल्लियन याने की सॉल्यूशन और आपने देखा है इस चेप्टर में हम दाब के बारें बात करते हैं आयतन के बारें बात करते जो आर का यह वैल्ली होगा और जब ऊरज्रा के बारें बात करेंगे तो यह वैल्ली होगा और क्या है किसकी बार बार भी पढ़ हिल्राइए नहीं हम बार है उति श्रख से हैं बोले ना रहे है बयोग में लाना पड़ता है चाहओ तो इसके इसका भी음 मेहनत कर रहे हैं और आखिर तक करेंगे आप हमारा साथ दो रिजल्ट सच में बहुत अच्छा एगा तो आप यहां बस पढ़िए आकर के परासरन दाप के बारे में बात करें याने की ऑस्मोटिक प्रेशर के बारे में बात करें तो एक बार मैं याद दिलाएता हूं ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है परासरन दाप क्या होता है परासरन के घटना को रोकने के लिए परासरन के प्रोसेस को रोकने के लिए हम जो द सबस्क्राइब लगाते उसे को परासरों रदाब कहा जाता है और परासरों रदाब को क्यलकुलेट करने के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है पाई इकवल टू सी आर्टी और बीटा होता है पाई प्लू बीद अपॉन एम बी आर टी अपॉन वी देखें यह दो सूतर मैं आपको पिछले क्लास में बता चुका हूँ और यह भी बता चुका हूँ इस फॉर्मूला में किस किस चीज को क्या बोलते हैं और कुछ चोटी-मूटी बाते भी मैंने आपको बताई थी जैसे की जैसे की आर का जो मान है हूँ यह बता चुका हूँ कि कुछ भी हो जाए आयतन जो होगा उसे लीटर में ही लेना है कुछ भी हो जाए दाब जो होगा उसको ATM में ही लेना है और चाहिए कुछ भी हो जाए ताप मान जो होता है ताप मान ताप मान जो होता है उसे केल्वीन मिलेना है बाकि ATM में कैसे लाते हैं लीटर में कैसे लाते हैं कैलरीन में कैसे लाते यह आपको पिछले क्लास पर सिखा चुका हूं अच्छा जी इन सब के अलावा भी मैंने कुछ बाते आपको बताई थी बैटा कि अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हुआ आया अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखावाया 2% glucose solution 2% glucose का विल्यान तो इसका क्या अर्थ निकालना है मैंने बोला था जब भी किसी प्रश्ण में percentage दिया रहता है तो उसका मतलब होता है कि 2 ग्राम glucose उपस्थित है 100 ml विल्यान में तो मैं आपको चोटी चोटी चीजे बता चुका हूँ कि आखिर आर का मान क्या होगा और जब भी किसी प्रश्ण में percentage दिया रहता है उसका क्या मतलब होगा और अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हुआ है अगर किसी प्रश्ण में लिखा ह सम परासरी है सम परासरी मतलब होता है बेटा आईजो टोनिक तो अगर किसी प्रश्ण में अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हो आया कि दो विल्यान सम परासरी है यह आईजो टोनिक है तो इसका अर्थ होता है कि उन दोनों विल्यान का उन दोनों विल्यान का जो परास परासरणदाब है उसका मान बराबर होगा या दोनों विल्यन का सांधरता बराबर होगा ध्यान देना सांधरता बराबर होगा तो अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हुआ आया कि दो विल्यन का दो विल्यन का दो विल्यन आइजोटोनिक है यह दो विल्यन सम परासरी है तो इसका ये अर्थ निकालेंगे कि हमारे पास दो विलियन है दोनों का परासरण दाप बराबर है या फिर या फिर जो सांधरता है कंसंट्रेशन सांधरता है वो बराबर है तो एक बार मैं चाहूंगा दोबारा इसको आप स्क्रीन शॉट ले लिजिए या लिख लीजिए फिर अब हमें निमेरिकल भी बनाना है प्लीज इसको लिख लेंगे बेटा क्या वो दिखाई नहीं दे रहा है क्यों दिखाई नहीं दे रहा है लीजिए इसके स्क्रीन शॉट ले लिजिए या इसका कॉपी कर लिजिए फटाफट फट फिर निस अब के माध्यम से मैं कुछ परश्ट न आपको करवाने माला हूं बटाज आज हम निमेरिकल करेंगे ओके समने देख लिए यह क्या चीज है क्लियर है ओके तो आगे बढ़ते हैं चलिए तो इसको मैं थोड़ा चोटा कर दूँ फिर से अब दिखाई नहीं दे रहा है तो आप चिंता ना करें एक बार तो आपने इसके स्क्रीन शॉट लेहीं लिया है अब अब कुछ चीजे मैं आपको और बताना चाहता हूं बेटा जैसे की जैसे की जब हम लोगों ने कुछ बाते आपको और बताना चाहता हूं जब हम कुछ बाते आपको और बताना चाहता हूं जब हम कुछ बाते आपको और बताना चाहता हूं जब हम कुछ बाते आपको और M B W A फिर हमने हीमांक में आवनावन पढ़ा हीमांक में आवनावन पढ़ा तो वो ऐसा कुछ था W B इन्टू 1000 M B W A फिर जब परासरान दाप पढ़ा तो ऐसे पढ़ा W B अपान M B R T by B अब जब गौर से सुनेगा इन सभी सूत्रों में इन सभी सूत्रों में एक चीश समान है सांधरता सांधरता भूलेंगे नहीं आप अडू संख्या गुड पढ़ रहे हैं और अडू संख्या गुड उस विल्यन का जादा होता है जिसका सांधरता जादा होता है मैं फिर इपिट करता हूँ अभी आप अडू संख्या गुड पढ़ रहे हैं और अडू संख्या गुड उस विल्यन का जादा होता है जिसका सांधरता जादा होता है तो कहिन कहीं अडू संख्या गुड ये सब ये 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 सब अडू संख्या गुड है और अगर ये अरुसंख्या गुड़ है तो कहीं कहीं सांधरता इनके लिए एक बहुत important role play करते हैं तो आखिर सांधरता है कहाँ पर तो मैं एकदम clear कर दूँ आप लोग को बेटा ये जो हिस्सा है ये यही सांधरता इसको हम सी से दर्स आते हैं ये सांधरता है ये जो हिस्सा है ये ये सांधरता है सी से दर्स आते हैं और यहाँ पर ये ये जो हिस्सा है ये सांधरता है कोफनांक में पड़ते वक्त आपने संथ जरता डेखा है कि अगर को कहता है कि अवानमन संथ हरता याहां देखा है यह हमारा संथ जरता और और परासय कोंoug प्त्र चान्थरता इस बावाब संथरता यानि की कान्सेंट्रेशन तो इस सूत्र में हमारा बासお願いします था-पका जो सूत्र है इस सूत्र में यह जो हिस्सा है यह जो हिस्सा है बेटा ये क्या है सांधरता कहलाता है thousands वाले हैं जो को चेजों का इंप्योग हो네 वाले दिगरने वाला है तो चलें फिल कोषां की चीजोट ले DP का बागी बच्चे को क्लियर दीख रहे है कि यह तो मैंने बड़ा कर दिय थे हो पार्ट धिकर रहे कि नहीं पर बताएंगे मेरेको कि आपकी बच्चे कमेंट कर रहे हैं बैटा कि दीख रहा है करके तो मुझे बस एक छोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा सा नेट्रों में आएंगे तो एक क्लियर हो जाएगा ठीक अब यहां सुनो एक बच्चा पूछ रहा है सर जेई के लिए इनफ है यकीन मानिए हम जो थेयरी आपको यहां पर बताया जा रहा है उस थेयरी में ऐसे बहुत सारे चीज़े होंगी जो आपको पूस्तक में भी लिखा हो नहीं मिलेगा होगी बताएगा भी नहीं तो हम कुशिस कर रहे हैं कि किसी भी कॉंसेप्ट को एक दम डीप से डीप बताया जाए हां एक परिशानी यह थी कि अब तक मैंने जो कुछ पढ़ाया है मैं करीब आज हमारा इस चेप्टर का आज हमारा इस चेप्टर का दसवा क्लास है यानि कि 10 क्लास लग गए अभी भ सब कुछ जानना है अंदर से अंदर की बाते जाननी है इसलिए थोड़ा समय लग रहा है हां लेकिन एक परिशानी थी समय लग तो रहा है और सीलेबस बहुत बड़ा है इसी वज़ए से अभी जो मेरे क्लास थे जो अल्टरनेट चल रहते तीन दिन अब सो मुआर से सो मु सब्सक्राइब करें तो अब क्लासे से रोज होंगी और सीलेबस कंप्रीट होगा उसके अब पिल्कु चिंदा ना करें और हम कोशिज करेंगे अच्छे से चीजों समझें और डीप से डीप नॉलेज यहां से लेकर जाए ठीक है तो बस यहां पर मैं यह बतार था बेटा क इस सांधरता कहां कहां उपयोग होता है तो याद रखना हम जब कोई भी अनुशंख्या गुड पढ़ते हैं तो उसमें सांधरता भी शामिल रहता है जो आप इसे वाकश देख सकते हैं चलि फिर अब प्रश्ण बनाते हैं तो इन सभी इन सभी इन सभी डेटा इन सभी ड पूछा है बेटा इस प्रश्ण में पूछा है कि 5% विल्लियन है गौर सुनों 5% ग्लुकोज का विल्लियन है ताप मान दिया है 18 डिगरी सेल्सेस चलिए पराश्रण दाप पता कीजिए तो बेटा राजी हाजी पराश्रण का सूत्र क्या है हमारे पास यह देखो विले का द्रवे मान विले का आडविक द्रवे मान आर टी अपान वी अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं ध्यान दीजेगा मैं पहले ही आपको यह बता चूका हूँ की आर जिस भी सूत्र में लग जाता है ताप मान कैल्विन में होना जरूरी है तो ठीक है बेटा ताप मान 18 डिग्री सेलसेस है उसको 273 से जोड़ेंगे तो फिर वो कैल्विन बन जाएगा ये कैल्विन बन जाएगा चलो ये तो आपको आता है अब मुझे ये बताओ प्राश् ये अब इसका क्या मतलब है तो अगर प्रश्ण में लिखा है 5% ग्लुकोज का विल्लियन है तो इसका ये मतलब है कि 5 ग्राम ग्लुकोज उपस्थीत है 100 ml में में मैं आपको ये पिछले क्लास में बता चुका हूं कि जब परसेंटेज दिया रहता है तो क्या करते हैं चलो बताईए बेटा विले का द्रवेमान किता है तो पांच परसेंट याले की पांच गराम तो विले का द्रवेमान हो गया पांच गराम कौन सा विले है ग्लुकोज तो ग्लुकोज का आडविक द्रवेमान कितना होता है एक सवस्थी गराम आर का मान किता लेंगे 0.0821 टाप मान किता लेंगे यह केलवीन में बदल चुका है आगे आते हैं नीचे आते हैं अब बेटा आयतन तो आयतन दिया है 100 ml 100 ml पर पर ध्यान देंगे ध्यान देंगे 100 ml वो ml में है उसको लीटर में change करने के लिए हजार से भाग करेंगे तो वो से लीटर में KIR दे अब करेंगे आंसरर आपके सामने उन प्रotz नहीं है कि अगला प्रश्ट नहीं अगला प्रस्ट नहीं सामने आगे आ गया है इस प्रखन में पूछा है गोर से इस प्रखें में यह पूच्छा है गॊर्थ से देखिए इस प्रखन में deras मान किता दिया है ताप मान दिया है 283 Kelvin और गलाइकॉल नाम का एक विले है उसका द्रवे मान दिया है कितना दिया है बेटा द्रवे मान दिया है उसका 1.82 ग्राम और प्रती लीटर प्रती लीटर मतलब आयतान दिया है बेटा एक लीटर अच्छी बात है अब आपको बोल रह कितना है 518 mm तो चलिए गलाइकॉल का मोलर द्रवेमान पता कीजिए तो बेटा हमारे पास सूत्र क्या है मैं बार बार सूत्र लिखूंगा मैं बार बार सूत्र जरूर लिखूंगा यह देखो अब सुनो मेरी बात अब सुनो मेरी बात डबलू भी कमान कितना है वन पॉइंट टू आर कितार था जिरो पॉइंट जिरो एट टू वन लीटर एटी एम पर केल्विन टेंपरेचर कितना है जी टू एटी थ्री केल्विन आईए निची आईए एमबी एमबी आपको ग्यात करना है आपको अडू भार ग्यात करना है आयतन कितना है बेटा एक लीटर अब समस्या क्या है अब समस्या यह है कि जिस सूत्र में आर लग जाता है मैं पहले ही बता चुका हूँ जिस सूत्र म आर लग जाता है, उसमें आयतन लीटर में ही होना चाहिए, दाब एटियम में होना चाहिए, और ताप मान केलवीन में होना चाहिए, तो बेटा यहाँ देखो, यहाँ देखो, आयतन लीटर में है, एक लीटर, ताप मान केलवीन में है, सब ठीक चल रहा है, लेकिन, लेकिन, परासरन दाब M.M. में दिया है परासरन दाब M.M. में दिया है और पिछले क्लास में आपको सिखा चुका हूँ कि M.M. को M.M. को A.T.M. कैसे बनाते हैं M.M. को A.T.M. कैसे बनाते हैं जल्दी बताइए वहाँ M.M. लिखा है बेटा कितना 518 को याद दिलाएगा mm-coe tm कैसे बनाते हैं जल्दिया दिलाओ mm-coe tm कैसे बनाते हैं कि mm-coe tm कैसे बनाते हैं कि भागित 760 गदानी तो कोन लिखा है भागित हजार नहीं अखिलेस भागित 760 वेरी गुड़ बेटा बस इसको भाग सेड़ो अब बन गया ATM बन गया तो problem क्या है problem यह है कि जब धी किसी सूतर में बेटा आर होता है तो आर कहता है कि जब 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 जिस सूतर में पाया जाओंगा आथन लीटर में ही लेना पड़ेगा pressure ATM में ही लेना पड़ेगा ताप मान कैल्विन में तो पर यहां जो प्रेशर था वो एमें में था तो उसको एमें में ने पर करमट कर दिया लीजिए इसको हल कर लेंगे हल करते ही आपको अडूभार मालूम चल जाएगा स्क्रिंशॉट लीजिए इसका आगे बड़ी लीजिए अगला प्रस्ण आपके सामने आ चुका है यह बहुत इमपॉटन कोशन है बहुत लब चला कोशन है यह तो ठीक है आप है एकसर फैला देता ह सुनना एक जिसमें 3.4 परसेंट यूरिया है 3.4% यूरिया 100 ml विलियन में और गन्ने का रस गन्ने का शक्कर 1.6% विलियन है और ताप मान दिया है 20 डिगरी सेल्सियस तो चलो बताओ प्रश्ण में क्या पूचा है बटा कुल पराश्रन दाप कितना होगा कुल पराश्रन दाप कितना होगा अब एकदम गौर से सुनो इस प्रश्ण में लिखा है मिलाने से गौर से प्रश्ण में क्या लिखा है मिलाने से याने की इस प्रश्ण में असल में दो चीज़े है बटा इस प्रश्ण में दो चीज़े एक यूरिया और एक है क्या है गन्ने करस गन्ने करस को सिम्पल शुगर लिख लिए मैं शुगर ल यूरिया है 3 यहां पर लिख देता हूँ 8 मिनाट यूरिया है किता है भई 3.4% यूरिया का सॉल्यूशन है और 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 कितना बोला है बिटा 1.6% 1.6% शुगर का याने गन्ने का जो रस है उसका सॉल्यूशन है अब प्रश्ण में क्या बोला है एक यूरिया का सॉल्यूशन है एक शुगर का सॉल्यूशन है और कोशन यह बोल रहा है कि अगर दोनों को मिला देंगे तो अब दोनों को मिलाते ही जो मिक्स्चर बनेगा जो विल्यन बनेगा उसका परास्रान दाप कितना होगा तो प्रश्ण में ये पूछ रहा है कि अगर यूरिया के विल्यन को शक्कर के विल्यन से मिला देते हैं तो मिलने के बाद एक जो नया मिश्रन बनेगा उस मिश्रन का कुल परासरन दाप कितना होगा तो बहुत आसान है बेटा क्या करना है बस करना यह है कि आपको यहाँ पर यूरिया का पराशन दाप ग्याद करना है और एक बार एक बार शुगर का पराशन दाप ग्याद करना है और एक बार शुगर का पराशन दाप ग्याद करना है और एक बार शुगर का पराशन दाप निकाल लो परास्थन दाब यूरिया का प्लस परास्थन दाब शक्कर का तो बस क्या करना है बैटा अगर आप इन दोनों विलियन को आपस में मिला दोगे तो एक बार इसका परास्थन दाब निकाल लो एक बार इसका परास्थन दाब निकाल लो और परास्थन दाब को percent urea का मतलब समझ गया ना one point six percent sugar solution का मतलब समझ गया ना three point four percent Urea मतलब three point four gram urea in 100 ml solution और one point six percent sugar याने की one point six gram sugar in hundred ml solution तो बेटा इसका क्या मतलब है इसका ये असलब हुआ कि अगर मैं सूत्र यहां पर लगा दूँ डबलू बी आर्टी आर्टी एम बी और आयता देखना मैं क्या बता रहा हूं डेखना मैं क्या पता रहा हूं डबलू बी आर्टी एम बी और वी अब एकदम गौर से सुनना चलो एक काम करते हैं यहां पर हम निकालेंगे परास्तर अदा भी यूरिया का जली पता यूरिया का कितना दरदे मालें लूँगा 3.4 ग्राम मैं बता चुका हूँ 3.4 परसेंट मतलब 3.4 ग्राम होता है बाकी आर का मान आपको पता है यहां रख देना ताप मान भी दिया है परास्तर में कहा दिया था हाँ यह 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 ताप मान दिया है इसको कैलवीन में चेंज करके यहां रख देना आगे बढ़ते हैं बेटा यूरिया का अडू भार होता है 60 ग्राम अब बस बज गया कि आयतन में क्या रखूँ आयतन में क्या रखूँ चलो पहले इस तरफ आते हैं यहां मैं परास्तरन दाप शक्कर का निकाल रहा हूँ शक्कर का द्रवेमान कितना है 1.6 परसेंट याने की 1.6 ग्राम आर का मान आ आप पता हैं एंबी शक्कर का शक्कर का अजू भारतों और होता है 342 अब से की प्रशिन ही आई परस्त करना होगा और इस वाले में आहीक कितना होगा यूरिया का यूरिया का आयतन कितना होगा बता बैटा आयतन कीतना होगा अंडेड एम मिल है क्या बोल रहे हैं हंड्रेड एमल हंड्रेड एमल इस एक डम सही बोर रहे हो पर एक परेशानी है एक परिशानी है प्रस्ट ने में क्या लिखा यहाँ पर कि यूरिया के विल्यन को शक्कर के विल्यन से मिलाया गया है अब दो अलग-अलग विल्यन को मिलाओ गे, तो दोनों का आइतन तो एड हो जाएगा ना जी दोनों का जो volume है तो add हो जाएगा ना तो बेटा यह है यह है 100 ml फ्री वेदे खूरा लिखा ना 100 ml और यह भी कितना है 100 ml तो ये भी 100 ml है ये भी 100 ml है अब दोनों मिलके 1 valilik mean बन गए तो कुल आयतन अब लेंगे हाँ पर 200 ml अब यहाँ पर आयतन होगा 200 ml जिसको लीटर में चेंज कर लेंगे इसका भी आयतन होगा 200 ml और उसको भी लीटर में चेंज कर लेंगे बैटा यह जो कोशन है यह बोर्ड एक्जाम में कई बार पूछा गया है और अधिकास बार बच्चे यही गलती करते हैं यहाँ पर 100 ml लिख देते हैं यहाँ पर 100 ml लिख देते हैं पर बैटा यहाँ प्राश्ण में क्या लिख था मिलाने पर तो दोनों विल्यान को अगर मिलाओगे तो आयतन तो जुड जाएगा न जी तो ये गलती बस मत करना बस अब उसके बाद क्या है ये निकल गया यूरिया का परास्रन दाब ये निकल गया शक्कर का परास्रन दाब दोनों का योग करोगे तो निकल जाएगा कुल परास्रन दाब प्लीस इसका screen shot लेंगे बहुत important question है ये इस chapter के objective questions करवाय जाएंगे बेटा जैसे ही chapter खतम होगा आपको MCQ कराया जाएगा और हाँ notes के बारे में बता दूँ इस chapter का notes जो है हमारे application में डाल दिया गया है इसके पहले वाले chapter का notes भी हमने डाल दिया है और इस chapter का notes भी हम लोगों ने हमारे application में डाल दिया है आज ही जाके application को डाउनलोड करो और वहां से notes को भी डाउनलोड कर लो बेटा इसका screenshot लो खुछ से घर्व बनाना इसको यह वाला यह वाला खुछ से अब ट्राई करना इसक्रीन शोट ले लो बेटा यह वाला आप लोग घर्व बनाईएगा यह वाला घर्व बनाईएगा आप लोग हो गया उसके बाद और भी आएगा देखते हैं हाँ चलिए तो अब हम पहुंच रहे हैं बेटा हमारे आख्री अडू संख्या गुड पे अब हमारा आख्र परासरणदाब और चौथा और चौथा कॉलिगेटी प्रॉपर्टी यानि कि चौथा अडू संख्या गुड आपके सामने आ रहा है यह वाश्पदाब में आप पेच्छिक अवनमन चलिए बात करते हैं इस अडू संख्या गुड के बारे में यह क्या होता है चलिए आख के तुलना में विल्यन का वाश्पदाब हमेशा कम होता है मैं इस चप्टर के शुरू से ना जाने कितने बार यह सेंटे से रिपीट कर चुका हूं आपको याद भी हो गया होगा हमेशा विलायक के तुलना में विल्यन का वाश्पदाब कम रहता है विलायक जादा वाश् देखना बेटा आप इस चेप्टर में पहले ही पढ़ चुके हो कि वाश्पदाव याने की वैपर प्रेशर वाश्पदाव याने की वैपर प्रेशर जो होता है वह हमेशा वह हमेशा विलायक का ज्यादा होता है और विल्यन का कम होता है यह आप पहले ही पढ़ चुके हो कि सॉल्वेंट का वाश्पदाव ज्यादा होता है और सॉल्यूशन का वाश्पदाव हमेशा कम होता है क्यों कम होता है यह सब आपको पहले पता है यह पढ़ाया जा चुका है आपको त वाश्पदाब में अवनमन हो जाना बैटा अवनमन मतलब क्या होता है कमी आना अवनमन मतलब क्या होता है कमी आना कमी आना तो जब भी विलायक के तुल्ल में विल्यन का वाश्पदाब कम होता हो दिखे तो हम कहते हैं वाश्पदाब में अवनमन हो गया वाश्पदाब में कमी आ गई और मैं आपको बता दूँ और विलायक के वाश्पदाब को पी नौट ए से दर्स आते हैं और विलियन के वाश्पदाब को पी एस से दर्स आते हैं और इन दोनों के बीच जो अंतर है इन दोनों के बीच जो अंतर है इसे को हम कहते हैं इसे को हम कहते हैं वाश्प दाब में वाश्पदाब में अवनमन इसे को बोलते हैं वाश्पदाब में अवन याने की लोवरिंग ओफ बैपर प्रेशर लोवरिंग ओफ बैपर प्रेशर तो इन दोनों के बीच वाश्पदाब का जो अंतर होगा उसी अंतर को हम बोलते हैं वाश्पदाब में अवनमन याने कि lowering of vapor pressure, तो तुमने क्या बोला बेटा, तुमने बोला, कि P not A minus P A, इन दोनों का अंतर, क्या कहलाएगा, वाश्पदाब में अवनमन, है न, है न, है न, आपने क्या बोला, आपने बोला, P not A minus P A, को हम क्या बोलते हैं बेटा, वाश्पदाब में अवनमन, अवनमन, गौर सुने, P not A, ओ, समचा होंगा, P not A minus P S रहता है, P not A P S, हाँ, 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 जी, तो मैं क्या बोल रहा था बेटा, P not A minus P S को क्या बोलते हैं, वाश्पदाब में अवनमन, P not A minus P S को बोलते हैं, वाश्पदाब में अवनमन, और जब वाश्पदाब में अवनमन को हम, विलायक के वाश्पदाब से तुल्ला करते हुए देखते हैं, तो यह कहलाता है वाश्पदाब में आप एक छित अवनमन आप एक छित अवनमन तो गौर सुनेगा एकदम clear दिमाग में रखना P not A minus P S कहलाता है वाश्पदाब में अवनमन और P not A minus P S upon P not A कहलाता है वाश्पदाब में आप एक छित अवनमन तो कोई भी आपसे पूछेगा कि वाष्पदाब में अवनमन क्या होता है तो बोलना P not A minus PS और वाष्पदाब में आप एक चिक अवनमन क्या होता है तो बोलना P not A minus PS upon P not A तो बेटा जब अवनमन विलाय कितुलना में देखा जाए तो इसी को बोलते हैं वाष्पदाब में आप एक चिक अवनमन और भूलेंगे नहीं ये जो टॉपिक अभी आप पड़ रहे हैं ये भी तो आखिर अडू संख्यक गुड़ है याने की P not A minus PS upon P not A इसको आप कहते हैं वाष्पदाब में आप एक चिक अवनमन तो ये भी तो अडू संख्यक गुड़ है और अडू संख्यक गुड़ क्या होता है अडू संख्यक गुड़ वे गुड़ होते हैं जो किस पे निर्भर करते हैं बेटा किस पे निर्भर करते हैं विले के मोल प्रभाज के उपर विले के मातरा पे XB XB मतलब क्या होता है विले का मोल प्रभाज विले की मातरा या पहले ही पर चुके हैं तो सिंबल सी कहानी है कि वाश्पदाब में जो आप एक छित अवनामन है क्योंकि ये अडू संख्या गुण है तो सभाविक सी बात है ये अडू, विले के अडू के संख्या पर निर्भर करेगा इसलिए ये सूत्र ऐसा बन गया अब इसको मैं आगे बढ़ाता हूँ तो आब ये सूत्र ऐसा दिखाई देगा बेटा ये XB, XB कैसे लिखते हैं याधना आपको भूल तो नहीं गया और मैं आपको कई बार ये बता चुका हूँ किसी भी विलियन में विलायक के जो अडू होते हैं उसके तुलना में विले के जो अडू होते हैं उसकी मातरा बहुत कम पाई जाती है इसलिए विले के मातरा को विलायक के मातरा के सामने हम नेगलेट कर देते हैं, जिसके कारण हमारा अब जो सूत्र है, वो ऐसा बन जाएगा बेटा, उपर क्या बचा, NB, नीचे क्या बचा, N A, अब इसी सूत्र को आगे बढ़ाएं, चलिए देखते हैं, अब ये सूत्र आगे कैसे जाएगा बेटा, P not A minus P S upon P not A, उपर NB है, NB क्या लिखते हैं आपको, विले का द्रावेमान, विले का आडविक द्रावेमान, नीचे N A है, यानि के विलायक का द्रावेमान, विलायक का आडविक द्रावेमान, अब इसी सूत्र को थोड़ा और साप सूत्रा लिखूं, विवस्थित तरीके से लिखूं, तो अब M B M A upon W A और लीजिए सूत्र बनके तयार हो गया यह जो सूत्र आप देख पा रहे हैं यही सूत्र अब numerical बनाने में use होगा तो कोई भी बोलेगा वाश्पदाब में जो अवनमन होता है आप एक छित अवनमन होता है उसका numerical कैसे बनेगा तो यह है वो सूत्र जिस्के माध्यम से आप इस टॉपिक के numerical बनाएंगे अब numerical कैसे बनेगा मैं बताता हूँ इस टॉपिक में कोई खास थेओरी नहीं है और ना ही यह derivation पूछा जाता है आप सिर्फ इस formula को दिमाग में रखेंगे और इसके जो numerical है अब वो हम लोग करने वाले है प्रिस कोपी कीजिए फिर मैं करवाता हूँ निमेरिकल लिक लो या screenshot ले लो इसका फिर इसका आप numerical बनाएंगे और numerical बनाने से पहले मैं बता दूँगा कि कैसे इस चीजों पर ध्यान रखा जाता है हाँ बेटा इसमें सिर्फ formula important है ठीक तो चलो फिर बनाते है numerical और ये भी देखते हैं कि numerical बनाते हैं वक्त मैं कई बर आपसे कहता हूँ सिर्फ formula याद कर लेने से numerical नहीं बनता numerical बनाने के लिए formula याद होने के साथ साथ उस formula से सम्वंधित कुछ hidden बाते कुछ छूपी हुई बाते भी हमको पता होने चाहिए तब ही हमसे numerical बनता है चले फिर दिखाता हूँ कैसे करना है इसका numerical तो उसके लिए एक बार मैं जो सूत्र था उसको दो बारा लिख देता हूँ P not A minus P s P not A विले का द्रवेमान विले का आडविक द्रवेमान विलायक का आडविक द्रवेमान और विलायक का द्रवेमान हाँ यह लेजिये तो सब क्या-क्या बोलते समझ में आ गया विलायकका वाश्имостиौ cognitive पि स्ग्या है विलेंग का वाश् स्दाब करेक्ट ग्रेट और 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 पी नॉट ए माइनस पीस क्या है वाश्पदाब में अवनमन और पीज ए माइनस पीएस अपॉन पी नॉट ए क्या है वाश्पदाब में आप एक छित अवनमन ठीक, बाकि WB, MB ये तो आपको पता ही होगा बेटा हम सुरू से परते आ रहे हैं, WB, MB क्या-क्या होता है अब चलो, सूत्र तो आपको याद हो गया सूत्र में किस-किस चीज को क्या बोलते हैं ये भी आपने समझ लिया पर इन सब के अलावा भी कुछ बाते आपको समझनी है फिर वही तरीका कि जब भी किसी प्रश्ण में कुछ दिया रहता है तो कैसे पता लगाते हैं कि क्या दिया है और जब भी प्रश्ण में कुछ पूछता है तो कैसे पता लगाते हैं कि क्या पूछता है तो चलो यह लॉजिक में पहले भी आपको समझा चुका हूँ एक पर फिर समझाता हूँ आपको तो गौर सुने बेटा अगर किसी प्रश्ण में कुछ चीज दिया हुगा कोई भी चीज अगर दिया होगा तो कैसे पता चलता है कि क्या दिया है तो बहुत सरल है यह अगर दो द्रव्यमान दिया होगा अगर किसी प्रश्ण में दो द्रव्यमान का मान दिया है तो समझ जाना बेटा जो छोटा वाला द्रव्यमान होगा उसको WB और बड़ा वाला द्रव्यमान को WB मान लेंगे 2 गराम 50 गराम दो गराम छोटा है WB 50 गराम बड़ा है तो WB के अगर यहां से प्रश्णलमें दो दाभ दे या है डो दाभ गिए सब ना इस प्रश्णलम, चोटा वाला दाभ पीएस होगा और बना वाला दाभ पिनाटे लिएब जी क्योंकि विलायक का वांस्पदाप हमेंसा ज़्यादा होता है और विल्लियन का वाश्पदाब कम होता है तो जब भी दो वाश्पदाब प्रश्ण में दिया रहेगा तो छोटे वाले वाश्पदाब को अपने आप PS माल लेना और बड़े वाले वाश्पदाब को पी नौटे माल लेना अच्छा जी अगर किसी प्रश्ण में अगर किसी प्रष्ट्ट में पूछेगा अगर पूछेगा की वीलियं से वीलीयं का वाश्पदाब ग्याद करो यहां क्या घ्यात करना है कικा थाना है पेस ग्यात करना है अगे आप को अगर आपको बोलेका मातरा या भार या और क्या मातरा कॉंटिटी वेट ठीक है मातरा यह भार पूझे गए यह है अगर द्रव्यमान पूझे गा तो समझ अपने अपने आप आपको डैबलूबी पता लगाने बोल रहा है जब भी किसी प्रस्ण में बोलेगा ने बेटा भार पता करो यह मात्रा पता करो यह द्रविमान पता करो समझ जाना डबलू भी ही निकालना है आपको डबलू भी ही निकालना है और हमेशा प्रस्ण में ध्यान देना हमेशा प्रस्ण में M B और M A हमेशा दिया रहता है हमेशा दिया होता है ध्यांदना हर प्रश्ण में M B या M A का मांद दिया रहता है और नहीं दिया रहेगा तो निकालने बोलेगा वर अक्सर इसका मांद दिया रहता है अच्छा जी अब इन सब के अलावा अगर किसी प्रश्ण में P not A का मान नहीं दिया होगा गौर सुनना अगर किसी प्रश्ण में P not A का मान नहीं दिया होगा तो बिटा उसको अपने आप आप 760 mm मान लेना मान लेना अगर किसी प्रश्ण में P नॉटे का मान नहीं दिया रहेगा तो अपने आप उसको 760 mm मान लेना तो लीजिए यह कुछ छोटी मोटी चीजे हैं जो आपकी दिमाग में बैठ गया है न तो numerical अपने आप बनेगा कैसे बताऊंगा पहले इसका स्क्रीन शॉट ले लिजिए आप इसकी स्क्रीन शॉट ले ले बेटा बेटा सूतर पर ध्यान दीजिए सूतर को याद कीजिए सूतर में क्या चीज बोलते हैं किसको उसको याद कीजिए और जो मैंने आपको लॉजिक बताया है इसको अगर आप समझ गए ना तो कितना भी कठीन से कठीन प्रश्ण हो आप बना लेंगे चलिए इसकी निशोर्ट आप लेही लिए होंगे अब सीधे पहुंचते है प्रश्ण में याद रखना यह जो छोटी छोटी चीजे हैं यह आपको कठीन से कठीन प्रश्ण को बनाने में हेल्प करेगा एक और बात मुझे याद आ गया चलो भी मैं आपको शेर कर दू अगर किसी प्रश्ण में ऐसा लिखा हुआ आया 2% glucose विल्यन तो अगर किसी प्रश्ण में इसा लिखा हुआ है तो जानते हो इसका मतलब क्या समझोगे इसका मतलब समझोगे बेटा 2 ग्राम 2 ग्राम glucose उपस्थित है 100 ग्राम विल्यन में अब फरक देखना फरक देखना अभी कुछ दिर पहले मैंने आपको बताया था कहा बताया था यह यहाँ यहाँ पर मैंने बोला था कि इसमें परासरन दाब वाले में परासरन दाब वाले कॉंसेट में बोला था जब परसेंट दिया रहता है तो हम यहाँ लेते हैं विल्यन का आयतन क्योंकि इसमें आयतन का प्रयोग हो रहा था क्योंकि इसमें आयतन का प्रेयोग हो रहा है और बेटा अभी जो आपने देखा यहाँ पर इसमें द्रवेमान का प्रेयोग हो रहा है इसमें द्रवेमान का प्रेयोग हो रहा है इसलिए 2% glucose मतलब 2G glucose 100g विलियाण में में ग्राम आ याप में 100 ml लिख्खा था इसारन यहाँ पर कही पर आयतन नइए यह कही पर आयतन नहीं है तो इसमें हमों 1-2 mm नहीं लेंगे इसमें ग्राम लेंगे तो च्होड़ी-छोड़ी वात ध्याहारन है इसका तो चलिए फिर आपने स्क्रeynthia ले लिया ह ओके तो चलो इस प्रश्ण में चीजों को थोड़ा समझना चलो करते हैं गौर सुने बटा एक निस्ची तापर शुद्र बेंजीन का वाश्पदाब एक वाश्पदाब दिया है और और एक अवाश्पशिल वैदुद अब घट यह है ठोस जिसका इतना ग्राम दिया है उसक द्रवीमान का मतलव होता है बiska और अब चरब करके चीज़ों को समझते हैं इस प्रस्ट में क्या क्या दिया में क्या क्या क्याद करते हैं कि क them स्बाइब ब्रते अने दोन थे चोटा वाला वैल्यू रवांगा टो मैंने क्या सिखाए ठाक अगर दो वाश पदाब दिया हो तो जो छोटा वाला वाश्पधाब होता है वो P S होता है बेटा तो 0.845 बार और जो बड़ा वाला वाश्पधाब होता है वो P 0 A होता है अभी अभी कुजर पहले बताया हूँ आपको मैं तो 0.850 बार फिर उसके बाद उसके बाद देखो ग्राम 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 दो दरवेम होता है वो डबलू भी होता है बता चुका हूं आप लोग को 0.5 ग्राम जो बड़ा वाला ग्राम होता है वह हमें साथ डबलू यह होता है कि तह बेटा 39 ग्राम लीजे सब कुछ तो दिया है सूत्र लगाते हैं सूत्र क्या है हमारा बेटा पी नॉट ए माइनस पी एस पी पी नॉट ए डबलू बी एम बी एम ए डबल्यू ए लिजे मैंने सारा फॉर्मल लिग दिया अच्छा जी अब वैल्यू पूट अप करना शुरू कर देते हैं चलो पी नॉट ए कमान किता दिया है यह देखो यह देखो 0.850 पी एस कमान किता दिया है 0.845 नीची आई यह अगें 0.850 नॉट डबलू बी डबलू बी कमान किता दिया है बेटा 0.5 और डबलू ए कमान किता दिया है 39 39 एम बी एम बी आपको ग्याद करना है अब एम ए क्या लूंगा तो बटा एम ए का मतलब होता है एम ए का मतलब होता है विलायक का अडू भार अब इसमें विलायक कोन है बेंजीन है बेंजीन है उसके अडू भार दिया है देखो 78 मुझे कैसे पता चला बेटा एम ए का मतलब होता है विलायक का अडू भार तो मुझे कैसे पता चला कि यह विलायक का अडू भार है तो ब जिसका जिसका द्रवेमान जादा होता है वह उलायक है और क्योंकि बेंधन वलायक है तो उसको द्रवेमान दिया हुआ है तो इसको आम एहां पूटाप कर लिए बस हल करते ही आपको मालूम चल जाएगा कि उस ठोस्का आर्वी द्रवेमान कितना है चोटी चोटी चीजे समझे बेटा जब भी प्रस्ण में कुछ दिया रहता है कितना बड़ा प्रस्ण है अगर आप इसको लॉजिकली समझने जाओगे माथा खब जाएगा तो ज्यादा अच्छा है यह तरीका आपको सिखाएगा है कि किसी वैली को देखे कैसे पता पर जब और जिनिक शुरू होगा तो वहां से आपकी असली परिछा शुरू होगी जो बच्चा और गिनिक को समझ गया उसका नबबे परसेंट से उपर आना तय है कोई निरोग सकता उसको तो अभी आप कुछ भी कर लो फिजिकल को बाद में भी रिवाइज कर सकते हो इन नबबे परसेंट आने से कोई नहीं रोग सकता और किसी बिग्जाम में आप बैठिये केमेश्ट्री में आप बहतर से बहतर परफार्मेंस करेंगे तो अभी तो थीन महेने तक फिजिकल और इन और्गनिक खतम होने में लग जाएगा तो अगस्ट से हमारा और्गनिक शु अब इससे बड़ा तो नहीं हो पाएगे बटा ओफुली यू कर दूब लोगो आपको बीच में आरहा होगा लोगो से बीच में आरहा होगा अब आई होप क्या आप देख सकते हैं दिख रहा क्या आप देखो तो वैभो हम एटा एप में पुराने नोट्स भी हैं पर अभ हाला कि मैं भी पीचे-पीचे आपके बनाऊंगा और यह देखता हूं कि आप भी वही कर रहे हैं जो मैं इहां पर करूंगा एब ट्राइ कीजिए मैं तो करूंगा पीचे-पीचे-पीचे आपके आंसर किता दिया है इसमें 755.7 टॉर बता दू एक बार चलो ठीक है बताएता हूं तो इस प्रस्ण में इस प्रस्ण में देखो ताप मान दिया है इसे कोई मतलब नहीं है यह डबलू-बी का मान है अच्छा जी फिर बोला है क्या बोला है कि अडू भार दे दिया है और बोला है कि किसका शुद्ध जल का वाश्पदाप दे दिया है अब क्या पूछा है विल्लियन का वाश्पदाप पता लगाओ पैटा विल्लियन का वाश्पदाप पता लगा रहा है मतलब पीएस पता लगाना है PS पता लगा रहा है ठीक है, बनाते हैं फिर P not A minus PS upon P not A WB, विले का द्रवेमान विले का आडविक द्रवेमान विलायक का आडविक द्रवेमान और विले का द्रवेमान चलो, ठीक है WB, ये क्या लिख दिया मैंने ओ, एक मिनट MB MA WA हाँ, चलो, अब put up करते हैं फॉर्मला में चीजों को P not A, P not A मतलब बता है पता विलायक का वास्पदा, विलायक को है जल जल का वास्पदा किता है, 760 ओके, 760 और PS पता करना है आपको 760 W भी कमान किता है A, 1.68 और विलायक का द्रवेमान किता है 18 और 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 शक्कर का अड़ुभार होता है 342 बस यही तो करना है PS यानि की विलायन का वास्पदाब निकालना है चलो, यह आप screenshot ले लो यह आप screenshot ले लो यह आप घर में बना लेंगे screenshot ले लो इसो घर में बना लेंगे इसका screenshot ले लो यह घर में आपको बनाना है इसका आप लोगों के लिए कुछ प्रस्ट लेंगे ले लीए इसका आप घर में बनाएंगे यह भी कुछ प्रस्टन है उदाराण के लिए आपके लिए यह आपको घर में बनाने के लिए कुछ और प्रस्टन है इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो जो जो लॉजिक मैंने बताया है उसको बस फॉलो करो अपने आपे सारे कोशन बनेंगे इसको करो इसका भी करो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो तो यह कुछ प्रस्टन है जो मैंने आपके लिए लेके आया है इसको आप घर बनाएंगे बेटा जो आपको तरीके बताये गए है जो मैंने लॉजिक आपको बताया शॉटकट बताया कि कैसे पता चलता है कि क्या दिया है क्या पूछ रहा है यह लॉजिक करते ही अब अपने आप कोशा मना लेंगे अब अब इस चैप्टर के हम आखरी छोर में पहुच चुके हैं अब अगला जो क्लास होगा बेटा वो सो मुआर से सुबे होगा अब एक्चुली क्लास रूम के जो सेट अप है यह सेट अप मेरे घर से बहुत दूर बेटा मैं एक्चुली साथ किलोमेटर से आता हूँ यह क्लास लेने के लिए तो सुबे सुबे मैं छे बजे या साथ बजे यहां नहीं पहुच पाऊंगा तो उसके लिए छमा चाहूंगा मैं क्लास सुबे 8 बजे और 9 बजे ही ले पाऊंगा उससे पहले नहीं हो पाएगा मेरे घर थोड़ा धूर है ठीक है तो या तो आप लाइब आजाईए और नहीं आप आएगे तो फिर recorded वीडियो तो आप देखते ही हैं समय समय पर तो आप वैसा कर सकते हैं तो अगर आप लाइब नहीं पहुच पाते हैं 8 बजे या 9 बजे तो शाम को आप अपने सुविधा के हिसाब से वीडियो तो अप्लोडेट रहता है उसको आप देख सकते हैं इसका बाप आने वालाएं बहुत बहुत रहुत रोमांचक समय होगा जब आप इसके आगे टोपीक को आप पढ़हेंगे तो अगरा तोब्लाबी वैटा उसमें हम उसमें हम डायेटZ कोशन आएगा की पशनाग में उन्ने क्या होता है इसको पूरा explain करो, ऐसा प्रशन आएगा पांच नमबर का, मैं आपको board exam में कैसे कैसे question आता है, वो भी बता रहा हूँ, और competitive में तो multiple choice आता है, mcq आता है, उसमें क्या बताना है, आपको सब कुछ पता होना चीए, multiple choice question आपके सामने आएगा, आप उसको हल करेंगे, लेकिन board exam के अगर बात करें, तो board exam में किस type का question आता है, उसको जड़ा समझ दो, तो जब भी exam में इनके उपर question आते हैं, तो बेटा, या तो तीन नमबर का आएगा, या तो पांच नमबर का आएगा, और अगर पांच नमबर का question आया, तो कैसे question आएगा, सीधा लिखा हुआएगा कि कोथनांक में union क्या होता है, उसे पूरा पूरा explain कीजिए, तो कोथनांक, कोथनांक में union सबकी परिभासा देते हुए, जो मैंने आपको derivation बताया है, उसको लिखेंगे, और last में जो formula आता है, उस formula में किस किस चीज को क्या बोलते हैं, ये आपको लिखना पड़ेगा, सा के numerical आम तोर पर तीन नंबर में आता है, ध्यां सुनेंगे, इन सभी topic के जो numerical है, मैं चीजों clear करते पर चलता हूं बेटा, ध्यां सुनेंगे, इन सबसे related, इन सबसे related, अगर theory, question आया, theoretical question आया, तो बेटा, वो आएगा, तीन नंबर का, और पांच नंबर का, हाला कि मैं clear कर पांच नंबर के question आने के chances जादा होते हैं, इन सभी topic के उपर पांच नंबर के question आने के chances जादा होते हैं, और अगर मैं numerical की बात करूं, निमेरिकल कोशन की बात करों तो इन सभी टॉपिक के निमेरिकल तीन नंबर के ही आते हैं तीन नंबर के ही आते हैं पांच नंबर में बहुत रेर केस में होता है बहुत कभी कभी ही ऐसा होता है कि पांच नंबर के कोशन निमेरिकल से आ जाए तो इन सभी टॉपिक में अगर थेओरिवी। फोकस कर रहे तो बätta 5 नमबर के लिए तयार रही है बोर risk साम मे और lyution के बारे है नुमरिकल के बारे हैं तो 3 नमबर की के लिए लेकिन लेकिन इन सभी टॉपिक के उपर एक और तरह कोशन का ऊता है यह और तरह का कोशकर रहा बहुत बार कोशन ए सो conceptual question conceptual question याने की एक number का question one marks का आपको पता है जब आप board exam में बैठेंगे या किसी exam में बैठेंगे तो जो बड़े बड़े question होते हैं ज्यादे number वाले वो बन जाते हैं पांच नंबर वाले चार नंबर वाले बन जाते हैं हम फसते हैं छोटे question में जो एक number दो number के question होते हैं उप परिशान करते हैं बैठा क्यों परिशान करते हैं क्योंकि एक number का question कहीं से भी आ सकता है कहीं से भी आ सकता है कुछ भी पूछ सकता है इसलिए तो आपको chapter में सब कुछ समझता है हर चीज को deeply समझता है और आप पुस्तक जरूर रीड करेंगे याद रखना पुस्तक में लिखा हुआ एक एक चीज मैं मुझ से बोल रहा हूँ पर लिखो आया नहीं जा सकता तो इसलिए बेटा आप अगर हर क्लास अटेंड किये हो यकीन मानो पुस्तक को जब रीड करोगे न सब समझ में आएगा और अगर एकात कोई लाइन या पॉइंट मैं नहीं बता पाया हूँ उसको भी आप खुछ से समझ लोगे जब आप किसी चैप्टर को इतने डीपली पढ़ते हो या अच्छे से पढ़ते हो तो पुस्तक में अगर एक दो लाइन आपको कुछ नया लिखा हो मिल भी जाएगा ना जो मैं नहीं बता पाया हूँ या कुछ इसकीप हो जाए उसको भी आप अराम से कर लोगे तो अब कभी भी इस चैप्टर बहुत बढ़ा होता है बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि बीच में कोई एक लाइन या दो लाइन ऐसा लिखा हो जो हम क्लास के बीच में नहीं बोल पाया चुड़ जा है तो उसको लिखे बहुत टेंसर मतले ना कि सर नहीं ये टॉपिक छोड़ दिया जाए उसको खुश से समझ सके खुश से डील कर सके और आपको इतना ताकत अपने दर पढ़ा करना भी पढ़ेगा बेटा तो चलो तो मैं बता रहा था कि इस टॉपिक में थेवरी वाले कोशन आप अराम से बना लोगे निमेरिकल तो मैं करवाई दिया हूं यह चोटे छोट मौल लीजिए हमारे पास दो विल्लियन है मैं आपको उदारन बता रहा हूं कि कैसे कोशन आएगा हूं बोलेगा एक विल्लियन में मल लिजिए एक mol ग्लुकोज है, और मालिज्हे एक विल्यन में, एक मोल एनसील है, तो चलो बताओ, इन दोनों में से किसका कुथनांग ज़ादा होगा, किसका कुथनांग में उन्नेया ज़ादा होगा, किसका हीमांग जादा होगा, किसका हीमांग में अवनमन जादा होगा, किसका अपरासन जादा होगा, किसका वाश्क जादा जादा होगा, किसका वाश्क जादा में आप एक छित अवनमन जादा होगा तो आपको इस तरह से कुछ एक्जामपल दिये जाएंगे और पूछा जाएगा चलो बताओ की किस विल्यन का अडू संख्यक गुण जादा होगा तो इन सब के लिए आपको क्या याद रखना है तो इन सब के लिए आपको बस ये याद रखना है बेटा कि आपको इतना तो पता है ना कि जो अडू संख्यक गुण होता है वो किस पे निर्भर करता है वो निर्भर करता है वो निर्भर करता है विले की मोलों की संख्या पे है ना मैंने क्या बताया मैंने यहाँ पर क्या बताया कि जो कॉलिगेट्यू प्रॉपर्टी होता है जो कॉलिगेट्यू प्रॉपर्टी होता किस पे डिपेंड करता है यह डिपेंड करता है यह डिपेंड करता है नंबर ओफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट ovat toot 기다리게 तो गहानी यह है कि जिस wilion में जिस wilion में wilay के molo की संखया जिस wilion में wilay की molo की संखया ज्यादा पाई जाएगी उसमें अडू संख्या गुड भी ज्यादा पाया जाएगा अब परेशानी क्या है जर्द गौर सुनना अडू संख्या गुड का जब मैंने आपको परिभाशा बताया था तो मैंने बोला था अडू संख्या गुड सिर्फ ये देखता है कि विल्यन में विले के कितने कण है गौर से सुनना अडू संख्या गुड सिर्फ ये देखता है कि विल्यन में विले के कितरे कण हैं पर वो कौन से कण है इसके बारे में आपको नहीं सोचना है वो कौन से कण है वो कौन से पाटिकन है उनका गुर्धर्म क्या है ये सब नहीं जाना है आपको सिर्फ विले के कणों की मातरा पर फोकस करना है तो उस हिसाब से अगर हम इस इ ग्लुकोज के अड़ू गॉड से सुना अगर मैं किसी विलियन में डाल देता हूं तीन मौल ग्लुकोज तो आपको क्या है दिखेगा घ्रियो रूप को दिखेंसे के यहां pos तीन मोल NACL इस बार मैंने NACL ले लिया अब बेटा तीन मोल NACL को अगर मैं पानी में डालूंगा तो आप सबको पता है NACL पानी में जाते ही तूट जाता है उसका वियोजन हो जाता है उसका डिसोसियेशन हो जाता है उसका आयोनाजेशन हो जाता है तो बेटा एक NACL का मो को पानी में जाएगा तो एक सोडियाम और एक क्लोराइड रहाएं बनाएगा यहां पर तीनgg after thyl place nsv दिम मोल है तो बनेंगे प्लोराइड के आयन और बनेंगे तीन सोडियाम आयन तो अब तुम मुझे ये बताओ, कुल मिलाके, अब इस विल्यन में कितने कण हैं, आप देख सकते हैं बेटा, अब इसमें 6 कण हैं, 6 कण हैं, तो यहाँ पर आपने, ग्लुकोस को जब पानी मिलाया, तो यहाँ पर दिख रहा है बेटा, 3 मोल्स कण, याने की पार्टिकल, और यहाँ वो सिर्फ इस पर डिपेंड करते हैं कि कण कितने हैं, कौन सा कण है, इसको नहीं देखना है, कण कितने हैं बस उसको देखना है, तो बेटा, आप साब साब देख सकते हो, शुरू में, शुरू में मैंने इसको भी 3 मोल लिया, इसको भी 3 मोल लिया, अब एक्जाम में कोश कोशनाएगा अब एक्जाम में कोशनागि चलो बताओ ठीमुल ग्लुकोज और किसका क्कोथना जाता होगा तो बटा आपको ये भी समझना है कि आप जिस अडू को या किसी पदार्त को पाणी में डालते हो तो कोहिए वह वीयोजन तो रहा है कि तूट तो नहीं रहा है यह अगर वाट टूटा तो कहानी बदल जाएगी कहानी बदल जाएगी तो आपने यहां पर क्या देखा अब बताओ इसमें तीन कड़ है उसमें च्छे कड़ है तो सोभाविक सी बात है इस वाले विल्लियन का अडू संख्या गुड जाद होगा कोथनांग में उन्यां जादा होगा हीमांग में अवनमन जादा होगा परासरन धा जादा होगा और वाश्पदाब वाश्पदाब पता है ना अडू के आजाने से पानी में विले के अडू के आजाने से वाश्पदाब कम हो जाता है तो बेटा इस वाले में वाश् बुद्धा ही कम होता है तो आप देख सकते हैं बेटा कि सिर्फ इनको देखने से पता नहीं चलता अगर एक्जाम में कोशन आ गया कि बताईए थ्री मोल ग्लुकोज थ्री मोल एनेसेल किसका अडू संख्या गुड जादा है तो उसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि आपके पास जो जो विले है कहीं वो पानी में जाते हैं टूट तो नहीं रहें अगर टूटा तो कहानी बदल जाएगा और एक इसांपल देखो इस बार मैंने ले लिया थ्री मोल सीयल टू मालो इस बार मैंने ले लिया कैल्सियम क्लोराइड कैल्सियम क्लोराइड पर इस कहानी में और बदलाव आएगा बेटा जब तुम इसको डालोगे जब तुम इसको थ्री मॉल कैल्सियम क्लॉराइड डालोगे तो बनेंगे तीन कैल्सियम के आयन और बनेंगे क्लॉराइड के कितने आयन बताओ यहां क्लॉराइड के कितने आयन बनेंगे यहां पर क्लोराइड के kतने आयन होंगे बिटा मनजीत सही बात है बिटा 6 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तो कितने कण हो गए तो यहां तो यह हो गए अब यह हो गए 9 मोल्स अब यह हो गए 9 मोल्स कण हो गए 9 मोल्स पार्टीकल तो फिर ऐसे में उस विल्यन का तो ऐसे में इस विल्यन में देखो कितने सारे कड़ आ गए तो जादा कड़ आएंगे अगर तो सोभाविक सी बात है अडू संख्यागूड भी जादा होगा तो आपको इस बात का ध्याँ रखना है कि अडू संख्यागूड क्योंकि कड़ो के मातरा पर नीर भर करता है तो जिस विल्यन में जादा कड़ोंगे उसके अडू संख्यागूड भी जादा होगा इन सभी चीज़ों को एकदम विवस्थित तरीके से मैं आपके सामने रख देता हूँ यहां देखना, यहां देखना बेटा हमारे पास कणो की संख्या, कणो की संख्या, जितनी ज्यादा होगी, उतनाहीं ज्यादा, उतने ही ज्यादा कौथानांग फोगा उतन चैदा कौथानांग में उन्यान होगा उतने ज्मावन अवन पन होगा उतने ही ज्यादा ऑपरूफणांग में उतना ही ज्यादा परास्रण दाब होगा उतना ही ज्यादा उतना ही ज्यादा वाश्पदाब में अवनमन होगा और उतना ही कम उतना ही कम वाश्पदाब होगा ये लिजिए मैंने सारे यहाँ पर आपके सामने रख दिया बेटा ये सब मैंने आपके सामने रख दिया है कंफ्यूज नहीं होंगे आप देख सकते हो कि कड़ों की जो संख्या होती है हर कोई उसके समानुपाती है हर कोई उसके समानुपाती है बस हीमांक जो है वो वितकर्मानुपाती है और विल्लियन का वाश्पदा वितकर्मानुपाती है कैसे हैं जी कैसे हुआ याधन आपको बेटा, अगर आपको फ्रिजिंग पॉइंट वाला कहानी याद होगा, तो यह किसका फ्रिजिंग पॉइंट है? मालो है 0 degree Celsius है, और यह मालो माइनस 5 degree Celsius, यह पर चुके हैं बस मैं आपको याद दिला रहो हो, ठीक है? यहां सुनना तो यह बेटा यह जो नीचे वाला है यह विलियन का होता है और यह विलायक का होता है और इन दोनों की भी जो अंतर होता है उसको डेल्टा टीएफ लिखते हैं अब तु मुझे बताओ यह तो पता है ना जितना जादा विले मिलाओगे उतना ही जादा अंतर ब बढ़ता जाए या निकि डेल्टी एफ का मान बढ़ता जाएगा मान बढ़ता जाएगा तो बेटा कणो की संख्या बढ़ाओगे तो डेल्टी एफ का मान बढ़ेगा समानुपाती है समानुपाती है लेकिन यह बताओ ज्यादा विले मिलाओंगा तो ग्राफ और पीछे जा डेल्टा टीएफ कमान बढ़ता है डेल्टा टीएफ कमान बढ़ेगा समानुपाती है लेकिन टीएफ कमान लेकिन टीएफ कमान लेकिन टीएफ कमान तो कम होते जा रहे हैं तो याद रखना है बेटा कड़ो की संख्या यह बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कड़ो की संख्य जादा हो तो हिमांग में अवनमन ज़्यादा होगा यह अपको पता ही है जितना विले मिलाते हैं वाश्प उतना ही कम बनता है तो जितने ज़्यादा अडू की संख्या होंगी वाश्पदा उतना ही कम होगा तो इसको समझने का दो तरीका है या तो इसको आप लॉजिकली समझो थोड़ा बुद्धी लगाओ लॉजिकली समझो और लॉजिकली समझ में नहीं आ रहा है तो इसको एक सूतर जैसा माल लो और आसान कर दूँ ऐसे याद रखो कि कणो की संख्या जादा होंगी तो सब जादा होंगे सब जादा होंगे बस दो चीज उल्टा है हीमांक और वाश्पदा बस ये दो अपोजिट होता वागी सब समान उपाती है इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं चलिए इसको एक स्क्रीन शॉट ले लिए फिर कोशन करवाता हूँ बेटा आपको मैं ग्लुकोस किसमें टूटता है ग्लुकोस नहीं टूटता है बेटा ग्लुकोस वियोजीत नहीं होता इसलिए उसके अडू संख्या गुण में बहुत अधिक बदलाव नहीं होता तो चलो फिर मैं आपके सामने कुछ प्रश्ण रखता हूँ उम्मीद करता हूँ आप बना लेंगे इसको तो एक काम करते हैं इसको थोड़ा उपर कर देते हैं और आपके सामने चलिए मैं कुछ कोश्ण देता हूँ ठीक है मैं आपके सामने चार पांच इग्जामपल ले लेते हैं ठीक है पांच इग्जामपल ले लेते हैं बेटा तो हाँ पहला प्रस्ट ना एक मोल ग्लुकोज और थ्री मोल ग्लुकोज में किसका डेल टीबी का मान जादा होगा एक मोल ग्लुकोज और एक मोल NACL में किसका TB का मान ज़्यादा होगा यह प्रस्टने ठीक है एक मोल CACL2 में और एक मोल LCL3 में किसका TF का मान ज़्यादा होगा तीन मोल ग्लुकोज में और तीन मोल K2SO4 में किसका परासरण दाब ज़्यादा होगा एक मोल HCL में और एक बच्चे ने पूछा इसलिए चलो एक तीन मोल H2SO4 में किसका क्या लेले वाश्पदाब ज़्यादा होगा तो लीजिए आपके सामने मैंने कुछ प्रस्टन रख दियें बैटा आपको सब का आपको सब का यह सारे अडू संख्यक गुण किसका किसका ज़्यादा होगा आपको बताना है चलिए कुछ आपको आंसर दूँगा आप भी ट्राइब करो हम उक्येस बिहार बोड का पूरा सिले बस इसमें होगा चिंता ना करें हाँ हाँ बिहार बोड क्या यह हम लोग बेटा किसी एक बोड पर बाद है नहीं है हम सभी चीजों को इस तरह से लेके चल रहे हैं कि सारे बोड में बच्चे आसानी से जो है सर्वाइब कर सके survive कर सके ठीक है तो यहाँपर मिस नंबर देता हूं ना पहला नंबर दूसरा नंबर आपको answer बताना है इसको एल ले कि फर्स्ट में या भी 下次 में फिर्ड में आसांजी से आपका answer ch令 कर पाऊंगा फिर्ष्ट का b सभी सहीए बेटा फिर्ष्ट का बी आंसर होगा करेक्ट दूसरा बताओ सेकेंड का टी बी सही है यह ज्यादा होगा विश्वजीत सही आंसर बेटा निक्खिल सही आंसर है कामना सिंगर आठ और वेरी गुड बेटा सही आंसर है कि ठाड वताओ थाडड वताओ थाड़ किसका टिएफ ज़्यादा होगा है ये थोड़ा इंपोर्टेन कोश्चन है ये वाला जिसकाँ अठीचरदेगा किसने आडो की संख्या ज़्यादा थो टीएफ कम अब देख लो इसमें अडो की तके सबस्बिऩित किसमें जादा है उस की साभ शान सर देंगे। कि उसकी साथ अथर देंगे भी यहां से देखना इस प्रश्न के महुत इंपॉर्टन यह वाला यह ने बोला बेटा अडू की संख्या ज्यादा तो टी एफ कम पर मैंने पूछा है टी एफ ज्यादा किसका होगा तो अडू की संख्या अगर ज्यादा होगी तो टी एफ कम याने की यह इसका अंसर होगा यह वाला यह वाला यह उल्टा रहता है ना इस वाला उल्टा रहता है आगे बताओ पर आस्रान दाप किसका ज्यादा होगा के टूए सफोर का यह के टूए सफोर को तोड़ने जानते होना के टूए सफोर को तोड़ने जानते होना के टूए पर टू- 2 टीन कण तीन कल!' तीन पांटीकल inед को ए एसली वाश पिदाब सत Commissioner लोग ए और वाश पिदा प्लचालograph उल्टा हो तो ज़्यादा कडो संख्या तो वा अपिदाब कम तो जयादा होगा कन फिर्ब कीजिए आप ने भी ऐसे कुछ हुआ Anime सामने और रखता हूं एक प्रह्न बस मैं आपके सामने और रखता हूं हाँ आपको बताना है मैं आपके सामने कुछ कर लेने वाला हूं जैसे कि NaCl, H3PO4, Na3PO4, K2Cr2O7 और K4, Fe, Fe, Cn6 आपको इन सभी अड़वों को एक काम करते हैं किसकी आधार पर ले ले लेते हैं लेते हैं डेल टीएफ की आधार पर है चलो डेल टीएफ में बढ़ते करम में इनक्रीजिंग, इनक्रीजिंग ओडर में आपको इन सभी कड़ों को डेल टीएफ के बढ़ते करम में विवस्थित करना है, जमाना है, चलो ट्राइ करो, चलो ट्राइ करो तीसरे वाले का नाम बेटा, पोटेशम डाइक्रोमेट बस बोलते हैं, ऑक्साइड नहीं बोलते हैं, पोटेशम डाइक्रोमेट बोलते हैं बस इसको और C2, O7, 2- इसमें होंगे तीन करन, इसमें होगे बटा के पलस, के पलस, के पलस, के पलस, और A, V, Cn6, 4- तो इसमें होगे बटा टोटल 5 करन, अब इस तरह की प्रस्ट बनाने में एक ही परिशानी आ सकती है, अगर आपको किसी योगिक को तोडने नहीं आता, अगर आपको इनंकमपाउंट्स को डिसोसेट करने या तोडने नहीं आता, तो ही परिशानी आएगी, कही लोग इसको तोडने नहीं जानते, P को अलग कर देते हैं, O को अलग कर देते हैं, Cb, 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 Cb तो इस तरह के प्रश्ण में अगर किसी को भी परिशानी हो रही है तो वो एक ही परिशानी मुझे पता है वो और वो यह कि इंकम पॉंट्स को तोड़ने नी जानते तो बेटा मैं पहले ही बोल चुक हो कि मैं हर तरह के बच्चे को साथ लेके चल रहा हूं दिक्कत होता है ज मेरा यह करतव बनता कि मैं आपको हर चीज बता हूं और हर वो बच्चा जो अगर ग्यारवी में ठीक से नहीं भी पड़ पाया होगा वो भी यहां पर बहतर तरीके से सर्वाइब कर सके तो मुझे मालूम है कि आपको यह तोड़ने आता है लेकिन जिन बच्चों को यह चाल थे झाल नहीं आता इंक मैं आखीर मेशा थोट गवाट को तोड़ते कैसे आपके पास कुछ भी हो अगर इधर अगर इस तरफ हेलोजन होंगे हेलोजन होंगे तब भी जो बंध है वो यहां से टूटेगा मैं जरा समझाता हूं मेरे बोलने के क्या मतलब है जैसे एक्जाम्पल के तौर पर KCl, K2SO4, Na3PO4, MgCO3, K4, Fe, Cn6, Mg whole twice, SO4, oh sorry, Mg whole twice, SO4, whole twice, यह देखो, यह कुछ एक्जाम्पल के ऐसा लिखने क्या ज़रु रहा था है, एक यह वाले एक्जाम्पल देते हैं, Mg PO4, हाँ, जरा यह एक्जाम्पल आप देख लो, हाँ, जैसे यह एक्जाम्पल है, और भी कुछ एक्जाम्पल दिखाता हूं आपको, AL, CL3, CABR2, इसके अलावा आपने सकते हैं, बेटा, NAI, etc. चलो, यहाँ देखना, आपको इतना तो पता है ना, कि यह धातू है, यह धातू है, आप देख सकते हैं, यह सब धातू है, तो हमेशा जो बंद होता है, बेटा, वो धातू के बगल से तूटता है, तो उस हिसाप से, यहाँ से बंद तोलोगे, तो आपको एक Potation मिलेगा, और एक Chloride मिलेगा, यहाँ से तोलोगे, तो दो Potation है तो दो पॉटेशिन मिलेगा और एक शेयित मिलेगा अगर यहां से बंद तोड़ोगे तो त् sproutूडियों ты आयन मिलेगा और एक फॉसफैट मिलेगा यहांसे बंद दोड़ोगे तो इधर बिला एत मेगनेशियum और एक कार्बोनेट यहां से बंद तोड़ोगे तो लेफ्ट साइड मिलेगा चार पोटेशियम और एक एक पूरा एफी सी एन एफी सी एन होल सिक्स पूरा एक साथ रहेगा ऐसा इधर लेफ्ट साइड क्या दिखेंगे आपको तीन मेगनिसियम आयन तीन मेगनिसियम आयन और इस तरफ मिलेगा बेटा दो फौशफेट आयन तो बने क्या सीखा है आपको हमें सब बंद धातु के बगल सें टूटते इससे अप अंदाजा लगा सकते यहाँ को कण मिलेंगे यहां पर होगल से पूडता है तो इस तरह आएगा एक अल्मुनियम इधर आएग़ ब mism of the time संख्या ज्यादा है और वैसे भी यह सारी बाते आपको मालूम होनी ही चाहिए क्योंकि अब इसके आगे जो टॉपिक पढ़ाऊंगा उस टॉपिक में आपको इन योगी को तोड़ने आना चाहिए तो इसका स्कूर्ण संख्या कुले के अभी परेशान मत हो बेटा वो दिये स्योजी योगिक उसमें मैं एक बार आपको सिखा दूंगा कैसे निकालते हैं औक्सिकरण संख्या एफी क्यों नहीं टूटा बेटा यह जो बंद टूटते हैं यह आउनिक बंद टूटते हैं सास जो स्योजी बंद होते हो नहीं टूटते पानी में डालने से आउनिक होता है इसलिए तो ज्यादा अच्छा है कि आप इस लॉजिक को याद रखे तो आपके लिए दम आसान हो जाएगा ओर आगे बढ़ते हैं अब जो टॉपीक आपके सामने आने वारा है यह इस चेप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपीक है अब इंपॉर्टेंट किस उदेश से मैं बोल रहा हूँ इसलिए नहीं कि एक्जाम में आता है, ये मैं बता हूँ, ये एक्जाम में बहुत ज़्यादा नहीं आता, अब तक जो कुछ मैंने पढ़ाया है, वो बारवी बोर्ड में ज़्यादा आते हैं, ये बारवी बोर्ड में बहुत ज़्यादा नहीं आता, लेकिन अगर आया, कुछ मैंने आपको इस चेप्टर न पढ़ाया है वो सब बारवी बोर्ड के एक्जाम में ज्यादा आता है यह कम आता है पर अगर यह आया तो बहुत सारे बच्चों से नहीं बनता तो आप यह बताओ अगर मुझे 20 प्रश्ण में से 15 प्रश्ण मेरे से बन रहे हैं तो बहुत से बनेंगे तो फिर आप में रून में अंतर क्या है अंतर आपको पैदा करना है कैसे वो बचे हुए जो पाच प्रश्ण है जिसको और कोई नहीं बना पा रहा है उसको मुझे बनाना है यह सोचिए कि जो कठिन प्रस्ण होते हैं, उसको मुझे बनाना है, जो direct प्रस्ण आते हैं, वो तो हर कोई बना रहा है, मैं भी बना लूँगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पर जो घुमे हुए प्रस्ण आते हैं, जो tricky कोशन होते हैं, जो थोड़े घुमे हुए कोशन होते हैं, उसको कैसे बनाया जाए इसी पर आपको focus करना है तो ये exam में जादा नहीं आता पर अगर ये आ गया तो आपके score को कम कर सकता है और यही जो हर chapter में न हर chapter में एक दो ऐसे topic होते हैं जो थोड़े दो ट्रिकी होते हैं दिमाग लगाने वाला उसको अगर आप सीख गए तो फिर 90 percent आने से आपको कोई नहीं रोग सकता बेटा तो अब चलिए इस topic में इतना क्या है जो मैं इतना जोर डालते हैं इस बात पर इस बात को आपको बता रहा हूं यह topic बहुत important जरा समझेगा एक अजीब सा एक अजीब सा अवलोकन आपके सामने आने वाला जरा गौर से देखन ग्लुकोज को मैंने डाल दिया 500 ग्राम जल में तो चलिए तो चलिए तो चलिए डेल टीवी का मान ग्याद कीजिए एक सिंपल सा प्रश्ण आपके सामने मैंने रखा है एक और प्रश्ण है अगर 10 ग्राम 10 ग्राम एसिटिक आम लगो एसिटिक एसिट इसको बहुते बटा एसिटिक एसिट इसको अगर मैं फिर से 500 ग्राम इसको बेंजीन में डाल देते हैं बेंजीन में और यहां पर KB का मान होता है बेटा 5.1 Kelvin यह मैंने एक उदारण आपके सामने रख दिया अब मैं आपसे कह रहा हूं कि दो अलग अलग प्रस्न है एक ही जैसे प्रस्न है दोनों बिल्कुल एक ही टाइप के दिखने वाले प्रस्न है अब आपको कह रहा हूं डेल टी भी निक एकदम जबानी याद हो गए है है ना WB 1000 MB WA चलो अब काम करते हैं इनके हम जो वैल्यू है उसको पूट अप करते हैं बेटा हमें डेल टी भी का मान निकालना है के भी दिया है 0.52 WB का मान किता है 10 ग्राम ठीक है विलायक कदर अवे मान किता है बेटा 500 ग्राम अच्छी बा में इस फारे केस में मतलब तो के बिक मान किता दिया है बैटा 5.1 दरव्यमान विले का 10 ग्राम और भार किता दिया है विलायक का 500 ग्राम अब आपसे प्रश्ण पूछ रहा हूं मैं आपसे प्रश्ण पूछ रहा हूं जल्ली से अंसर देना यहां पर क्या लिखों और यहां पर क्या लिखों आपको आंसर देना है यहां पर कितना वैलू पूट पहले फर्स्ट वाले को बताओ यहां पर कितना मान मुझे रखना है पहले वाले प्रस्ट में MB का मान कितना होगा जल्दी बताएंगे पहले वाले प्रस्ट में MB का मान कि मंजीत क्या answer दे रोगे यहां 760 कैसे put up करोगे राजकुमार कैसा पर нрав पर परक्रां पर हैं दो कितना होगे तो पायल एकदम सही answer है सही answer पर सही answer यहां हम रखेंगे 180 ग्राम क्यों की ग्लुकोस का अडू भार होता है बेटा 180 ग्राम बस अब इसको हल करना है आंसर आपके सामने होगा तो आपको डेल टी भी निकालना था ना इसको हल करते ही आंसर आपके सामने होगा अब बिल्कुल इसी टाइप का दिखने वाला प्रश्ण आपके बगल में है अब चलो इस मैं आपको बताना है यहां पर कौन सा मान पूट अप करोंगा कर कौन सा मान रखूँ में जल्दी आंसर दो जल्दी आंसर दो में दूसरे वाले केस में क्या अंसर रखूंगा मैं अच्छा लोग तो बेटा आप लोको जो आइडी है ना उसमें अच्छा सा नाम डाल दिया करो नाम लेने में अच्छा लगता है अभी देखो एक बच्चे का टॉप जी आर्क लिखा हुआ है अब मैं क्या इसको प्रोनाउस करूँ आपने आंसर सही दिया है पर मैं चाहता ह बाकी बच्चों को कि कौन को से बच्चे सही आंसर दे रहे हैं तो आपने अपने आइडी में अच्छा सा नाम जरू लिखना एक बच्चे लिखा है MP official अब इसका क्या मतलब मुझे नहीं पता तो निखिल कामना साहिल अजय सचिन मुकेस पायल अभय सब का आंसर सही है अब मुझे chip बता बेटा दो प्रश्न जैसे एक दम एक जैसे हैं दो प्रश्न आपके सामने एक दम एक हैं एक दम एक जैसे बस क्या बदला विले यहां पर ग्लुकोज लिया यहां पर मैंने एसिटिक आम Liya और अब मैंने आपसे जोर डालते बोपुछा यहां पर क्या रखो गया आपने बुल स्वफी क्यों लिया क्यूंकि क्या हमको पता है ग्लुकोस का अडुभार 180 होता है यहां पर साठ क्यों लिए क्योंकि हम पता है की एसिटिक एसिट का अडुभार साथ ग्राम होता है अब सुनना ध्यांसे दो परेस्थन एकदम एकजैसे पर इस वाले में आपका जो आंसर आएगा झैना को help करोगे जब इसको हल करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो सही होगा पर इस वाले में आपका जो आंसर होगा वो गलत होगा और आपको समझ में ही नहीं आएगा यह क्या हो गया भी आप तो सब चीज ठीक ठीक पूटप कियो हो सारे मान आपने सही सही रखा है आपका दिमा आपका गलत मतलब पूस्तक में जो आंसर दिया है वो और आपका जो आंसर है वो मैच नहीं करेगा और आप समझ नहीं पाएंगे ऐसा क्यों हो रहा है तो बेटा अब पूरी कहानी ठहर जाती है विले पे सब कुछ तो सेम था बदला क्या बदला क्या रूप में कोन आ गया है विले के रूप में आ गया है तो एसिटिक अमले की आ जाने से मेरा प्रश्ण जो मैं हल कर रहा हूँ वो गलत क्यों आ रहा है सिर्फ एसिटिक अमले की आ जाने से मेरा आंसर गलत क्यों हो रहा है अब सुनो कहानी में क्या ट्विस्ट है पहले सके स्क्रीन शॉट ले लो बेटा फिर मैं आगे बताता हूँ अच्छा पिछले क्लास में एक दो बच्चे मुझे कमेंट कर रहे थे सर इसको पूरा पूरा हल किया करो एक दो बच्चे मुझे कमेंट किये थी कि सर इसको पूरा हल करो इसको पूरा हल मैं क्या करूँ बेटा इसको गुड़ा करना है फिर भाग देना है यह तो आपका काम है अब पूरा प्रस्ण सम से बनता हों सिखतल गुड़ा भाग तो आपको आता है और नहीं आता है उसको वरना बढ़ार मी स्कोर मिं कर पाओगे मुंटीप्लाइब करना डिवाइड करना ऊjesvin todo आपका हिस्स तो मैं इतना ही करूंगा हमेशा मिंस्ञाय Dur听 पूरओन्छी दूबारा यह ग् inherent मत करना कि सार पूरा-पूरा हल किया करो इसको क्या हल करो बेटा यह तो आपका हिस्सा है चलिए तो अब दिमाग घूमा हुआ है हमारा हम समझ नहीं पा रहे हैं कि दो एक जैसे प्रश्ण है इसमें आंसर सही आया इसमें आंसर गलत क्यूं अब जरा इसके पीछे का कारण शोटा कर देता हूं इसी दो प्रश्ण के मैं चोटा करदेता हूं मुझे मालूमा आ अपको दिख नी रहा है देखना भी नहीं है आपको कोई बात नहीं इसको में वी लुकोस था और एक तरव के प्रश्ण में एसिटिक अमला था अब दोरा दिमाग पर जोर डालो आप जोर डालो बेटा अब तक आप कितने अडू संख्या गुड पर चुके हैं चार क्या-क्या डेल टीबी पढ़ा डेल टीएफ पढ़ा पाई पढ़ा और ये वाला पढ़ा ये पढ़ा अब आपने क्या ये नोटिस किया है कि अब तक जितने प्रश्ण जितने प्रश्ण मैंने आपको करवाए हैं उन्में विले क्या था उन्में विले याने की सॉल्यूट क्या था आपने इतने सारे प्रश्ण में बना लिए क्या आपने नोटिस किया इतने सारे प्रश्ण में सॉल्यूट क्या था तो मैं याद दे आता हूं किसी-किसी प्रश्ण में ग्लुकोस था किसी में फ्रुक्टोस था किसी में यूरिया था किसी में विले यह सब थे पर क्या तुमने यह ध्यान दिया कि अभी तक एक भी प्रस्ण में एक भी प्रस्ण में एक भी प्रस्ण में विले विले एक भी प्रस्ण में एच टू एस फॉर विले नहीं था एक भी प्रस्ण में एक भी प्रस्ण में केटूअल सफ्रूर क्रस्ण नहीं था कि नोटिस किये अभी तक एक भी प्रस्ण में ये सब नहीं थे ये सब थे अब इनमें अंतर क्या जानते हो बेटा अंतर ये है कि ये सब ऐसे योगी कोते हैं जिनको आप किसी भी चीज में घोल दो ये ना तो टूटेंगे ना तो जुडेंगे मतलब इनको बोलते हैं बेटा क्या non electrolyte इनको बोलते हैं हम लोग non electrolyte लेगिन आप सबको पता होगा SEL पानी में जाते ही तूट जाएगा आपको पता है H2SO4 पानी में जाते ही तूट जाता है आपको पता है NaOH भी पानी में जाते ही तूट जाएगा ये भी dissociate हो जाता है ये भी पानी में जाते ही तूट जाता है ये भी जैसी ही पानी में जाएगा तूट जाएगा और ये भी पानी में जाते ही तूट जाता है तो आपने क्या सुना अब तक मैंने जितने question किये हैं एक भी question में ऐसे योगिक नहीं आये थे जो विलायक में ज जाते ही टूट जाते हो तो क्या समझे बेटा अगर कोई योगिक किसी विलायक में जाते ही वैसा कव ऐसा रहेगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है लेकिन तुम खुद बुद्धी लगा अभी कुछ देर पहले बात चल रहा था कि अडू संख्या गुड क्या होते हैं अडू तूटे और अगर कोई योगिक टूटे तो दोनों में अडू संख्या गुड तो अलग-Alग आएगा अगर मैं प्रिक्टिकलड करने विल्यू कोज में अलग माना आएगा S.E.L. में अलग मानाएगा पर जब प्रश्ण हल करता हूँ तो प्रश्ण हल करते समय मेरे पास तो एक ही सूत्र है जो मैंने अभी बताया था तो सूत्र तो मेरे पास एक ही था तो अब मैं क्या करूँ तो अब कहानी में यही पर बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है कि ज इसको हिंदी में व्यद्यूथ अप घटे बोलते हैं यह इलेःप फर लाइटस हैं तो अब कहानी यह है कि अगर किसी प्रश्ण में यह सब रहेंfold तो अडु संख्या गुण हल करने का तरीका एकदम सिंपल है पर अगर किसी प्रश्ण में यह सब आ गया है तो अडू संख्य गुड का गरना करने में आपको परशानी आने वाली है तो सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि अगर ये सब रहेंगे तो numerical simple तरीके से बनेगा लेकिन अगर ये सब रहेंगे तो कहानी में बहुत बड़ा बदलाव आ जाएगा निमरिकल बनाने का तरीका भी बदल जाएगा अब वो कैसे होता है मैं बताऊंगा पहले इसे कॉपी करेंगे प्लीज अभी मैंने सिर्फ क्या बताया इनको बोलते है नॉन इलेक्ट्रोलाइट इनको बोलते है इलेक्ट्रोलाइट ये सब ऐसे योगिक है जिसको किसी भी चीज में डालतो ये ना तो टूटेंगे ना तो जुडेंगे और ये सब ऐसे योगिक है जिसको किसी विलायक में डालते ही या तो ये तूट जाते हैं या फिर जुड जाते हैं जुड जाते हैं ऐसा भी होता है न अब कैसे होगा बता अपिक के साथ रिलेट करने जा रहा हूं तो अभी यहां पर मैं लिखा बेटा आसमान ने अडू द्रवेमान अब इसका क्या मतलब है सुनना एकदम ध्यान से सुनना मालो कि मेरे पास एक अडू है कोई भी एक अडू है और इसको अगर मैं इसको अगर मैं किसी विलायक में जाते ही जैसा है वैसा ही रहेगा मतलब यह ना तो टूटेगा ना तो जुड़ेगा तो बेटा इसका जो अडू भार है इसका जो अडू भार है इसमें कोई बदलावन नहीं आएगा सिम्पल सी बात है लेकिन अगर सोचो कोई अडू अगर कोई अडू अगर कोई अडू किसी विलायक में जाते ही कुछ ऐसा कर जाए गौड से देखना में क्या पताने जा रो बेटा माल लो कोई अडू किसी विलायक में जाते ही तूट जाए तूट जाए तो बेटा एक अडू का अडू भार उस अडू के सरचना पनीरभर करता है और अगर अडू ही तूट गया तो सरचना बदल गया सरचना बदल जाएगा तो अडू भार भी तो बदल जाएगा तो जैसे वो तूटेगा तिनके भार बदल जाएगे और ऐसा भी होता है कभी कभी कि अडू किसी विलायक में जाते ही दो अडू आपस में जूड जाते हैं और अगर दो अडू जूड जाएंगे तो अडू भार भी तो बढ़ जाएगा तो कहानी ये है कि बेटा कुल मिलाके दो तरह के पदार्थ होते हैं पहला जिने हम कहते हैं नौन इलेक्ट्रोलाइट जो किसी विलायक में जाते ही ना तो तूटेंगे ना तो जूड़ेंगे जैसे गुलुकोज, फ्रुक्टोज, यूरिया, नेप्थलीन, प्रोटीन, एड्सक्टरा पर कुछ योगिक ऐसे होते हैं जो विलायक में जाते ही या तो टूट जाएंगे, या तो डिसोसियेट हो जाएंगे या तो एसोसियेट हो जाएंगे इनको कहते हैं बेटा इलेक्टोलाइट और एकदम सिंपल कहानी है अगर कोई योगिक, विलायक मजाते ही टूट जाये, तो उसकी सरचना बton जाएगी और सरचना बदल गई तो भार भी बदल जाएगा और अगर जूड़ गया तब भी सरचना बदल जाएगी और अगर सरचना बदल गई तो भार बदल जाएगा तो अब क्या समझे अगर कोई योगिक किसी विलायक में जाते ही अगर तूट गया या जुड गया तो उसका अडू भार बदल जाएगा और सोचो अगर आपको ये पतर ही चल पाया कि अडू भार बदल के कितना हो गया है आपको याद है कुछ दिर पहले मैंने एक प्रशन पूछा था आपसे ये वाला प्रशन एक मिनट एक मिनट आपको कुछ दिर पहले मैंने एक प्रशन पूछा था ये वाला प्रशन तो बेटा ग्लुकोज किसी भी लायक में जाते ही ना तो टूटता है ना तो जुडता है तो इसका अडू भार नहीं बदलता है आप तो यहां वही अडू भार रखोगे ना जो आपको बचपन से जिखाया गया है तो आपने गल्ती कहां पर किया आपने यहां पर वही मान रख दिया जो आपको इसको निकालने आता है पर आपका अशल गरत क्यों आप इस बात को ध्यान नहीं दे पाए कि मैंने इस आपने यहां बदला हुवा अडू भार थोड़ी रखा आप तो 60 रख दिया ना 60 मतलब इसका नेचुरल भार और आप कहां सर गलत आया तो कुल मिलाके कहानी यह है कि ऐसे योगिक जो टूडते नहीं जूडते नहीं उनका अडू भार भी नहीं बदलेगा और अडू भार न आता है और बदले हुए अडू भार को ही हम कहते हैं आसमान ये अडू भार अगर भार बदल गया उसी को बोलते हैं आसमान ये अडू भार और अडू भार के बदलने का कारण क्या है दो कारण है दो कारण है पहला या तो आपका विले संगुठन कर रहा है याने कि एसोसि Elishan कर रहा है, याने की एक अडु जाके टूट जा रहा है, तो बेटा उपर में मैंने लिख दिया है कि आशामान ये अडु भार क्या होता है, ये अडु भार क्या होता है, और अडु भार में बार बदलाव कैसे होता है, पर जब मैंने ग्लुकोज लिया था तो ग्लुकोज का अडु भार होता है 180 ग्राम और वही पर वही पर एसितिक आमला एसितिक आमला CH3 COH इसका इसका अडु भार होता है 60 ग्राम पर परेशानी क्या हुई थी परेशानी यह हुई थी कि बेटा ये एक साधरन कंपाउंड है एक नॉन नॉन इलेक्ट्रलाइट है पर एसितिक आमला इलेक्ट्रलाइट था इलेक्ट्रलाइट था और यादे क्या हुआ था जब हम कोई भी अडु संख्यक गुड की गढ़ना करते हैं बेटा कोई भी अडु संख्यक गुड ध्यान देना मैंने कहा कोई भी अडु संख्यक गु लेकिना डेल टीबी के भी मैं ऐसे लिखते हैं इसको इसको ऐसे बिखते हैं बैटा डेल टीवी के भी म मतलब मोराल्टी मोराल्टी मतलब weight of solute into 1000 molecular weight of solute weight of solute यह हो गया डेल टीवी ठीक इसी ठीक इसी प्रकार जब हम लोगों ने डेल टी अफ निकाला था इसका क्या शुतर है बेटा के एफ एम याने की याने की याने की एम मतलब क्या weight of solute in 2000 अपन molecular weight of solute weight of solvent और एक और colligative property था क्या osmotic pressure जिसको हमनों क्या लिखते थे बेटा CRT या इसी गौर क्या लिखते थे विले का द्रवेमान विले का आडविक द्रवेमान RT by B और एक और एक और था इसके लावा एक और था वाश्पदाब में आप एक छित अवनमन पर अभी क्लिए मनत तीन को लिख दिया अब आप सोचो इस सारे जो अडू संख्या आएगा तो आप क्या देखोगे अप यह देखोगी आप्पस कौन सा विले है फिर जो करोगे उस विले का द्रवेमान निकालोगे और उसके बाद यहाँ पर उसको रख दोगे और आप हल करने कोशिस करोगे तो परशाणी क्या है कि अगरा पिछले क्लास में अच्छा मैं बात क्लियर कर दूं आज जो मैं पढ़ाने वाला हूं यह इस पूरे चैप्टर में अब तक जो पढ़ाया गया है उसका सबसे कठीन हिस्सा है और एकदम मैं आपको हितायाद दे दूं कि आप में से कोई भी अगर पिछला क्लास अटेंड नहीं किया है तो आज मत करो आज कुछ भी समझ में नहीं आएगा अगर आपने कल की क्लास अटेंड नहीं की है तो आज के क्लास को अटेंड करने से अच्छा है आप पिछला क्लास का वीडियो देख लो उसके बाद आज के क बताऊंगा पिछले क्लास में जो बताया गया है उसके अधार पे बताऊंगा तो अगर आपने लाश्ट क्लास अटेंड नहीं किया तो प्लीज पहले वीडियो देख लो फिर आज अक्लास का अटेंड कीजिए या फिर आप वीडियो भी देख सकते हैं ठीक है ओके हाँ जी तो आगे बढ़ते हैं बेटा तो आप यह बताएं इन सभी अडू संख्या गुण में एंबी कॉमन है कॉमन है अब तुम बताओ अगर मैं ग्लुकोज ले लूं सी सिक्स ट्वेल्ब ओ सिक्स और बेटा एसिटिक अम ले ले लूं सी एस्ट्री सी ओ ओ अच अब तुम बता क्या करोगे अब क्या मंगा कि क्या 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 लोगे और जब निकालो उख और जब कराश्तावन धाभ दब निकालत ओप साथ ग्राम कर दाएं और यहां करद ओख कहीं आप काँचuestas ग्रात अगर लएकर यहां पर साट ग्राम रखोगे आपका असर गलत आएगा और आप समझ नहीं पाएंगा ऐसा क्यों हो रहा है समझ नहीं पाएंगे तो बेटा पिछले क्लास में क्यों कि मैं बता चुका हूं पिछले क्लास में क्यों कि मैं बता चुका हूं इसलिए अभी मैं आपको इसलिए अभी मैं है जो याद दिल आता हूं कि लाश्ट क्लास में क्या हुआ था तो बेटा जोने पिछले क्लास में चैया जू या कि नौन इलेक्ट्रोलाइट है और यह एक इलेक्ट्रोलाइट है यानि कि वैद्यूत अब घट है और दोन में फरक क्या होता है दोनों फरक यह होता है कि बटा जो नौन इलेक्ट्रोलाइट होते हैं जब इन्हें हम किसी किसी वीले में डालते हैं तो बेटा वो जैसे होते ह विलायक में जब हम इस नॉन इलेक्ट्रोइड को किसी विलायक में डालते हैं तो विलायक में जाने के बाद जैसे पहले थे अभी भी वैसे ही रहेंगे जिसके कारण इनके MB में जिसके करण इनके अडू-भार में कोई बदलाओ नहीं आएगा लेकिन अगर आपने गलती से किसी वैध्यूत अपघट्य को विलायक में डाला तो बेटा अब यहाँ परेशानी क्या होगी सुनना हला कि मैं पिछले क्लास में ये बता चुका हूँ तो बेटा, जब किसी वैद्यूत अब घट्ये को पानी में डालते हैं, तो वैद्यूत अब घट्ये जो होते हैं, इनके साथ एक प्राब्लम है, प्राब्लम यह है कि जब यह किसी विलायक में जाते हैं, तो या तो वो तूड जाते हैं, दो हिस्सों में, उनका वियोजन हो जाता है या फिर या फिर वह जूड जाते हैं उनका सही योचा हो जाता है और बेटा सो हवी कसी बात है जब कोई योगिक किसी विलायक में जाके टूड जाए या जूड जाए तो उसका अडू भार बदल जाएगा तो इसका ये मतलब निकला कि ग्लुकोस के केस में आपने बिना कुछ सोचे समझे 180 यहां यहां और यहां पुटप किया और आपका आंसर आ गया लेकिन अगर एसीटिक अमल का अरूभार साथ यहां पुटप करोगे तो आपका अंसर गलत आ क्योंकि एसीटिक अमल जब तक किसी विलायक में नहीं गया होता तब तक उसका वजन 60 ग्राम प्रतिमोल होता है लेकिन जब वो किसी विलायक में जाएगा तो बेटा तूट जाएगा और तूट गया तो अडू भार बदल जाएगा जूड गया तो भी अडू भार बदल जाएगा तो अब अडू भार बदल के अब अडू भार बदल के कितना हो गया अडू भार बदल के कितना हो गया अगर आपको ये पता चल जाए तो आप उसके मान को यहां रखोगे और सारे अडू संख्या गुण की गड़नाप कर सकते हैं तो बेटा आज के क्लास में हम यही सीखेंगे कि अगर किसी विले का अडू भार बदल जाए तो निमेरिकल कैसे बनाएंगे क्योंकि यह सब ऐसे कमपाउंड है जो विलायक में जाते ही अपने अडू भार को बदल देते हैं और जब कोई योगिक किसी विलायक में जाते ही अपने अडू भार को बदल देते हैं या तो आपका जो विले है वो किसी विलायक में जाते ही जूड़ गया हो उसका सयोजन हो गया हो या फिर या फिर कोई विले विलायक में जाते ही टूड़ गया हो यानि उसका वियोजन हो गया हो तो अड़ुभार में बदलाओ दो कारणोस होता है या तो कंपाउन टूट र रहा है या तो आपका विले टूट रहा है यानि कि डिसोसियेट हो रहा है और सुभाविक सी बात है सुभाविक सी बात है अगर कोई योगिक विलायक में जाते ही अगर कोई योगिक विलायक में जाते ही अगर जूड गया तो बेटा उसका जो एमबी का मान है वो बढ़ जाएगा मतबं MB का मान बढ़ जाएगा और अगर वो टूट गया तो विखन्डन हो गया वो टूट गया, बिखर गया तो ऐसे केस में MB का मान जो है वो घट जाएगा घट जाएगा तो आज के क्लास में हमको यह समझना है कि अगर कोई वैध़ूत अब घट्य ये क्या है भूलेंगे नहीं बेटा ये यानले की इलेक्ट्रॉसानी कब आती है जब हम क्या लेते हैं ये इलेक्ट्रॉसा epic puedo नि कुलेते हैं जब भी कोई इलेक्ट्र रहेगा तो समझ लो कि उसका अडू भार में बदलाव आने वारा है तो अगर अडू भार में बदलाव आया तो निमेरिकल कैसे बनेगा आज हम यही सिखेंगे चलिए इसके स्क्रीन शॉट लीजिए फिर मैं कहानी को आगे बढ़ाता हूं भी ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं तो ऐसे का आगे बढ़ाते हैं अब एक बहुत बढ़ा प्रस्न मेरा दिमाग में आ रहा है अब मुझे अडू संख्या गुड की गढ़ना करने में परेशानी हो रही है क्योंकि अगर गलुकोस था कोई पर बैत अगर आ गया क garbage तो मैं आप क्या करूंगे तो अब चलो बेटा इन सब का मैं इलाज बताता हूं इन सब का अब इलाज क्या है अभी भी हम कंफ्यूज हैं ये समझ नहीं पा रहे हैं कि हमें अडू भार कितना लेना है हमें अडू भार कितना लेना है तो उससे पहले मैं जो वियोजन होता है और जो सयोजन होता है इसके बार में कोई और कोछ बताना चाहता हूँ जोड़ा सुनना माल लो कि तुमने एने स्यल ले लिया बैटा एने सिपर का एक मिन्त की ऑपने शुरू है फिर मैं लोगा एनसील और फिर मैं लूँगा एसिटिक हमला हम डब से सुनना यह बताओ glucose को जब तुम किसी विलायक में डालते हो तो glucose बेटा जैसा है वह ऐसी रहेगा यह देखो glucose ना तो टूटा ना तो जुड़ा याने कि यह नहीं टूट रहा है और नहीं जुड़ रहा है इसका मतलब glucose के अड़ू भार में कोई बदलाव नहीं आएगा याने कि यहां इसका जो MB का मान है वो इस्थिर रहेगा याने कि constant रहेगा तो क्या समझे glucose का MB का मान glucose का MB का मान कितना होता है बेटा 180 गराम तो यहां भी उसका आड़विक दरवेमान 180 गराम ही है तो क्या समझे अगर कोई बोलेगा कि glucose को लेके प्रश्ण बनाओ तो बेटा glucose में आपको पता है glucose का दरवेमान नहीं बदला तो यहां 180, 180, 180, 180 लोगे answer आपका आजाएगा लेकिन अब यहां पर NACL में क्या होने वाला है NACL को जब पानी में डालते है तो बेटा यह टूट जाता है इसको जब आप water में water में जल में डालोगे जल में डालोगे तो चाता है ए तो चात, बैठा, आप परिशानी क्या है NACL का अडू भार होता है 58.5 gram NACL का अडू भारता है 58.5 gram अब बेटा यह टूट गया तूड़ गया मतलब यह दो अलग अलग बन गए दो अलग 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 बन गए इसका वजन हो गया 30 ग्राम इसका हो गया बेटा तो अब प्रस्ट ये उड़ता है कि अब यहाँ पर कौन सा वैल्यू रखेंगे, अगर आप सोचेंगे कि मैं 23 ग्राम यहाँ पर लूँगा तो बेटा क्लोरिन का छूट जाएगा, और अगर क्लोरिन का यहाँ पर लूँगा तो सोडियम छूट जाएगा, और गलती से भी अ करने का नियाम है कि यहाँ पर यहाँ पर आप किसी एखी प्रकार के अडू का भार रख सकते हो, पर बेटा अब यह दो अलग अलग अडू बन चुके हैं, अब दो अलग अलग टाइप के विले के दरवेमान का योग करके यहाँ नहीं पूटप किया जाता, ध्यान देना, अगर आप यह सोच रहे हैं, कि इन दोनों का योग कर दूँगा और उसके बाद यहाँ पूटप करूँगा, तो यह संभाव नहीं है, क्योंकि नियाम कहता है कि इसी भी विल्यान का, जब आप अडू संख्या गुड की गरना करते हो, तो MB के इस थान पर, MB के इस थान पर किसी एक प्रकार के ही अडू के दर्वेमान को रख सकते हो, पर अब आपके पास दो-दो अलग-अलग टाइप के विले हो गए, तो आप दोनों का योग नहीं कर सकते हैं, तो आप प्रस्टन है कि एने-सी-ल के केस में, वह यहाँ क्या मान रखूंगा, बताता हूँ, पर जो एसीटिक अमला है, बेटा, एसीटिक अमला को जब बेंजीन में डालते हैं, तो जानतों क्या होता है, दो बेंजीन के अडू जूड के अडू जूड के एक हो जाते है, दो एसीटिक अमला के अडू जूड के एक हो गया, एक हो गया मतलब मैं समझा तो मैंने कैसे किया दरासल यह जो acetic अमला है बेटा इसको मैं ऐसे लिए सकता हूं यह देखो CH3 COOH आपको पता ही होगा बेटा हम acetic अमला को ऐसे लिखते हैं यह एक acetic अमला है दूसरा भी ले लेता हूं CH3 COOH यह दूसरा acetic अमला है और acetic अमला का अडू भार कितना होता है पता है यह होता है बेटा साट ग्राम कितना होता है जी साट ग्राम अब देखना क्या होता है जब दो जब acetic अमला को बेंजीन में डालते हैं बेंजीन में आपस में जुड़ जाते हैं और पहले ये दो अलग अलग अडू थे अब दोनों जुड़ के एक हो गया है निकि यहां पर एक तरह का अडू बना तो मैं क्या भूला थे यहां पर आप किसी एक प्रकार के अडू का द्रविमान रख सकते हो और बैटा ये दोनों मिल के अब एक हो गए एक मॉलेकुल बन गया और इसका द्रवे मान कितना होगा सुभाविक सी बात है सुभाविक सी बात है दो अडों जुड के एक होगा तो अब यहां MB कमान होगा बैटा 120 ग्राम तो क्या समझ में आया अगर एक सिटिक अंडग का प्रश्न एकजाम में आया तो अगर आप यहां साथ 20 लिखो के तो आपका आश्याम में आय तो क्या समझे परशानिया बढ़ती जा रही है हम थोड़े कन्फ्यूज़ भी हो रहे हैं कि यहाँ पर आखिर रखना क्या है एक ब़ार एसीटिक अमल के केस में हम समझ गये कि जूड रहा है जूर के एक हो गया तो जूर के एक हो गया तो दोनों को ड्रवख़मान को मैं जोड दूंगा ढ59 फूट कर दूँगा यह तो समझ में आ गया पर एने सीयल के केस में क्या करूं इतों अलग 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 कण बन गया और कभी दो अलग कर के द्रव tailored कर योग कर के यहां पर नहीं रखा जाता तो परिशानियां बढ़ती जा रही है हम समझे नहीं पा रहे हैं कि आखिर यहां पर रखेंगे क्या मैं बताऊंगा इसका बहुत सरल तरीका है चिंता ना करें बहुत सरल उपाय है मैं बताऊंगा पहले आप यह समाज़ो कि चल क्या रहा है तो अभी बस इतना याद रखना है कि अगर नौन इलेक्ट्रोलाइट हुआ तो उसका द्रविमान जितना होता है उतन अधान क्या है बताऊंगा पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो फिर मैं आपको इसका जो इलाज है बताऊंगा बेटा तो अगर कोई कंपाउन टूटा या जूड़ा तो समझ जाना कि वहाँ पर अडू भार क्या लेना है इसके लिए परशानी आपको आएगी ही आएगी हा तो मेरे खाल से तो मेरे खाल से आप इसके इसक्रीनशॉट ले चुपके हैं तो चलो अब इन सभी परशानियों का हल निकालते हैं बेटा अभी भी मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि आखिर यहां पर क्या रखूंगा और यह परशानी क्यों शूरू हुई जब भी आपके प् मुश्किल है तो फिर अरू सख्या गुर कैसे करना करूंगा तो अब मैं आपको इन सबका एक सिंपल उपाय बताता हूं कि आखिर यहां पर करना क्या है आपको याद होगा पिछले क्लास में ही मैं बता चुका हूं कि यह टॉपिक सबसे कठीन है कठीन सिर्फ इसलिए क्य जिनका नाम है वेंट आफ आप देख सकते हैं आपके समस्या का समधान लेकर के आ रहे हैं एक साइन्टिस्ट है जिनका नाम है बेटा वेंट आफ और इंहोंने दिया एक वेंट आफ गुडांक याने कि वेंट आफ एक्टर उन्होंने दिया वेंट आफ फैक्टर जिसको इस्मॉल आई से दर्शाते हैं तो आखिर किसी योगिक में अगर अडुभार आसमान ये होने के चांसेस आ जाये तो आपको उस समस्या से उबारने वाले साइन्टिस्ट का ना है बेटा वेंट आफ इन्होंने एक वेंट दिया उक्ट आफ फैक्टर दिया इसके मदब से अब सारे प्रॉड्रम का सॉल्यूशन निकलने वाला और कैसे निकलेगा वैं को बताता हूं कैसे निगले सुनना विटर एक साइंटिस्त थे एक साइंटिस्त ते जिनका नाम था भृंट अफ व्यन फॉन्हों ने एक कारच दिया व्यन्ठ ऑफ पट्र जिसको इस मॉल-ई-जफ से दर्öhाते हैं तो हमारे पास परिशानी क्या थी? जब glucose था, तो हमें clear पता था, कि MB हमें कितना लेना है, कितना लेना है? हमने आंकमून के कहा दिया, कि MB का माण हम यहाँ पर लेंगे, बाटा, 180 ग्राम, बिलकुल, no परेशानी, लेकिन जब हमारे सामने ANACL आया, तो अभ हम सोच रहे कि ANACL का MB का मान कित्ता लेंगे हम confused है हम confused है और हम और हम यह भी सोच रहे कि अगर acetic आमला आ गया acetic आमला आ गया तो MB का मान कित्ता होगा हम confused है तो इन सभी समस्याओं से अब समधान देने आ चुके है आप चिंता मत करो गोर सुना बेटा अप इस बात की चिंता मत करो कि यहां पर मुझे क्या रखना है वैंट अब नाम के साइंटिस्स ने बोला कि यहां पर भाषी मान रखो जो आपको इनका पहले से पता है गोर सुना वैंट आप आप ने कहा आप यहां पर वही मान रखो जो आपको इनका पहले से पता है बस एक काम करना आप ना इन सभी अडू संख्या गुड के साथ आई का गुड़ा कर देना आई मल्टीपल कर देना आई मल्टीपल कर देना यह लो वेंट आफ नाम के सांटिश ने क्या मोला अब चि करो यहां वही रखो जो आपको आता है जिस चेस में 50.5 और इसके केस में साथ तो अब आप चिंता मत करो कि यहाँ पर कौन सा value put up करना है बस आप क्या करो इन सब के साथ I multiply कर दो I multiply करोगे तो उसके बाद आप यहाँ पर वही मान रखो जो आपको पहले से पता है अब आपका answer एकदम सहीं आएगा तो अब हम सारे समस्तियाओं से निकल चुके हैं अब हमको इस बात के चिंता नहीं है कि MB की स्थान पर क्या put up करना है तो अब से मैं MB की स्थान पर वही value put up करूँगा जो मैं इनका निकानना जानता हूँ बस extra क्या करना है I multiply करना है तो बेटा वेंट आफ नाम के scientist ने बोला कि सिर्फ आपको एक काम करना है जब भी आपके सामने कोई प्रश्ण आ जाए तो प्रश्ण को देखते ही पहले आपको ये पता करना है कि I multiply होगा कि नहीं होगा बस आपको ये पता करना है कि I multiply होगा कि नहीं होगा ये तो पता कर कोई अमल आ गया या कोई छार आ गया या कोई लवन यानिके सॉल्ट आ गया तो आई मल्टिप्लाई करना पड़ेगा क्यों तो बेटा ग्लुकोस यूरिया नैप्थलीन कैमफर प्रोटीन ये लोग कभी तूटते नहीं पर अमल विलायक में जाते ही तूट जाता है छार वि तो आप बस इतना याद रखना कि जब भी किसी प्रश्ण में एसिड बेस या सॉल्ट आ जाए तो आई मल्टिप्लाई करना है और ग्लुकोस फ्रूटोस यूरिया केस में आई मल्टिप्लाई नहीं कर बस इतनी से बात आपको याद रखनी है तो एक बार फिर से सिंबल भ किजिए आप बस इनके साथ क्या मल्टिप्लाई करते ही अब आपको चिंता करने क्या वशक्ता नहीं है कि अब मुझे MB का मान क्या लेना है अब आप MB का वही मान लेना जो आपको पहले से पता जैसे कि NACL में चिंता मत करो NACL आएगा तो 58.5 ग्राम ही लेना और अगर एस तृश्येशन से संगुथन से वह स्गुठन से बद्व 20 ग्राम ही इसको लेना है बस क्या करना आई मल्टिप्लाई करना अब प्रस्ष्ण है आई कहां है से लाउं आई का मान कहां से लाओं आई कैसे निकालते है मैं बताता हूं गता वैंता व Hakk d Art आरूभाड इसक क्या मतलब है कि इसका मतलब है कुछ द पहले आपको याद ए जोसी दिक अम्ला थहा का समान के. अरूभार कितना था 6 पर जब उनमें संयोजन हुआ तो उसका अरूभार कितना हो गया 120 को वटा साथ बटे 120, इसका इसका आई का मान ऐसे निकलता है, अगर मैं उदारन के लिए, उदारन के लिए अगर मैं acetic अमला का लेता हूं, तो इसका दरव्यमान था 60 ग्राम, तो किता है बटा, एक सब बीज ग्राम, तो एसिटिक अम लगा, समान ये अडू भार कितना है, शाठ, और हमने पाया कि उसका अडू भार बदल गया है, तो हमने जब बदला हुआ, बदला हुआ अडू भार देखा, वो कितना है, एक सब तरीका है नीचे वाला इससे सरल तरीका है नीचे वाला तो नीचे वाला ज्यादा आसान है आई का मान ज्याद करने के लिए तो पहले काम करो इसके स्क्रीन शॉट ले लो फिर मैं आपको बताऊंगा आई का मान कैसे निकालते हैं आई का मान कैसे निकालते हैं इसके स्क्रीन याई कमान कैसे निकालते मैं आपको नीचे वाले तरीकी समझाता हूं ठीक है तो काम करते हैं इसको मैं थोड़ा ऊपर ले जाता हूं हाँ, अब चलो.. Äl п joint प्रक्रायक में जूदता हूं याटो उल मिले किसी विलायक में जाता है या तो जुड जाएगा तो विलायक में जाने से पहले अडू की संख्या कितनी थी उसको नीचे लेते हैं और विलायक में जाने के बाद अडू की संख्या कितनी हो गई उसको उपर में लेते हैं एक फिर से रिपीट करता हूं कोई भी विले विलायक में जाने से पहले उसकी संख्या कितनी थी अड़ों की संख्या कितनी थी वो नीचे रहेगा और कोई भी विले विलायक में जाने के बाद तूट गया या जुड गया तो अड़ों की संख्या तो बदल जाएंगी न तो अड़ों की संख्या बदल के कि हो गया उसको उपर मिलेंगे आप कैसे निकालते हैं मैं आपको गार से देखेगा ने कर तो पानी में डालते पानी में तो एने सी एल दो हिस्सों में टूट जाता है तो आई का मान कितना हो जाएगा तो बैटा यहां क्या लिखा है नीचे में क्या लेते हैं ये विलायक में जाने से पहले एक था और विलायक में जाने के बाद अब ये यह सो फोर को ले लेते हैं ब supreme लोक ब hinए तो फोर को र sol चाटा है इस थरा से तूट जाता है डो पोटेशियम आयन और एक सलफेट आयन मैं पिछले क्लास में आपको सिखा चुका हूँ कि किसी भी योगी को कैसे तोड़ते हैं कैसे तोड़ते हैं मैं पिछले क्लास में आपको सिखा चुका हूँ तो बैटा आई कमान इस बार कितना होगा जी तो बैटा टूटने से पहले यह पूरा एक था तूटने के बाद किता होगा तीन पोटेशन दो है और सल्फट एक तो आई के बाद किता हो गए तीन वेरी गूड एदम सिंपल है अब आगे बढ़ते हैं अब आगे बढ़ते हैं मा लिजी यहां पा ले लेते हम लोग एने थ्री पीओ फोर तो बाटा इस युपगं गरब दोको आप अगरा पानी में डाल दो गें तो नोट के दो हिस्टों में बढ़ जाता है CH3COO- और H+, ऐसे तूटता है Acidic Amla, तो बैटा, I कमान कितना हो जाएगा, दो पार्टिकल बने, तो I कमान क्या हो जाएगा, टू, लेकिन वही पर अगर, वही पर अगर आपने Acidic Amla को, एक मिनट, हाँ, अगर आप Acidic Amla को, बेंजीन में डालोगे, बेंजीन में, तो बैटा, दो Acidic Amla जुड के एक हो गये थे, आपको याद होगा, कुछ दिर पहले मैंने बताया था, Hydrogen बंद के माधियम से, दो Acidic Amla जुड के एक हो गये थे, तो I कमान कितना हो जाएगा, जी, तो बैट जब मैंने इस माधियम से बताया था, तब उतना ही आया था, याद है, इस माधियम से बताया था, तब उतना ही आया था, कितना, यह देखो दिख रहा है, ओहो, यह देखो, यह आपको दिख रहा होगा बेटा, यह मैंने बताया था, वन बैट टू आया था, पहले भी वन याद दिलाता हूं समान रूभार साथ बदला हुआ आडूभार 120 तब भी वन बाइट्यू है था तब भी वन बाइट्वीड से यह मैं उसको लिग दिया और सरल तरीका क्या है यह जादा सरल है अचाएक और इग्जांपल देखो एक और इग्जांपल देखेंगे अमल चीजिक्स एच फाइब सी ओएच बिटाब बेंजोइक अमल को जब हम बेंजीन में डालते हैं तब भी दो बेंजोइक अमल जूड के एक हो जाते हैं तो इस बार फिर से आई कमान दिख रहा है क्या हो जाएगा वन बैट टू एक और एक्जामपल एक और एक्जामपल फिनॉल को लेते हैं तो दो फिनॉल भी जब बेंजीन में जाते हैं तो बेंजीन में जाते ही दो फिनॉल के अडू एक हो जाते हैं तो फिर से यहाँ पर फिर से यहाँ पर आई कमान कितना हो जाएगा वन बैटू अब बेटा इन सब एक्जामपल को देखने के बाद आज हम numerical करने वाले हैं और अब समझना है बेटा कि आखिर I के इस मान के मदद से हम numerical कैसे बनाएंगे उससे पहले कुछ बातों को समझ लो यह जो acetic अमला है यह जो acetic अमला है गौर से सुनना है यह जो acetic अमला है बेटा वो दो अरू मिलके एक हो जाते हैं उनमें संगुडान हो गया दो acetic acid जुड के एक हो गया पर आपको यह भी पता होना चीए कि acetic acid का जो अमला है इसमें वियोजन की शक्ती भी होती है मतलब तूट भी सकता है तूट भी सकता है और इसको कैसे तोड़ते हैं बेटा CH3 COO- और H+, और मेरे ख्याल से आपने acetic अमला को आज तक सिफ तूडते हुए देखा है जूडते हुए तो आज पहली बार देख रहे हो तो ऐसे में इसमें आई कमान कितना होगा है जी acetic अमला तूट के दो हिस्सों में बढ़ गया है तो ऐसे में आई कमान किता होगा तू तो अब प्रश्ण यह उठता है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि कोई कंपाउंड वी लाया कि मैं जाते ही तूटेगा कि जूड़ेगा क्योंकि याद रखना acetic आमने तूट भी सकता है अगर तूट गया तो आई कमान 2 होगा जूड़ गया तो आई कमान 1 by 2 होगा तो प्रश्ण हल करते समय है आपको यह समझना पड़ता है कि कोई भी योगिक टूटने वाला कि जूडने वाला तो भेटा इसका उपाए क्या है? 366 कोशन में प्रस्ट में लिखा रहेगा प्रस्ट में लिखा रहता है कि आपका जो वैदुद अबगट है वो टूट रह है कि जूट रहे उसका वियोजन हो रहा तो संगुडन हो रहा लिए प्रश्ण में ना लिखा हो ते उपाय है मैं आपको इसका उपाय बताता हूं अगर प्रश्ण में ना भी लिखा हो हाला कि लिखा रहता है प्रस्टने में साप साप लिखा हुआएगा कि आपका वैदुद अभघट तूट रहा है कि जूड रहा है वो लिखा हुआ आता है फिर भी अगर ना लिखा हुआ है तो आप कैसे समझेंगे कि आपका वैदुद अभघट तूटने वाला कि जूडने है जल को लिया है तो अगर आप विलायक के रूप में जल को उपयोग करोगे तो आपका योगिक वह तूटेगा और अगर विलायक के रूप में अगर विलायक के रूप में आपने बेंजीन को लिया है या किसी तेल को तेल को तेल नहीं ओईल तो बेटा अगर आप ओईल लो लोये बैट याद रखना जब कोई रूंगिक फारी में यह तोट जाता है रहो फारे तो तोट उ Hampshire और जाने हिए तूट जाता है और हम कहते हैं वो घुल गया पर अगर आप नमक को तेल में डाल दोगे या बेंजीन में डाल दोगे बेटा वो टूटता नहीं तो घुलता भी नहीं तो घुलता नहीं तो कहा जाता है नमक जाके नीचे बरतन में बैड जाएगा तो नमक के जो अडू है वो नीचे में बैढ़ जाएगा वह इसका मतलब वह चिपचिपा सा एक चिपचिपा सा लेयर बना देगा क्योंकि नमक तेल में ने घुलता तो याद रखना अगर आपको यह पता करना है कि कब कोई योगिक जो है उसका वियोजन होगा और कब उसका संगुड़न बहुत सिंपल का सभणतने का अगर प्रम अगर प्रॉष्ण में विलायक जल है तो समझ जाओ जाओ ये तूटेंगे और अगर किसी प्रश्ण में विलायक बेंजन है यह तो जूड़ेगा यह होता है पहचानने का तरीका तो चलिए हम पिछले दो दिनों से इसी बारे बात कर रहे हैं कि जब को योगिक टूट जाएगा या जूड जाएगा तो निमेरिकल कैसे बनाते हैं आज समय आ चुका है निमेरिकल बनाने का तो पहले इसका फटाक से की स्क्रीन शॉट लीजे फिर कहानी का अगे बढ़ाता हूं बेटा कल मैंने बाद में वो कमेंट पढ़ा एक बच्चा पूछा था कैसे पता चलता कि लेक्ट्रोलाइट है वो अरे भाई आपको यह बताया जा चुका है ग्लुकोस फ्रुक्टोस यूरिया नैफिलीन कैमफर प्रोटीन जिनको आप तोड़ने नहीं जानते वही नौन इलेक्ट्रोलाइट होता है और जिनको आपको तोड़ने तोड़ने आता कि कौन कौन वैदुद अब घट यहर कौन नहीं है तो एक सिंपल उपाय है मैं तुमसे पूछता हूं बेटा एक सील को तोड़ के बताओ तोड़ लेंगे ना कैसे तोड़ोगे एच प्लस सील मानस अब मैं आप से कहूंगा चलो ग्लुकोस को तोड़के ब होगा तभी इने टूट रहा है तो सीपल सी बात है जिस कंपाउंड को आपको तोड़ने आता है यहीं वैदुद अगट यह है यहीं इलेक्ट्रोलाइट है पर ग्लुकोस के फ्रुक्टोस शुगर सी ट्वेल्व एच ट्वांटीटू ओ एलेवन नेप्थलीन नेप्थली प्रोटीन यह कंफर आपको तो इनका सूतर भी नहीं पता अस्तुट रही नहीं पता तो अपिख ऑंट तोत लोंगे कहां से सूतर रही नहीं पता तो तो लिसक्त तो तो नहीं सकते मतलब वो टूटता नहीं होगा ऐसे को याद रख लो ठीक है तो जिस कमपॉंड को आपको डिसोसियेट करने आता है या आपको लगता कि वो टूट सकता है वही वैदुद अब घडिया होता है चले कहां नहीं को आगे बढ़ाते हैं तो अब अब समय आ चुका क्या करना है बेटा आपको अपने अडू संख्यक जो गुड होते हैं उसके साथ आपको आई मल्टीप्लाई करना है बस इतना ही आपको करना है आज के क्लास में हम क्या करने वाले है बेटा जब भी मेरे प्रस्ण में कोई इलेक्ट्रोलाइट आ जाए तो आई मल्टीप्ल यूरिया नैप्थलीन कैमफर प्रोटीन इनके केस में अडू संख्या गुड निकालते समय आई मल्टिप्लाइब नहीं करते हैं और अगर इस प्रश्ण में आते हैं इस प्रश्ण में बोला है बेटा कि चलिए पराश्रन दाब की गड़ना कीजिए अब पराश्रन दाब का सूत्र तो मुझे पता है बेटा विले का द्रवेमान आर टी एम वी और वी होता यह मुझे सूत्र मालूम है अब इस प्रश्ण में कौन सा यौगीख है के टूएस फोर जैसे ही मैंने के टूएस फोर को देखा मैं समझ गया यह वैदुद अभगटी है और क्योंकि यह वैदुद अभगटी है तो मुझे अब ऌफ्नुध अबस इतना बतादो आई कमान कितना होगा की तूएस फोर खेanti गलिये जलो अभटा यूमान किता होता बताएंगे D नहीं आंसर रेट आपका आंसर होगा तीन कैसे दो पोटेशियम बनेंगे और एक सलफेट यह मैं बता चुका हूं आपको पिछले क्लास में तो के टू एस फोर में आई का मान होता है तीन तो ध्यास सुनेगा सब कुछ मैंने यहाँ पर पूट अप कर दिया बस एक्स्ट्रा चौट इजbourज लिए फिर आगे बढ़ते हैं वेटा अगले प्रस्ण के तरफ चलते लिजिए अगला प्रश्ण आपके सामने आए ज़रा इस प्रस्ण पर ध्यान दीजिए इस मैं क्या लिखा है ॉक्ते इस वालें में क्या है इस यह भी पर आसरन दाफ से तो यहां प्रश्ण में CACL2 है CACL2 एक वैदुत अब घट यह है तो मैं समझ गया मुझे फिर से I multiply करना पड़ेगा चले अब क्या क्या दिया है तो इस प्रश्ण में इस प्रश्ण में परासरण दाप कमान दिया है और अच्छी बात है कि I command भी दे दिया है इसमें इसमें आयतन कमान भी दे दिया है बेटा और और ताप मान का value भी दे दिया है और पूछा है CA CL2 का कितना मातरा जल में घोले मातरा निकालना है मातरा निकालना है मैं आपको बता चुका हूँ जब भी मातरा निकालना होता है तो हम W भी निकालते हैं है ना हमें W की गढ़ना करनी है तो चलिए फिर सारे value पूट अप करें परास्रान दाप किता दिया है बेटा 0.75 आपको आपको WB कमान पता करना है आर तो आपको पता ही है 0.0821 ताप मान किता दिया है बेटा 27 डिग्री सेल्सियस उसे केल्विन में बदल लेंगे आगे आते हैं एंबी कमान एंबी कमान तो बेटा यहां पर सी एचल टू चलो जल्दी से फटाक से बुचछ देशी एल टू का एंबी कमान बताओ का एंबी कमान बताओ सी एसी एल टु केल्सियम 40 और क्लोरिन की तार होता है थर्टी फाइब पॉइंट फाइफ इसे आप गुड़ा करेंगे गुड़ा करेंगे दो के साथ चलो जल्धी बताओ मेरे को सी एसी एल टु का अडुभार कितना होगा हल कीजिए CACL2 का अड़ुभार कितना रहा बताएंगे मेरे को CACL2 का अड़ुभार calculate करके बताईए बैटा हाँ 111 111 होगा very good यह होगा बैटा 111 ग्राम correct हाँ 111 इसको लेके चलते हैं आम तर पर तो अब बताईए उसका द्रवमान 111 मैंने ले लिया आयतन दिया है क्या आयतन दिया है 2.5 लीटर और I command प्रश्णे में दिया है 2.47 बस अब इसको आपको क्या करना है बेटा सिर्फ हल करना है और हल करते ही आंसर आपके सामने आ जाएगा फिर एक बच्चा बोलेगा सर इसको हल क्यों नहीं कर रहे हैं भाल करेंगे प्रस्ण के तरफ चलते हैं अब अगला कोशन आपके सामने आ रहा बिटा ओके अब इस प्रस्ण को देखोए तो बड़ा भयानक सा और बड़ा सा प्रस्ण दिखाई दे रहा है अब सुने मेरी बात अब इस प्रस्ण को बताने से पहले अब आप लोगों को कुछ बेहद इंपोर्टेंट रिलेशन के बारे में पढ़ना पड़ेगा जो आपने कक्छा ग्यारवी में साम ये अवस्था नाम के चैप्टर में पढ़ा था तो मैं आपको कक्छा ग्यारवी में उपियोग होने वाले एक सूत्र को इस टॉपिक के साथ रिलेट करके बता रहा हूँ जरा गौर से देखेंगे बेटा अब जरा यहाँ पर गौर से देखेंगे मैं आपके सामने एक सूत्र जो है वो लाने वाला हूँ जरा ये जरा यहाँ पर आएंगे मैं अब आपको कुछ सूत्र बताने जारो अब जो numerical आपके सामने आ रहा बेटा वो बहुत important है और बहुत सारे बच्चे बहुत सारे बच्चे इस numerical को छोड़ देते हैं प्लीज गौर सुनेगा अभी जो मैं आपको numerical बताने वाला हूँ ये वाला जो numerical है ये जो numerical है ये अकसर एक्जाम में आता है बेटा पांच नमबर में गौर से सुनेगा ये प्रश्ण पांच नमबर में आता है ये बहुत बड़ा कोशन है पांच नमबर में ये इसले आता है क्योंकि इसमें कैलकुलेशन बहुत हैवी है आपको धेर सारा केलकुलेशन करना पड़ेगा तो आपको इस टैप के कोशस कैसे बनाते हैं जरा समझना पड़ेगा गौर सुनना ये जो बड़े परश्ण होते हैं बेटा इसके बारे में आपको एक जानकारी दे दूँ जो बड़े प्रस्ण होते हैं इनके बारे में आपको एक जानकारी देदू कि जब भी एक्जाम में जब भी एक्जाम में निमेरिकल आता है जब भी एक्जाम में बोर्ड एक्जाम की बात कर रहा हूं जब भी exam में numerical आता है और छोटे number में आता है जैसी कि 3 number में तो अगर 3 number में जो पुष्टकर आता है वो आपके पुस्तक का हो सकता है या आपके पुस्तक में दिये हुए प्रश्ण के जैसा ही एक दूसरा प्रश्ण हो सकता है फिर रिपिट करता हूँ अगर तीन नंबर का कोशन आया निमेरिकल में तो वो प्रशन सीधे आपके पुस्तक में से भी हो सकता है और पुस्तक में से ना हो ऐसा भी हो सकता है तो तीन नंबर के जो प्रशन होते हैं वो थोड़े आसान होते हैं उसको बच्चा बना सकता है ल राषिक एक्जाम में यानि एनल घ्ञाम में जब धी बड़े बड़े कोुष्अ को टारी करोगे तो अफ एक्स्ट्रा कोुष्ण मत करना जितने आपके में पुस्तक में दीए वे प्रस्ण ढूरबार बार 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 प्रक्टिस करना क्योंकि जब भी बड़े कोश्चन आते हैं पांच नमबर वाले तो वो ने कोशच्न नहीं are सीधी आपके पुस्टक के कोश्चन होते हैं आपके exercise में से या index में से यह जो प्रश्ण है यह आपके समय लगेगा तो प्रैक्टिस करकर के समय लएगा मतलग मैं गुड़ा भाग करने की बात कर रहा हूं केल्कुलेशन की बात कर रहा हूं तो तो आपको ही करना है हाँ प्रश्ण कैसे बनता है वह मैं आपको सीखाऊंगा तो चलो इस बड़े से प्रश्ण में बहुत सारे नंद्रो के बारे में पढ़ना है तो वेसा आपको नंम रिलेशन बता रहा हूं रिलेशन से बीट्विन लिग्री यादी को हम डिगरी को अलफा से दर साते हैं डिगरी को अलफा से दर साते हैं और वेंट आफ फेक्टर को आई से दर साते हैं और अलफा यारी कि डिगरी निकाने के दो सूत्र हैं पहला इसके दो सूत्र हैं पहला आई इक्वल टू वन प्लस अलफा और दूसरा I equal to 1 minus alpha plus alpha by 2 आपने ये जो सूत्र है इसको ionic equilibrium chapter में यानि के सामय आवस्था chapter में देखा है अब सुनो ये जो दो सूत्र आप देख पा रहे हैं इस सूत्र में मैंने alpha को I के साथ संबंद में लाया है relation में लाया है अब इसका उपयोग कैसे करना है और आखिर degree का मतलब क्या होता है सुन लो degree का मतलब क्या होता है सुन लो कोई भी वैदुत अब घटी है गोर सुनना कोई भी वैदुत अब घटी है जब किसी विलायक में जाता है किसी विलायक में जाता है तो तूड जाता है या फिर जूड जाता है जब भी कोई वैदुत अब घटे किसी विलायक में जाता है तो या तो तूट जाता है या फिर जुड जाता है लेकिन बेटा ये जरूरी नहीं होता कि आपने जितना विले लिया है वो सारा का सारा तूट गया होगा या जुड गया होगा यह जरूरी नहीं होता आपने सामी अवस्था चेटर में पढ़ा होगा जो इलेक्टरलाइट होते हैं वो किसी विलायक में जाते हैं टूड जाते हैं पर जरूरी नहीं है कि वो 100% टूड जाएं अधिकांस केसेस में ऐसा होता है अधिकांस cases में ऐसा होता है कि कोई भी वैदुद अभघट के किसी विलायक में जाते ही पूर रूप से तूड़ जाते हैं पर ऐसा हमेशा नहीं होता तो बैटाय जो अलफा होता है अलफा डिगरी इसका मतलब होता है वियोजन की मात्रा याने कि आपने जो वैदुद अभघट ये लिया है वो विलायक में जाते ही कितने परसेंट में तूटा अरे भाई आपने धेर सारा विले ले लिया पर पानी में गया तो कितना तूटा 90 90% तूटा 80% तूटा 99% तूटा तो कोई भी वैदुत अब घटिये विलायक में जाते हैं कितने परसेंट में टूटेगा या कितने परसेंट में जुड़ेगा उसी को अलफा यानि कि डिगरी कहते हैं तो दो सूत्र है एक उपर एक नीचे तो बेटा जब हम वियोजन के बा अगर तूट रहा है तो आई और अलफा की बीच में यह सूत्र का प्रयोग करना है और अगर आपका वैदुत अब घटिये विलायक में जाते ही जूड़ रहा है तो यह वाला सूत्र यूज करेंगे एसोसियेशन यानि आपका वैदुत अब घटिये अगर जुड़ेगा तो यह वाला सूत्र आपको प्रयोग करना है तो यह जो दो मैंने सम्बंद बताएं बिटा यह किसके बीच के सम्बेंद है आई और आलफा की बीच आलफा क्या होता है अलफा मत्तब वीयोजन की मातरा यानि कि प्रतिसत संगशौठन या प्रतिसत वियोजन तो जब कोई योगी कितने percent में टूटेगा जब आप से फुछेगा गोई भी योगी कितने percent में टूटेगा समझदना आपको alpha निकालना है है ठीक है इक यह relation आपको याद रखना है और दूसरा यह relation पुर चाहल ने बेटा रिलेशन बिट्विन डिगरी एंड इंड आयोनाइज़ेशन कॉस्टेंट अब यह देखो एक और रिलेशन आपके सामने आ गया डिगरी एंड आयोनाइशन कॉस्टेंट कंप्रा और अचन कंच्ट को हम के एसे दर साथ ये भी आपने ये भी आपने आयनिक सामिय चैप्टर में पढ़ा है तो बैटा इसको बोलते हैं वियोजन इस्थरांग यानिक आयोनाशन कॉंस्टेंट और अल्फा और आयोनाशन कॉंस्टेंट इसका एक रिलेशन है के इस इकल टू अबाफ कीजिए अल् सांधरता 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 को वियोजन के मातरा के साथ संबंद में लाया है और साथी साथ इसमें आप जो वियोजन इस थरांके उसको भी लिये हुआ और अगर आप अगर आप इस सूत्र में के को अलग करोगे के को अलग करो इसको ऐसे लिए वन मैनस अलफा मैं उम्मीद करता हूं यह सारे फॉर्मूला जो क्लास 11 में पढ़े गए हैं यह आपको याद होगा और याद नहीं भी होगा तो ज्यादा फरक नहीं पढ़ेगा कि अगर कोई मुझसे पूछता है कि अलफा और कए कि पीच क्या संबंध होता है तो आप कहना ये संबंध को निमरिकल के लिए याद रखना है कि बता रहा हूँ इसका थियोरी में कुशन नहीं आएगा दो मेरिकल में प्रोग होगा तो नीमरिकल बनाने के लिए आपको य screenshot ले लो ओके अब चलो बटा अब मैं आपको बताता हूं कि इन सब का प्रेयो कैसे करना है देखने से बहुत होच पोच लग रहा होगा देखने से महुत complicated लग रहा है बहुत फैला फैला सा बिखरा हुआ लग रहा है एकदम simple करता हूं सुनो एकजाम में कैसे प्रश्ण आए कि आ खाट हौन्हा का मांद Dir रहे हैं सब चीज का मान ते रहे काल अपको प्रॉस्ट में आपको ? का मान दिखालना को कर Гavor से उनना एक्राइम कॉश्चन आएगा कि य। है प्रचन में कॉश्चन आएगा डेल्टी भी दिया है और के का मान निकालना है तो कैसे करोगे आपको सब कुछ दिया रहेगा यहां से आई निकाल लेना आई के मान को यहां रख देना तो अलफा निकल जाएगा अलफा के मान को यहां रखोगे तो के निकल जाएगा बस इतरे ही करना है फिर इपिट करता तो यह बता चुका हूँ मैं आप लोग को पहले भी याद दिलाओं बेटा इसको बोलते हैं C बेटा इसको बोलते हैं C ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ तो कि पूछे करना C कहा से लाओगे तो ये इस हिस्से को C बोलते हैं कि यानि कि सांधरता इस हिस्से को सी बोलते हैं इस हिस्से को सी बोलते हैं करेक्ट हाजी तो मैंने क्या बोला एक्जाम में आपको सब कुछ दिया रहेगा पहले यहां से आई निकाल लेना आई के मान को यहां रखना यहां से अलफा निकल जाएगा अलफा के मान को यहां प्रयोग करोगे तो प्रस्ण में लिखा हुआ आएगा कि आपका जो योगिक है वो वियोजन कर रहा है कि संगुधन कर रहा है अगर आपके प्रस्ण में लिखा हुआ आएगा कि आपका योगिक टूट रहा है तो यह वाला सूत्र का प्रयोग करेंगे और अगर आपका के मान को यहां रख दिना तो के निकल जाएगा अब यहीं उल्टा आता है अब यहीं उल्टा आता है उल्टा मतलब आपको आपको के कमान दिया रहेगा अब यह उल्टा आएगा के कमान दिया रहेगा और बोलेकर डेल्टी भी निकालो डेल्टी भी निकालो तो कैसे करोगे के कमान दिया रहेगा उससे अलफा निकाल लेना अलफा के मान को यहां रखना तो आई निकल जाएगा आई के मान को यहां रखोगे तो डेल्टी भी निकल जाएगा बस यही करना है आपको मैं फिर से रिपीट करता है अगर आपको अगर आपको के कमान दिया है और पाई कमा मान दिया है तो यहं से अलफा निकाल लेनल अ कि Lob park मान को यहां रखना तो आई निकल जाएगा उसी आइके मान को यहां रखोगे तो पाई निकल जाएगा वही करना है यह सब भी तो これ यह दिया है और यह से ज्यादा फरक नहीं पड़ेगा आपको कैलिकूलेशन भली टफ है पर कोशन बनना भी तो चाहिए बेटा और परिक्षा में परिक्षा में प्रशन आता है मैं क्लियर कर दूँ इन प्रश्णों को अधिकास बच्चे छोड़ देते हैं इन प्रश्णों को अधिकास 90% प्रशन ऐसे होते हैं जो सब बच्चे बनाते हैं और 10% 20% प्रशन ऐसे होते हैं जो हरकुई नहींells करेंगे ओर जो Seek प्रस्टन आपके सामने आ रहा है वो ये वाला है अब गौर सुना बेटा इस प्रस्टन में इस प्रस्टन में क्या निकालने बोला थोड़ा चोटा कर देता हुआ अब इस प्रस्ट में क्या बोला है इस प्रस्ट में बोला है कि चलो ग्यात करो क्या ग्यात करो हिमांक में अवनमन ग्यात करना है आपको हिमांक में अवनमन ग्यात करना है किसका किसका इस बड़े से कंपाउंड का इस बड़े से कंपाउंड का हिमांक में अवनमन ग्यात करन कुंगि यह फैसा है कि यहां पर यहां पर यहां पर जो एम हैं इसी को लिखते हैं और जल्दी होता है C क्या होता है WB into 1000 upon MB into WA यह C है बेटा तो चलो अब आपको क्या गरना करना है तो प्रस्ट में बोला है कि डेल TF कमान ग्याद करो अच्छा जी KF कमान KF कमान दिया है क्या? हाँ ए दिया है KF कमान दिया है किता दिया है बेटा 1.88 पर आपके पास C का मान नहीं है और I का मान नहीं है आपको डेल TF की गरना करनी है पर C नहीं है I नहीं है तो सबसे पहले C निकाल रते है WB कितना है इस प्रष्ट में 10 गराम गराम विलायक का द्रमान किता दिया है 250 गराम है जी और इसका अडुभार, बहुत अच्छी बात है, इतने बड़े compound का अडुभार दिया है, शुक्र है, कि तद यह है बेटा, 122.5, बस इसको हल करना है, अब इसको हल करना है, तो समय बचाने के लिए, मैं answer देखके आपको बतायता हूं, बेटा इसको हल करोगे न, तो इसको हल करने से आपका answer आएगा, 0.0326, समय बचाने के लिए, अभी मैं आपको direct इसका answer बता देता हूं, लिए C निकल गया, C निकल गया, मैंने कहा, C निकल गया, C कमान किता है, बेटा, 0.0326, 0.0326, अब बस क्या बचा, I कमान, बस I कमान बचा, अब I कहां से लाओंगा, अब I कहा से लाओंगा, तो बेटा, इस प्रस्न में, इस प्रस्न में, के ए कमान दिया है, के ए कमान दिया है, तो बेटा, जल्दी बताओ, के ए कमान दिया है, तो अलफा निकाल लूँगा, उससे मैं, कैसे निकाल लूँगा, के ए बाई C, जल्दी बताइए, के कमान किता दिया है, के कमान दिया है 1.4 into 10 to the power minus 3 और C, C तो आपने अभी अभी निकाला है C का value किता है बेटा 0.0326 अब आपको इसका root करना है हाला कि यह असान नहीं होगा यह बहुत मुश्किल से होता है यह जो root है यह बहुत मुश्किल से होता है पर क्या करें गुड़ा, भाग करना root करना, LCM निकालना यह तो आपका काम है यह आपको ही करना है तो अभी के लिए बस मैं बता रहूं कि process कैसे होगा तो अब क्योंकि के कमान दिया था तो के कमान से alpha निकालूँगा समय बचाने के लिए अभी मैं आपको डायेट आंसर बताये तो ठीक है इसको हल करोगा ने बटा तो हल करने से इसका अंसर आएगा 0.065 alpha तो alpha मिल गया अब alpha मिल गया तो अब मैं i निकाल सकता हूँ तो बटा इस formula में इस formula में i का कौन सा formula अपलाई करूँगा यह देखो यह वाला बताया थन मैंने i के दो सूत्र है अगर प्रस्ण में लिखा है योगिक जुड़ेगा तब यह वाला सूत्र प्रयोग करेंगे और योगिक तूटेगा तो यह वाला सूत्र के प्रयोग करेंगे और इस प्रस्ण में कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि योगिक तूटेगा कि जुडेगा पर मैंने कहा वो तूटेगा बताओ कैसे पता चला कैसे पता चला जल याद है न जल में डालते ही हर चीज तूट जाता है तो तूटेगा और जब भी कोई योगिक तूडता है तो हम ये वाला सूत्र का प्रयोग करते हैं अब जल्दी बता बेटा अलफा कमान कितना निकाला है अपने 0.065 बस इसे हल कीजिए हल करते क्या जाएगा ये 1.065 लीजिए आई कमान निकल चुका है अब इसी आई के मान को यहां रखेंगे तो डेल टीएफ निकल जाएगा डेल टीएफ निकल जाएगा तो बेटा कैलकुलेशन बहुत कठीन है पर निमेरिकल बनाने के दो स्टेप होते हैं कि एक परस्ट अगर्ना करना तो आपका लोगे मुद्द यह था कि परस्ट समझ में आ रहा है कि नहीं तो बेटा परस्ट कैसे बनता यह में आको सिखा दिया calculation तो आपके हाथ में चलिए इस बड़े-बड़े कोशन को कैसे बनाते हैं यह तरीका मैंने आपको बता दिया प्लीज इसका screenshot लेंगे चलो एक प्रस्ण आपको और दिखाता हूं इसी topic से related एक प्रस्ण चलिए हम और देख लेते हैं बेटा यह सब बड़े-बड़े तो 5 नमबर में अता थोड़ा दियान रखेंगे ठीक है अब अगले प्रस्ण के तरफ चलते हैं यह थोड़ा बड़ा कोशन इस बार इस बार इस प्रस्ण में बेटा क्या बोला है यह बिल्कु अचु छार कैसे आगया एक मिनट ना यह अलग प्रस्ण है पर यह बिल्कु वैसा ही है जैसे इसके पहले वाला करवाया हूं तो इसके स्क्रींशॉट लीजिए आप मुझे पता आप यह बना लेंगे यह बना लेंगे चलिए ट्राइ किजिए ठीक है चलो एक बार मैं भी हेल्प कर दीता हूं चलो स्टार्ट करते बिटा इसमें कौन सा सुत्र लगेग तो डल टी एफ के एफ डब्लू बी एक काम करते हैं एक बर भी रखले ज्चाल के रखले ज्यादा अच्छा पहले सी रखले डब्लू बी इन्टू ठाउजन एंवी और डग्लू ए चलो सारे मान रखें यहाँ पर क्या होगा बेटा डब्लू बी कितना है जी नैंटीन पॉइंड फाइफ इन टू थाउजन विलाया कद्रविमान किता दिया है 500 ग्राम वेरी गूड अब जल्दी बताओ ये जो बड़ा सा कंपाउंड दिया है शुकर है उसका अडूभार दिया हुआ है 78 बस इसको हल कर ले ना हल करते ही सी कमान निकल जाएगा चलो ठी 15 को मैं बाल दो हो 25 घाल्सेल थारल डेया और से और उसके बाद आप यहां से आई निकाल लेना आप यहां से आई निकाल ले ना तो गवर सुनिये मैं पहले निकाल लूँगा फिर इस सूत्र से इस सूत्र से आई निकाल गया अब आई निकल गया अब बेटा मुझे अलफा निकालना है तो सूत्र क्या है मेरे पास वन प्लस अलफा तो बस फिर क्या है इस आई के मान को इस आई के मान को यहां रखोगे तो अलफा निकल जाएगा बेटा अब जैसी अलफा निक बोला है ाई कमान निकालना है तो यहां निकालना है पस यहां पर आप यहां पड़ा इनलफन लगे यहां पर उसीहलफा के मान को यहां रख देना सी तो आप ही निकाल चुके हो बस इसको हल करते ही आपका के का मान भी निकल जाएगा तो लीजिए इस प्रश्ण में क्या बोला था इस प्रश्ण में आई निकालना और के निकालना है तो पहले मैंने सी निकाला क्योंकि उसक्ता पड़ेगी फिर उसके बाद मैंने इस सूत्र में सी के म को रखते मुझे मील जायका तो इस पर है निकल जाएगा फिर मैंने आई से अलफा निकाला रखोंगा उसी अलफा को यहां रखोंगा तक कि अखमान भी निकल जाएंगा प्लिज इसका स्क्रियन स्क्रिण केंगे कैlles के डिकुलेशन डिकै ćव कर रहा हूं के याद रहें में अपलबिटीव इकजाम में इसे प्रस्थनों को पाता तो फिर वो पिछार जाता है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा समय निक अब गर्मी चुटी चल रही ना तो गर्मी के चुट्टियों में ऐसे प्रश्णों को बार-बार गुड़ा भाग करके देखिए एक बार पहले जो होता ना कैलकुलेटर आप एक बार कैलकुलेटर से कर लेना फिर उसको फिर हाज से प्रैक्टिस करना बार-बार प्रैक्टिस करना एक समय ऐसा आएगा कि तीन चारह मेने में यह बड़े-बड़े जो कैलकुलेशन होते हैं इसमें आप अपना पकड़ बना चुकी होगे पर यह तो करना ही पड़ेगा इसा को दूसरा उप सांधरता है फिर रिपिट करता हूं किसी भी विल्यह में मिलए गये विले की जो मातरा होगी उसको अम सांधरता बोलते हैं और आपको यह पता होगा जब विले की मातर कम होगी थाम कहते हैं और अगर किसी ilean में by leaf की मात्रा जादा हो जाए तो हम कहते हैं उस willing की सांधरता बहुत जादा है एक दोν simple example के लिए यहां देखो मैंने कुछ ग्लास लिया हुए बैटा इस ग्लास में मैंने wayας के तरफार पर कुछ रंगीन पधार्त ले लिया है whylai के नाम पर मैंने कुछ रंगीन पदार से लिया है आप देख सकते हैं ये जो विल्यन है ये बिल्कुल भी रंगीन दिखाई नहीं दे रही है इसका मतलब है कि जरूर इसमें जो विले की मात्रा है वो बहुत कम है इस वाले में विले की जो मात्रा है वो बहुत कम है ये वाला आपको ज्यादा रंग और आप समझी सकते हैं बेटा कि इस विल्यन में धेर सारा विले मिलाया गया है जिसके कारण यह ज्यादा रंगिन दिखाई दे रही है तो सिंपल भाशा में यह कहा जाए कि पहले वाले में पहले वाले में विले की मातर कम है मतब इस वाले का सांधरता मैंने कहा इस वाले का सांधरता क्या है पेटा कम है कम है और इस वाले में आप कह सकते हैं कि जो सांधरता है जो सांधरता है वो बहुत ज्यादा है या इसको अगर इंग्लीस में प्रॉनाउस करूं तुम्हें कहुझा इस वाले का कउंसेंट्रेशन बहुत हाइए माफ कीजे बहुत लो है इस विल्यन का कॉंसेंट्रेशन बहुत लो है और सिंपल भाशा में किस तरीके से हम सांधरता को यानि कॉंसेंट्रेशन को परिभाशित कर सकते हैं जवाब है कि किसी भी विल्यन में मिलाए गए विले की जो मातरा होती है वो सांधरता कहलाती है जितना कम विले मिलाओगे हम कहेंगे विल्यन की सांधरता उतनी कम है और जितना जादा विले मिलाओगे जितना जादा विले मिलाओगे आप काओगे सांधरता का मान उतना ही ज़ादा है अब सांधरता को कितने तरीकों से व्यक्ट करते हैं आज क्लास में जो कुछ आपको बताया जाएगा ये कुछ नएया नहीं है आपने कच्छा 11 वी में भी सांधरता के बारे में पढ़ा है तो इसको समझ्य में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी बेटा तो सांधरता को यानि concentration को कितने तरीकों से व्यक्ष कर सकते हैं मैंने कहा सांधरता कितने तरीकों से व्यक्ष कर सकते हैं तो आपकहते हैं बेटा उसे molarta, molarta, nullarta, normaltra प्रभाज मोल प्रभाज याने की इसको आप कुछ इस तरह से बोर सकते हैं बेटा मोलारेटी मोलालेटी नौर्मैलिटी और मोल फ्रेक्ष्ण और मोल फ्रेक्ष्ण तो अब मैं आप लोगों को यह सारी चीजे जो है एक एक करके explain करूँगा हाला कि आपने यह सब पहले पढ़ा हुआ है नया कुछ भी नहीं है पर क्योंकि सीले बस का हिस्सा है तो चलो एक बार हम लोग देख लेते हैं तो बैटा अब यह सब क्या है जब आप अपना पुस्ता खोलेंगे बुक खोलेंगे तो आप पाएंगे बुक खोलते ही शुरू में आपको यही सब मिलेगा यही सब मिलेगा पर मैंने शुरू में ना बता के अभी आखरी मता रहा हूं क्योंकि अभी आप बताओ आपने पूरा चैप्टर पढ़ लिया इसको मैंने शुरुआत में नहीं बताय तो कहीं पर भी हमको परिशानी नहीं आई तो इसका ये मतलब है कि अगर शुरू में ही मैं ये सब आपको बता देता तो आप हो सकता है थोड़े बोर हो जाते या आपको ऐसा लगता कि वही सब तो चल रहा है जो हम पहले पढ़े हैं तो इस चैप्टर में जितनी नहीं बात एसा कुछ भी नहीं है कि करम तोड़ा है मुझे सांधरता यहां बताना चाहिए मैं यहां बता रहा हूं पर यह एक ऐसा टॉपिक है जो कि पहले ही 11 वी में पढ़ा जा चुका है इसलिए मैं इसको आखरी मता रहा हूं बाकि सारे जो इंपोर्टेंट टॉपिक है यह तो आपने इस चेप्टर में पढ़ी लिया है तो चलिए एक छोटा सा हिस्सा जो की रह गया है उसे पूरा करते हैं शुरुआत करेंगे इनकी परिभाशा से मुलार्टी नॉर्मेल्टी और नॉर्मेल्टी इसको बोलते हैं बेटा मुलार्टी इसे कहा जाता है मुलार्टी और यह है बेटा नॉर्मेल्टी आप ध्यान देखो ध्यान से देखो यह सारे शब्द एक जैसे हैं यह सारे सब्द एक जैसे हैं मुलार्टी मुलार्टी नॉर्मेल्टी मुलर्ता मुलल्ता नॉर्मल्ता यह सारे सब्द एक जैसे अब परिशानी क्या है? कई बच्चे इसके निमेरिकल नहीं बना पाते, वो थोड़े कन्फीूज रहते हैं, लेकिन जाद तर बच्चे इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं, कोई बहुत कठीन टॉपिक नहीं है, मुझे मालूम है, बहुत सारे बच्चे बहुत आसानी से इस ट जलना पड़ेगा तो ये टॉपिक अधिकांस लोगों से बनतों जाता है पर जिन लोगों से यह टॉपिक नहीं बनता उसका एक बहुत बड़ा कारान है यह सारी चीजें एक जैसी लगती ही हैं तो इनको देखो ना हम ना सिर्फ इनको अलग इनको एक जैसे नाम से बुला रहे हैं ना सिर्फ इनको एक जैसा लिखते हैं एक जैसा बोलते चीजों को एक साथ लिख दो एक साथ लिख दो, एक साथ अपने सामने रखो, और सामने रखे यह चेक करो, कि उन सब में क्या डिफ्रेंस है? क्या अंतर है? एक बार अगर आप उन सब का डिफ्रेंस समझ गए तो आपको फिर बहुत आसानी से उन सारे टॉपिक को आप कवर कर सकते हैं तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं इनकी परिभाशा यह आपने पहले भी पढ़ा हुआ कि अच्छा 11 वी में मैंने आपके सामने डिस्प्ले किया है इसके स्क्रिंशॉट लीजिए पहले फिर एक एक करके मैं सारी परिभाशा को समझाता हूं बेटा मैं कि स्क्रिंशॉट लेंगे इसका है ओके तो अब अगर यहीं पर अगर मैं एक्स्प्लेन करने कोशिस करूं तो आपको किस तारह की चीजे दिखाई देंगी बेटा यह देखो क्या लिखी वी यहां पर यहां लिखी हुई है कि किसी विल्लियन में म मोलो की संख्या है इस असूना मैं आपको एजी करकर बता रहा हूं एक लींटर विल्लियन में विले मोलो की संख्या मुडर्था कहलाता है अब आते हैं अब आते हैं यहां प्र से क्या लिखा यहां है Pacific irritant यहां भी लिखा मोलो की संख्या मतब यहां पर भी हम विले के मोलो की संख्या को ही ग्यात करेंगे पर कहां ग्यात करेंगे इस बर हम ग्यात करेंगे एक किलो ग्राम एक किलो ग्राम विलायक में ध्यान देना यहां पर लिखा हुआ है विलियन तो विलियन का एक लिटर और य याने की विलायक का 1 kg जबकि दोनों में हम एक ही चीज ग्याद कर रहे हैं यहां भी आप क्या ग्याद कर रहे हो विले की मोलो की संख्या पर यहां पर कहां ग्याद कर रहे हो आपने बोला जब विल्यन का एक लिटर हम लेते हैं तो विल्यन के एक लिटर में विले की मोलो की संख्या मोलारिटी कहलाईगी और विलायक के एक किलो गराम में विले की मोलो की संख्या मोलारिटी कहलाती है आप देख सकते हैं, दोनों में हम एक ही चीज ग्याद कर रहे हैं, इसमें भी आप मोलो की संख्या ग्याद करोगे, यहां भी आप मोलो की संख्या ग्याद करोगे, पर कहां ग्याद करोगे, यहां पर आप विल्यन के एक लिटर के अंदर ग्याद करोगे मोलो की संख्या, और और विल्यन का एक लिटर लेते हैं, आप देख सकते हैं, यह पहला और आखरी अब थोड़ा से मिल रहा है, पहले वाले में भी आपने विल्यन का एक लिटर लिया, यहाँ पर भी आप विल्यन का एक लिटर ले रहे पर फरक्या है, यहाँ पर आपने मोलो की संख्या ग्याद की और यहां पर आप तुल्यांकों की संख्या ग्याद करोगे यहां पर आप तुल्यांकों की संख्या ग्याद करोगे तो अब आखिर मोल क्या होता है यह मैं आपको बताऊंगा मोल क्या होता है यह मैं आपको बताऊंगा और आगे चल कि यह भी बताऊंगा कि तुल्यांक मत समझाऊंगे बेटा एक बर और स्क्रीन्शोट लीजिए गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग सब को गुड मॉर्निंगे बेटा तो अब इन तीनों परिभाशा को एक बार मैं आपके सामने तुल्ला करते हुए रखता हूं और बताता हूं कि यह क्या है ठीक है गौर से सु पानी ले लिया और इसके अंदर मैंने विले डाल दिया यहां पर मैंने पानी ले लिया इसके अंदर भी विले डाल दिया यहां भी मैंने पानी ले लिया और इसके अंदर भी मैंने विले डाल दिया अब क्या करने वाला हूं यहां पर मैंने क्या लिया है यहां लिया है ब और यहां पणलूंगा मैं एक कीलोगराम विलायक विलायक हारा कि मैं विले डाल चुका हूँ पर मैं हाँ विलायक के तुलना में चीजों की गर describes करूंगा उपर में उपर में अब मैं क्या क्या गरना करने वाला हूं सुने बटा मैं यह गरना करने वाला हूं कि इस विल्यन में विले की मोलो की संख्या कितनी होगी विले की मोलो की संख्या संख्या कितनी होगी विले की मोलो की संख्या कितनी है तो गौर सुनना जब भी आप जब भी आप जब भी आप एक लिटर विलियन में विले की मोलो की संख्या ग्याद करते हो मैं आपको परिभाशा याद कैसे करते हो सिखा रहो बैटा की मोलो की संख्या कितनी पाई जाएगी इसी को बोलते बटा मोलरता फिर से रिपीट करता हूं एक लीटर विल्लियन में विले की मोलो की संख्या कितनी पाई जाएगी उसी को बोलते बटा मोलरता उसके बार दूसरे वाले केस में आते हैं किस बार मैंने एक केजी विलायक ल करउंगा क्या ग्यात करूंगा मैं इसके अंदर विले की मोलो की संख्यां ६हीं अप सुना बैटा को आपसे पूछे का मोललता क्या होता है तो तुम कहोगे तुम कहोगे एक किलोग्राम विलायक में एक किलोग्राम विलायक में फिर से विले की मोलो की संख्या कितनी होगी वो मुललता कहलाएगा यह बैटा यह मोलारेटी है और यह मोलालेटी है तो गौर सुनना परिभाशा कैसे याद करते हैं यहाँ पर तुम कहना एक लिटर विलियन में विले की मोलो की संख्या कितनी होगी उसको बहते हैं मोलर्ता। यहां आप कहोगे, एक किलोग्राम विलायक में, विले की, मोलों की संख्या कितनी होगी, उस सो क्या बहुलेंगे बटाप, मोलर्ता। और अब इसमें आते हैं, इसमें, इस बार फिर से मैंने आप देख सकते हैं, मैंने एक लिटर विलियन लिया है जैसे यहाँ पर मैंने एक लिटर विलियन लिया था देख रहे हैं यहाँ भी मैंने एक लिटर विलियन लिया था और वहाँ भी एक लिटर विलियन ले रहा हूँ पर इस बार मैं क्या ग्यात करूँगा अब जब यहां भी एक लिटर विलियन है यहां भी एक लिटर विलियन है और यहां मैंने मोलो की संख्या ग्यात की तो वहां तो मोलो की संख्या ग्यात नहीं करूंगा वरना सेम ही हो जाएगा यह तो अब क्या ग्यात करूंगा तो देखना यहां पर मैं क्या ग्यात करने वा को की संखिया अब ये तुलियांक क्या होता है बताऊंगा हाला कि आप जानते होंगे फिर भी चलो बताऊंगा तो बेटा जब भी आप जब भी आप एक लिटर विलियन में तुलियांको की संख्या ग्याद करते हो तो आप कहेंगे कि आप नौर्मलता ग्याद कर रहे हो क्या अब एक सी बात है, confusion तो थोड़ा सा होगा, अब उस confusion से बचने के एक ही तरीका है, तुलना करके पढ़ो, तुलना करके पढ़ोगे, formula भी आसानी से याद हो जाएगा, और परिभाशा भी, तो बेटा सबसे पहले में आपको ये सिखा रहा हूँ कि परिभाशा कैसे याद करत एक किलोग्राम विलायक में, एक किलोग्राम विलायक में, मोलों की संख्या मुललता कहलाएगा, और फिर से एक लिटर विल्यन में तुल्यांकों की संख्या नौरमलता कहलाता है, तो लीजिए मैंने परिभाशा में क्या फर्क है, मैंने बता दिया, इसमें मोल ग्याद किय इसमें मोल ग्यात किया पर यहां विलियन का आयतन था यहां विलायक का दरवेमान था इसमें आपने मोल ग्यात किया इसमें आपने तुल्यांग ग्यात किया जबकि इसमें भी एक लिटर विलियन था इसमें भी एक लिटर विलियन है तो इस प्रकार से आप इस परिभाशा को बेहत आसानी से याद कर सकते हैं चलिए परिभाशा तो मैंने बता दिया अब चलो मैं आपको सूत्र बताता हूं कि कैसे इनको ग्यात करते हैं numerical के लिए पहले इसका screenshot ले लिजे बेटा फिर आगे बढ़ते हैं और इसके बाद वाले class में हम इस chapter के एम से क्यूस करेंगे बेटा multiple choice हाला कि इस chapter में हमने धेर सारे numerical बनाए हैं मैंने हर एक topic का आपको numerical करवाया है पर यह आज लगबग देखते हैं कितना कोशन हो पाता है अगर आज कोशन बज गया तो अगले class में बचे हुए कोशन भी कर लेंगे और multiple choice कोशन भी हम लोग बना formula है उसके बारे में बात करते हैं बेटा तो चलिए फिर मैं आपके सामने एक-एक करके चीजों को रखता हूं गौश समझेगा सबसे पहले बात करते हैं बेटा molarity की याने की molarta की molarta की तो तुमने बोला molarta को हम M से दर्स आते हैं और molarta क्या होता है बेटा molarta होता मोलो की संख्या विले की एक मिनट विले की मोलो की संख्या किसमें उपस्थी था एक लिटर विलियन में किसमें उपस्थी था बेटा एक लीटर विल्यान में तुमने कहा एक लीटर विल्यों में विले की मौलों की संख्या मौल dartë कहलाएगी वहीं पर तुल्ला कर रहा हूँ मैं तुल्ला कर रहा हूँ तो सात आप करते हैं मौल इसको मुललता होता है इसमें भी हम विले की मोलो की संख्याही ग्याद करेंगे पर इसमें कहां ग्याद करेंगे एक किलो ग्राम भी लायक में इसे ग्याद करेंगी बेटा एक किलो ग्राम भी लायक में अच्छा जी इसी सुतर को और आगे बढ़ाता हूँ मैं अब बेटा ऊपर जो לिखा है वो तो एजिटी ज रहेगा लेकिन नीचे आपने क्या लिया है पीछ्स आता निचे में लिखा है एक लिटर विल्यन याने विल्ययन का आपने आयतन लिए है लिटर मतलब आयतन होता है तो नीचे में ओन्री आप फिर से उपर सेम चीज लिखा हुआ है विले की मोलो की संख्या पर नीचे में क्या लिखे हो बैटा नीचे में लिखो एक केजी विलायक विलायक का आपने दरव्यमान लिया है तो नीचे में आपने विलायक का दरव्यमान लिया है तो नीचे में आप लिएंगे बैटा विलायक का दरव्यमान वह भी किसमें किल तो कुछ दिरकली समझ लो कि यह आपका सूत्र है यही आपका सूत्र है मोलर्ता का पर इसको अब और आगे बढ़ाते हैं यह बताओ इसमें लिखा है बेटा मोलो की संख्या इसमें भी लिखा है मोलो की संख्या आपको पता मोलो की संख्या कैसे ग्याद करते हैं मोलो की संख या आडिविक द्रवेमान आपको पता होना चाहिए कि कोई आप से पूछे गा कि मौल कैसे ज्याद करते हैं मौल कैसे ज्याद करते हैं तो मौल ज्याद करने और उपर में विले का ट्रवेमान मैंने क्या बोला मैं मोल ग्यात कर रहा हूँ किसका मोल ग्यात कर रहा हूँ विले का और मोल ग्यात करने की तरीका है द्रवेमान बटे अडु द्रवेमान तो यहाँ पर क्या लिखूंगा विले के मोल की स्थान पर विले का द्रवेमान बटे विले का अडु भार लिखूंग तो आपका जो उपर का सूत्र है वह कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा यह देखिए मैं यहाप पर क्या कर रहा हूँ तो विले के मोलों की संख्या की स्थान पे मैं क्या लिखने जा रहा हूँ विले का द्रव्यमान बटे, नीचे, बटे, क्या लिखूँँगा बटा, विले का अडूभार या आण्डविक दरवेमार, बाकी, आगे सब कुछ वैसा ही रहेगा, नीचे क्या लिख्या हो यहाँ पर, विलियन का आयतन, वे लिखा रहेगा अभी भी, विलियन का आयतन, किसमे लीटर के रूप म अब उस तरफ चलते हैं, अब उस तरफ का सूतर भी से, वैसी हो जाएगा बेटा, कैसे, उपर में विले का मोल लिखा है, तो यहाँ भी विले का मोल था, वहाँ भी विले का मोल है, तो विले का मतलब क्या होता बता चुका हूँ, तो यहाँ भी वही मतलब होगा, क्या मतल आप होगा तो यहां पर बेटा फिर से लिखूंगा वी ले के मोल मतलब क्या क्या बिले का द्राव्यमान बटे रिले का अडु भार करेक्ट अडु भार करें बाकी जो लिखा है वेजित इस लिखा रहेगा, क्या लिखा है जी नीचे में, तो यहाँ नीचे में लिखा है पर टक विलायक का द्रवेमान, किस रूप में? किलोग्राम के रूप में, अच्छा, अब ये दो सुत्र रेडी हो चुका है, अब क्योंकि आप ये चैप्टर पूरा पढ़ चुके हो तो आपको याद होगा बेटा, इस चैप्टर में सुरू से बताते आ रहा हूं कि विले के द्रवेमान को W लिखते हैं, याद है ने बेटा, आप ये चैप्टर पर चुके हैं पूरा, विले के द्रवेमान को W, विले के अडुभार को MB लिखते हैं ना, और विल्लियन को वी लिखते हैं बेटा विलियन को वी लिखते हैं और विलियन जो होगा उसका आयतन किस रूप में लेंगे आप लीटर के रूप में लेंगे और विलायक के दरवेमान को डबलू ए लिखते हैं चैप्टर पूरप परचुके इसलिए आसान होगा समझ्झे में और विलायक के दरवेमान किस रूप में होगा बैटा किलोग्राम के रूप में तो लीजिए ये मोललता का सूत्र आपके सामने आगया प्लीज इसका screenshot लीजिए मैं तूल ना करके बता रहा हूं ताकि सूत्र एक जैसे आपको ना लगे या परिभाशा एक जैसे ना लगे और आप confused ना हो जाएं प्लीज इसका screenshot लेंगे अभी numerical करेंगे तो और मजाएगा तो सोचो बेटा एक चैप्टर को खतम करने में 16-17 क्लास लग रहा है तो इससे आप अंधाजा लगा सकते हैं कि चीजों को कितने अराम से समझना पड़ता है अगर जल्दी जल्दी कराया जाए तो फिर तो एक हपते में ही चैप्टर खतम हो जाएगा पर हमको बारवी में 90 प्लस का जो टार्गेट हम लेके चल रहे हैं वहां तक पहुँचने के लिए यह बहुत जरूरी है कि हम चीजों को बहुत इत्मरान से अराम से समझें और साथी साथ थोड़ा डीपली समझें और मैं हमेशा नुमेरिकल बनाते वक्त कोशिश करता हूं कि चीजों को थोड़ा आसान कर दू कि जो कठीं से कठीं कोशन है उसमें सरवाइव कर सके चलिए अब इसी सूतर को मैं और आगे बढ़ाता हूं बेटा इसी सूतर को मैं और आगे बढ़ाता हूं अब यहां सभी नुमेरिकल बनाओगे आपको सभी नुमेरिकल में एक अजीब सा चीज देखने को मिलेगा जितने नुमेरिकल आपके पूस्तक में दिये हैं बेटा उन सभी नुमेरिकल में आयतन जो रहता है ना वह मेली लिटर में दिया रहता है पर वह हमेशा किसमें होना चीए ल प्रतिसत जो प्रश्ण है उसमें विलियन का आयतन एमेल में दिया रहता है एमेल में तो इसको लीटर में लाने के लिए उपर थाउजन मल्टीप्लाई करना पड़ता है और अंत में यह सूत्र बनके तयार होता है यह है वहीं सूत्र जिसको पहले भी मैं मोलरता की रूप मे होना चाहिए विलाया कद्रवेमान कीलो ग्राम में होना चाहिए पर कई प्रस्ण ऐसे हैं जिसमें विलाया कद्रवेमान ग्राम में दिया रहता है पर लेना किसमें किलो ग्राम में तो ग्राम में को कीलो ग्राम में बदलने के लिए हमें यहां मजबूरान थाउजन से सामने आ जाता है बेटा और मोल अरता का इकाई होता है मोल प्रती लिटर और इसका इकाई होता है इसका जो इकाई होता है यह होता है मोल प्रती किलोग्राम आप यहां प्रती किलोग्राम में प्रती किलोग्राम में मोल ग्याद कर रहे हो यहां प्रती किलोग्राम में मोल ग् मोल ग्याद करोगे तो इकाई क्या होगा मोल प्रती लिटर और जब आप प्रती किलोग्राम में मोल ग्याद करोगे तो इकाई क्या होगा मोल प्रती किलोग्राम तो लीजिए यह आपका चाहीत को फाइनल फॉर्मूला यह है आपका फाइनल फॉर्मूला जिसके मतव से हम निमेरिकल बनाने वाले है चल ये इसका इसकी स्क्रीन शॉट लीजिए फिर हम कुछ परस्ट में भी बना लेंगे बेटा कुछ बच्चे पूछ रहें ग्राम हां बटा यह जो मोल जब निकालते हैं नहीं रहता है फिर फिस मिल बिल्यन के आयतं को लीटर में लेते हैं और लीटर में नहीं हैं तो लीटर में लाने के लिए उसको थाउजंड से मल्टिप्लाई करते हैं हम लोग ठीक है तो चले फिर प्रश्ण बनाना शुरू करते हैं बैटा एक एक करके मोललता मोललता कि मैं आपको जो परिबाए जो इक्जामबल बताऊंगा और इस टॉपिक को शुरू में नहीं पाते हैं कि उसमें कौण विले है कौण विलायक है है यादर याद यादर है जब द्रोटा दरवय मान देता है रुआ होता अब आपके सामने कुछ प्रश्ण आ रहे हैं ये पहला जो प्रश्ण है इसमें आपको मोलर्ता ग्याद करना है ठीक है उम्मीद है आप बना लेंगे इस प्रश्ण को फिर भी एक बार मैं आपका साथ देता हूं मोलर्ता ग्यास करना है सूत्र है विले का द्रवेमान विले का आड़विक द्रवेमान और विलियन ml में दिया है तो अब चलो पूटप करते हैं पता यह बताओ कौन सा योगिक है magnesium hydroxide कौन सा योगिक है magnesium hydroxide तो पता magnesium hydroxide का भार दिया हुआ है कितना भार दिया हुआ है जी 18.25 आगे बढ़ते हैं विल्लियन का आयतन एह देखो 200 ml में है 200 ml में है और उसको लीटर में लाने के लिए मैंने उपर जो है 1000 मल्टीप्लाई किया है अब जल्दी बताओ इस मेगनिसियम हाइड्रोकसाइड का अडू भार कित हो बेटा चलो ग्याद करो बताओ जल्दी मेरे को मेगनिसियम हाइड्रोकसाइड ना तो मेगनिसियम हाइड्रोकसाइड है आपके पास मेगनिसियम का वजन कीता होता है 24 ग्राम ऑक्सीजन का सोला हाइड्रोजन का एक चलिए मेगनिसियम हाइड्रोकसाइड का अडू भार बताइए मुझे कितना होता है अड़ु भर्क बताइए क्या बताना है आप लोग को molecular weight of magnesium hydroxide ग्याद कीजिए कितना है बताइए सही है सही है प्रष्टने के तरह है सही है गुग इसक्रम होगा बैटा इसको लिए और हाल करने के बाद यह बताओ कि आप काूतर इतना ही आर्वाइक नहीं हाल करके बताओ आपका ऊत्तर इतना ही आरओ रहें ओक्तफ् athletes गोल्रता उत्रहीं आना चीजी उपर लिखा हुआ है मोलर्त उत्रहीं आना चीजी जितना मन उपर धेसा है आग्या मिलिखा हुआ है आग्या व गूइन के जब सबस्त चलेए अगल अगले कोशन देखते हैं भेटा जै अट यहासाझन памत लेंगे चलिए कोशिस कीजिए इसको आप बना के दिखाओ मैं उम्मीद करता हूं आप बना लेंगे चलो ट्राइ करो बेटा नहीं बनेगा तो फिर तुम्हें बताऊंगा ही बनाइए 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 ट्राइ करिए यह इस चेप्टर का सबसे इजी टॉपिक है न सबसे इजी टॉपिक इसलिए मैं आप पे छोड़ रहा हूं कि आप मुझे बनाकर दिखावे इसको वहां अंसा लिखा हुआ है प्रती केजी लिख दिया है एक में पिटा यहां सर् आ रहा है कि नहीं हूं कि क्या कियो हो यह बताओ आप यही कर रहे हो क्या मुलरता है ना विल्लियन तो तो मुझे बस इतना बता दो बैटा आप लोग यहीं कियो ना उपर में दरवेमान लिए हो चार ग्राम और एन ओवेज का अडू भार होता है बैटा 40 ग्राम और विल् कि आग vistky तो यह देखे एंगा अगले प्रश्ट्न चलते हैं इस बार के प्रश्टन में मोलल्टा घ्याद करना फिर से मोलरथा ज्याद करना है हाँ सुक्रोज है इस बार इस प्रश्ण में क्या बोला है बेटा सुक्रोज जानते हैं सुक्रोज का अडुभार किता होता है बेटा मैं बता दूं सुक्रोज का सूत्र होता है सी ट्वेल्व एच ट्वांटीटू ओईलेवन दरसल सुक्रोष मतलब शुगर होता याने कि सक्कर होता है सक्कर तो चलो सूत्र मैंने बता दिया आप इससे एंबी कमान निकाल लेना ठीक है एंबी कमान निकालने के बाद यहां पर पुट अप कर देंगे चलिए मुझे बना के दिखाओ इस प्रश्न को कितना दिया है बटा सुक्रोष का द्रवेमान थ्री एक मिनट कितना दिया है जी थ्री पॉइंट फॉर टू इन्टू थाउजेंड विल्लियन का आयतन एमल में कितना दिया है हपए मेंल here real good 1000 ml अब बस आपको यहां पर महां बताना है कि तर बादा शुगर का शुगर का और भार किता हो अपर अब है मैं किता और चुझा फोगे सका शाब होको पाते हैं इसका होगा इसका होता है इसका होता है 342 ग्राम एना यहोगा 342 बस अब बताओ हल करो और बताओ यही आंसर आ रहे कि नहीं यहीं आ रहा है कि नहीं आगे कहीं लोग का वेरी गूड शाबाज शाबाज बिटा अधिकास लोगों ने आंसर दे दिया है इसका सही जवाब है वेरी गूड आगे बढ़ते हैं चली अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं अब अगले प्रश्ण में फिर मो लड़ता है अब इसको खुदी करके बताओ भई इसको ट्राई कर चलो हर ए ग्लुकोज का उप्योग किया है दुश्का अरुभार तो आपको याद हो गया होगा बस फटाक से बता दो यही आंसर आपका आ रहा है कि नहीं इसमें भी मोललता ही ग्याद करना है ठीक आगया साबाज बढ़ता अगले प्रश्ण में आते हैं इस बार आगया मोललता अब लिजिए मोललता आपके सामने आचुका है कोई नई बात नहीं है कठीन बात नहीं है मोललता में बस करना यह है बेटा कि इस बार विलयन के आयतन के स्थान पर विलायक का दरवे मालेना है इस बार वियले का भी दरवे मान लेना है और विलायक का भी दरवे मान लेना है तो देख लिए हांपर पांच ग्राम a.o. kingdom याने कि यह हो गया आपका विले जिसको घूला गया है hills tao ग्राव जल में यह हो गया बीटा आपका वीलायक सामनी होगा कितना है रहा है की नहीं यह अंसर आ रहे कि नहीं एवर कंफर्म करेंगे बेटा आ गया ना ठीक इसके बाद साबास्ट बेरी गूड बेरी गूड बेरी गूड अगले प्रश्ण में चलते हैं बेटा चलो इस बार इस बार इस प्रष्ण में थोड़ा सा कहानी बदला हुआ दिकाई दे रहा है इस प्रष्ण में मोलर्ता और जब मोलता एक साथ आ गया इस प्रस्ण में मोलता और मोलता एक साथ आ गया अब जब मोलता और याद रखना जब भी मोलता और मोलता एक साथ किसी प्रस्ण में पूछे तो तै होता है कि उस प्रस्ण में उस प्रस्ण में घनत्व दिया ही रहेगा कंफर्म है कि फिर आपको गनत्व कमान दिया इए रहेगा तो जब भी किसी प्रस्ट में मुलर्ता और मुलर्ता एक साहत आएगा तो कंफरम है बेटा कि विल्लियन का गनत्व आपको दिया इहाई रहेगा अब उसका क्या उप्योंग है मैं बताता हूं चलो शुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर सबसे पहले हम मुलर्ता और मुलर्ता ज्याद करते हैं और कैसे करेंगे और क्या परेशानी आने वाली समझ्या तो बेटा मुलर्ता का सूत्र था विले का द्रवेमान इन्टू थाउजन विले का रूभार और आयतन इन मिलिलि संसे मतार वेहता है नहीं है डिले काम कर एमी निकाल मता फिर कहाने बढ़ाऊंगा मैं है दर्वर मान किता दिया है डस ग्राम 1 तर है मल पैयतन किता अफ्व कपने किता यूरिया का अडूभार किता होगा इतने सारे प्रश्ण बना चुके हैं कई ऐसे योगिक है जिनका तो अडूभार आपको याद हो गया होगा बैटा हल कीजिए हल करते ही हल करते ही आपको मोलर्ता का मान पता चल जाएगा लिजिए तो मोलर्ता ग्यात करने में परिशानी नहीं हुई क्योंकि बैटा इसमें आयतन दिया है, आयतन, विल्यान का आयतन, विल्यान का आयतन मोललता के सूतर में होता है, मैंने इसको अपलाई कर दिया। परशानी तो अब होगी, क्या होगी यहां सुनना, अब परशानी किस तरह के होगी, तो बेटा अब आपको मुललता ग्याद करना है, अब मुललता के सूत्र में एक समस्या है, समस्या यह है कि जब मुललता ग्याद करते हैं, तो बेटा मुललता ग्याद करने के लिए आपको यहां पर आपको यहां पर विलाया कद्रवेमान चाहिए विलाया कद्रवेमान और इस प्रश्ण में विलाया कद्रवेमान नहीं दिया है विलाया कद्रवेमान नहीं दिया है बलकि विल्यान का आयतन दिया है तो अब मैं क्या करूं तो अब मैं क्या करूंगा गौर से सुनन density को form न होता mass by volume और आप density density किसका दिया है willian का density किसका दिया है willian का तो बेटा अगर density आप willian का लोगे तो भार भी किसका लोगे willian का और आयतन भी किसका लोगे willian का correct और आपको तो ये पता होना चाहिए आपको ये पता होना चाहिए आपको ये पता होना चाहिए कि एक नट रूख जाओ, क्या पता होना चाहिए, बताता हूँ हाँ जी, अब आपको ये पता होना चाहिए कि विलियन का भार कैसे तयार होगा विलियन का भार, बैटा, विलियन दो चीज़ से बनता है, विले और विलायक है न, विल्यन कैसे बनता है, विले और विलायक, तो विल्यन का भार मतलब क्या, विले का भार, विलायक का भार, जब विले के भार और विलायक के भार का योग करेंगे, तो विल्यन का भार बन जाएगा, तो बताओ, विल्यन का भार मतलब क्या होगा, विले का भार, प्लस व कि लिएन कंभार बन जाए बस फिर क्या था सारे वैल्यू तो दिये हैं प्रस्थनें में घनतव कितना दिया है जिस एक-100 काहतन किता धिया 57 हजार माल करक ils कुटने०ं का है दस और आपको समनात्र अब आपको क्या चाहिए अब आपको चाहिए विलायख kad भार और जब विलायक कभार निकल जाएगा तो इसको यहां से यहां पूट अप कर देना तो मुललता निकल जाएगा तो मुललता ग्याद करने के लिए हमें विलायक कभार चाहिए था और प्रस्ट ने में विलायक कभार नहीं दिया है बलकि विलियन का आयतन दिया है तो उसे विलायक कभार निकालके यहां से वहां पूट अप करेंगे पिर आपका मुललता निकल जाएगा चलो निकाल भी लेते हैं बैटा निकाल भी लेते हैं जल्दी बताईए विले का भार किता था कहां गया दस ग्राम इन्टू थाउजन अडू भार साट ग्राम और अब आपको विलायक का भार मिल चुका है बैटा 990 बस इसको हल करेंगे उत्तर आपके सामने होगा बैने दोनों का उत्तर यहां लिख दिया है मुलरता और मुललता का प्लीज कंफर्म करेंगे आप कभी ऐसे ही आया की नहीं ब अगले प्रस्ट में आगए मुल अंश मोल अंश मतला मोल प्रभाज तो मोल प्रभाज तो अभी मैंने आपको बताया नहीं अभी तो आपको नौर्मलता पढ़ना है मल अरता में हम एक लीटर विल्लियन में विले की मोलों की संख्या को ज्याद करते हैं यादना सबको विले की मोलों की संख्या को हम एक किलो ग्राम एक किलो ग्राम विलाया के अंदर ग्याद करते हैं और नॉर्मलता में आज क्या होने वाला है आज हम फिर से एक लिटर विलियन लेंगे पर आज हम एक लिटर विलियन के अंदर विले के तुलियांकों की संख्या को ग्याद करन वाले अब तुल्यांक क्या होता है मैं बताओंगा चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं तो बैटा अब सुनेंगे अब सुनेंगे एक मिनट एक मिनट हाँ यहां सुनना तो मैं चीजों को आसान करने के लिए मोलर्ता और नौर्मल्ता को एक साथ आपके सामने रखूँगा ताकि तुल्ला करते हुए आप यह समझ सके कि दोनों में फरक क्या होता है याद है पिछले क्लास में आपको बताया था मोलर्ता नौर्मल्ता यह तीनो ना सुर्फ एक जैसे बोलने में हैं, इनके परिभाशा भी जैसी हैं, इनके फॉर्मूला भी जैसे है, इनके नुमरिकल भी एक जैसे है, पर हम कन्फिूज ना हो, इसलिए हम इन सब को एक साथ तूलना करके देख रहे थे, तो आज मैं आपको मोलर्ता और नौर्म को यानि की नौर्मलता को ठीक है जी ठीक है तो तो जल्दी बता बटा मोलर्ता क्या था आपको याद मोलर्ता क्या था तो मोलर्ता का मतलब होता है मोलर्ता का मतलब होता है हम क्या इसका सूत्र बना है थे बैटा याद है आपको विले की मोलो की संख्या बिले की मोलो की संख्या बटे विल्यन का आयतन विल्यन का आयतन इन लीटर ये था मोलर्ता का सूत्र तो आपने पिछले क्लास में देखा था जब मोलर्ता ग्याद करना होता है तो मोलर्ता क्या होता है बेटा विले की मोलो की संख्या जब ग्याद की जाती है विले की मोलो की संख्या ग्याद की जाती है तो हम कहते हैं हम क्या पढ़ रहे हैं बेटा हम मोलर्ता पढ़ रहे हैं मोलर्टा पर पर फिर से आप दिला दूँ एक लीटर विल्यन में विले की मोलो की संख्या मोलर्टा कहलाएगी तो फिर नॉर्मल्टा क्या है तो फिर नॉर्मल्टा क्या है चालो इसको देखो बेटा नॉर्मल्टा क्या है तो नॉर्मल्टा में क्या होता सुनो इसमें हम नि किस में same same चीज के अंदर यानि कि себя ४ उलियन का आय तनद लेंगे हम यहाँ पर वह भी किस में लीटर में तो चलो परिभाषा याद दिलाओं परिभाषा याद दिलाओं कोई पूछता है मोलर्ता क्या है पूछते हैं मोलर्ता क्या तो तुम कहना एक लिटर विलियन में विले की मोलो की संख्या जब ग्यात की जाती है तो हम कहते हैं मोलर्ता ग्यात कर रहें और नौर्मलता क्या होगा एक लिटर विलियन में विले की तुलियांकों की संख्य जब ग्याद की जाए तब वो नॉर्मलता कहलाता है तब वो नॉर्मलता कहलाता है अब मैंने पिछले क्लास में आपको सिखाया था कि मोलों की संख्या कैसे ग्याद करते हैं बेटा मैंने आपको सिखाया था कि मोल कैसे ग्याद करते हैं मोल कैसे ग्याद करते हैं तो आपको याद होगा यह मने बताया था आपको द्रव्यमान बटे आडविक दरवेमान यानि की अडूभार मैं आपको पिछले क्लास में बता चुका हूं कि मोल कैसे ग्याद करते हैं मोल कैसे ग्याद करते हैंhmen कैसे हैं बटे अडूभार and आप यहाँ तो आपको सूत्र क्या बना था आपको याद दिलाता हूँ कि आखिर हम कैसे इसको हल करेंगे तो पैने की मूलों की संख्या मूल की संख्या कालते हैं कैसे रिकाले दरव्यमान बटे अ अड्वित फार तो आप लिखेंगे उपर में व्यीत समय को चैनल ए मुथ दर भिंवादउ ओन धर अधर घडि आगलु तर आग hard आयतन किसमे लीटर में लीजिए ये है सूत्र मोलर्ता का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि मोलर्ता का सूत्र हम कैसे निकालते हैं पिछले क्लास में देखिए आज के क्लास में जितने बच्चे बैठे हैं मैं ये मान के चल रहा हूँ कि उन्होंने पिछला क्लास अटे लिख दिया ताकि मैं तुलना करके बता सकूं कि वेटा मुलरता और नॉर्मलता में क्या similarity है और क्या difference है चलो तो यह तो आपने पीछेरे class में पढ़ा था अब चलते हैं नॉर्मलता में तो मोलर्ता और नौर्मल्ता में सिर्फ इतना फरक है मोलर्ता में हम विले की मोलों की संख्या ग्याद करते हैं और नौर्मल्ता में हम विले की तुल्यांकों की संख्या ग्याद करते हैं अब यह तुल्यांकों की संख्या कैसे निकालते हैं चलो बताता हमें आपको तो जिस प्र तुल्यांगा निकार लिकी तरीका करें आत्रों करजुय निए तरीखर करें यो होता है आतो द्रव्यमानifter गूंभास के बट डिय मार्वाषी द्रव्यमान सब्सक्राइब Все चिरहें या तुल्यांकी भार आप लिख सकते हैं इसको तुल्यांकी भार तुल्यांकी भार तो सुनो मेरी बाद जब भी आपको मोल निकालना होगा तो मोल निकालने के तरीका है बेटा दर्वेमान बटे अडु भार और तुल्यांक निकालने के तरीका होता है दर्वेमान बटे 11 में पढ़ दियो होंगे तो याद रखना जिनको यह सब आता है क्योंकि यह सब क्लास कच्छा 11 पढ़ा हुआ चीज है और मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे इसके बारे में जानते भी होंगे पर मैं हमेसा कहता हूँ कि बटा मुझे हर तरह के बच्चे को साथ लेकर चलना पढ़ेगा कुछ बच्चे जो किसी वज़े से हो सकता है कि क्लास 11 में यह नहीं पढ़ पाए है उनको भी मुझे साथ लेकर चलना पढ़ेगा क्या बन जाएगा नॉन्मेल्टी का तो उपर में क्या लिखूँ तुल्यांक इस्तान में इसको लिखूँगा तुकँ ऐसे लिखूँगा बेट्टा यह देखो खिआ लिखूँगा मैं विले का द्रावियमान बतेग विले का विले का国 law का तुल्यांक की भार गुडित अब आगे सब कुछ वही रहेगा नीचे क्या लिख्या है? विल्यन का आयतन किसमे? लीटर में अब तुम एकदम ध्यासे देखो अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको मोलर्ता और मोलर्ता में बहुत सारी समानताई दिखाई देंगी देखो मोलर्ता का सूत्र और नोर्मलता का सूत्र एक जैसा है अब बताओ फरक कहा पर आया सिर्फ एक जगे पर फरक आया सिर्फ एक जगे पर फरक आया बेटा आप यहाँ पर लेते हैं अडू भार और आप यहाँ पर लेते हैं तुल्यांकी भार, बागी सब कुछ सेम है, देख लो, मोलर्ता और मोलर्ता में सब कुछ सेम है, बस एक ही जगे पर अंतर आया, मोलर्ता ग्याद करते समय, हम विले का अडू भार लेते हैं, नौर्मलता ग्याद करते समय, हम विले का तुल्यांकी भार लेते हैं, अब बेटा अडू भार क्या होता ये तो आप जानते हैं बस तुल्यांकी भार क्या होता है ये मैं आपको बताऊंगा चले फटा फटा इसका स्क्रीश लीजिए फिर कहानी को आगे बढ़ाएंगे बेटा इस चेप्टर में ये जो बैब बता रहा हुने बेटा ये तो एक डम नॉर्मल ये तो कच्छा 11 वी में भी थोड़ा सा पढ़े हैं पर इस चेप्टर में हमने बहुत सारे चीजे पढ़ ली हैं तो और आप नए हो तो एक बार पुराने सारे जो वीडियो से उसको जरूर देख लेना बेटा ठीक है अरून वेरी गूड आप भी नए हो तो एक बार सारे वीडियो प्लेलिस्ट में हैं लाइन से एक एक वीडियो को देखना बेटा गौतम आप भी सारे वीडियो से देखना बहुत इंपोर्टेंट चेप्टर बहुत मज़ेदार चेप्टर है मैं रिक्वेस्ट करूँगा जो बच्चे नए हैं सारे वीडियो से एक बार देख लेंगे यह क्लास 12 के केमेश्ट्री का सॉलूशन चेप्टर के लेक्चार रहे ठीक है सर नोट्स नोट्स आपको हमारे टेलिक राएं सौरी जो एप्लीकेशन है एप्लीकेशन में हम दे चुके हैं बेटा एप्लीकेशन में इसका नोट्स दिया जा चुका है जो भी नए बच्चे हैं हरीश बेटा प्लीज ध्यान दीजिए जो जो नए बच्चे हैं आप इस चेप्टर का पूरा वीडियो एक बार देखो यह तो आखरी टॉपिक चल रहा है यह लास्ट टॉपिक है चलो तो अब आगे बढ़ते हैं तो मोलर्ता में ध्यान देना बेटा मोलर्त के सामने लिखें इन दोनों सुत्र को एक बार मैं दोबारा आपके सामने रखता हूं यहां देखना यहां देखना बेटा मोलर्ता ग्यात करने के लिए इसी सूत्र को ऐसे लिखते हैं विले का द्रव्यमान विले का अडू भार विल्यान का आयतन लीटर में यह मोलर्ता का सूत्र नौरमलता का सूत्र क्या होगे बैटा विले का द्रव्यमान विले का तुल्यांग की भार को ई से दर साते हैं तुल्यांग की भार को ई से दर साते हैं और यहां मैं लिग दिया ई भी आप ये चैप्टर पूरा पर चुके हैं आपको पता होगे बैटा बी का मतलब वि निमेरिकल बनाते हैं तो निमेरिकल बनाते वक्त एक परशानी हमारे सामने आती है कि जब भी हम निमेरिकल बनाते हैं तो हमें आयतन जो दिया रहता है हमें जो विल्यान का आयतन दिया रहता है बटा अधिकांस प्रश्णों में अधिकांस प्रश्णों में आयतन का मान मिलिलिटर में दिया रहता है आप सब को याद होगा अधिकांस प्रश्णों में विल्यान का मान मिलिलिटर में दिया रहता है पर हमको लेना किसमें उसको ल फॉर्मूला जिसके मदद से अब हम normality की कोश्ण स्बनाएंगे और इसका इकाई क्या होता है अगर मैं पूछूं इसका unit क्या होता है तो चलो याद दिलाता हूं मैं आपको आपको याद दिलाता हूं मोल अर्ता का क्या इकाई था बेटा इसका होता है मोल प्रती लीटर और इसका इकाई होता है बेटा तुलियांक प्रती लीटर तो लीजिए सूत्र को एक बार लिख लीजिए फिर अब प्रश्ण बनाएंगे हाँ अब इस प्रश्ण बनाने के लिए याद रखे आपको आप तु भार क्या होता है ये तो पता है पर तु ल्यांग की भार कैसे निकालते हैं तु ल्यांग की भार कैसे निकालते हैं ये मैं आपको अभी बताऊंगा पहले इसका स्क्रीन शॉट लीजे screenshot लीजे notes open क्यों नहीं होंगे बेटा बिल्कुल होते हैं बागी बच्छे डाउन्लोड कर रहे हैं आपका डिसंबर तक होगा आपका वो दिखेंगे बेटा तो गौर्श सुनिए जो तुल्यांकी भार होता है जहाँ सुनेंगे बेटा अब मैं आपको तुल्यांकी भार कैसे निकालते हैं वो सिखा रहा हूं तुल्यांकी भार याने के ई-बी तुल्यांकी भार जो होता है तुल्यांकी भार जो होता है वो अलग-अलग पदार्थों का अलग-अलग तरीके से निकाला जाता है मैंने कहा तुल्यांकी भार अलग-अलग पदार्थों का अलग-अलग तरीके से निकालते हैं अगर आपको तुल्यांकी भार निकालना है किसी अमलका किसी एसिड का तो बेटा तुल्यांकी भार किसी एसिड का अगर आपको निकालना होगा तो उसका तरीका होता है उसका तरीका होता है अमलका माफ कीजिए अमलका अमल का अडूभार बटे अमल का यह अमल द्वारा अमल द्वारा अमल में एच प्लस आयोनो की संख्या इधर सुनो तूल्यां की भार कैसे निकालते हैं अगर आपको अगर आपको ईबी यानिकी तूल्यां की भार निकालना है है एक सीयल का तो बेटा एक सीयल का अडूभार कितना होता है थाटी सिक्स पॉइंट फाइब ग्राम और एस सीयल कितना एच प्लस निकालता है एक तो बेटा एस सीयल का अडूभार अर्टूल्यां की भार दोनों बराबर होता है तूल्यां की भार अडूभार दोनों बराब तूटता है, तो कितना h निकालता है, कितना h प्रस निकालता है, दो h प्रस निकालता है, तो divided by 2, that is 49, तो बेटा यह है, यह है, h to h to 4 का तुल्यांग की भार, तो इस प्रकार से तुल्यांग की भार, इस प्रकार से आपको तुल्यांग की भार निकालना होगा, याद रखना जब molartha ग्याद कर रहे थे तो molartha ग्याद करने में इसलिए परेशानी नहीं हुई क्योंकि अडू भार निकालने सबको आता है लेकिन आज हम नॉर्मलता ग्याद करेंगे और नॉर्मलता ग्याद करने के लिए हमें तुल्यांकी भार निकालनी होती है और तुल्यांकी भार निकालने के तरीका मैंने आपके सामने रख दिया है तो यहाद रखना तुल्यांकी भार acid का कैसे निकालेंगे यह example आपके सामने है प्लीज इसे copy करेंगे बेटा screenshot लेंगे इसका आगे बढ़ते हैं अब इसी में दूसरा उदारन देखते हैं अब इसी पर दूसरा उदारन देखते हैं बेटा अब चलिए मैं आपको एक दूसरा example दिखाता हूँ किसी ने कहा कि चलिए EB याने की तुल्यांकी भार तुल्यांकी भार अब किसी base का निकालो किसी छार का निकालो तो बेटा चार का तुल्यांकी भार निकालो एक तरीका है क्या चार का अडूभार चार का अडूभार बटे बटे चार में चार में OH माइनस आयन आयनों की संख्या संख्या तो यह देखो इस तरह से आप किसी छार का तुल्यांकी भार निकालोगे तो यह देखो बेटा अगर कोई आपसे कहता है कि चलो तुल्यांकी भार निकालो किसका एने ओएच का तो एने ओएच का तुल्यांकी भार कैसे निकालोगे nrh का अड़्ू भार होता है 40 ग्राम कि यजब टूटता है तो कितना ओच निकालता है तो आप यहाँ पर ऐसा कह सकते हैं कि nrg का तुल्यांकी भार अड़्ू भार वो निकाल लेना बटे इसमें देखो 2 OH निकलने वाला है 2 OH निकलने वाला तो divided by क्या होगा टू ठीक उसी प्रकार ठीक उसी प्रकार अगर आपको ठीक उसी प्रकार अगर अगर आपको तुल्यांग की भार निकालना है इसका जो भी अडू भार होगा इसका जो भी अडू भार होगा बटे देख सकते हैं एल्मूनियम हाइट्रोक्साइड तीन OH निकालता है तो divided by क्या होगा थ्री तो इस तरह से आप किसी भी छार का तूल्यांग की भार निकाल सकते हैं प्लीज कॉपी करेंगे इसको अडू भ अडू भार तो बहुत पूरे चैप्टर में पूरे चैप्टर में बस हम अडू भार ही निकालते रहे हैं आगे बढ़ते हैं तो चलिए अब प्रश्ण बनाने का समय हो चुका है मैं आपको एक उदाहरन दिखाता हूं कि इस टौपिक से कैसे कोश्ण आएगा इस टौपि 500 mg विल्यन में तो चलो मोलर्ता और नॉर्मल्ता ग्याद करो कैसे करोगे बेटा कैसे करोगे तो यहाँ पर मोलर्ता का सूतर क्या था विले का द्रवयमान गुड़ी थाउजेंग विले का अडू भार और विल्लियन का आईतन और नॉर्मलता क्या है नॉर्मलता होता है बैटा विले का द्रवेमान इन्टू थाउजन विले का तुल्यांग की द्रवेमान इन्टू विल्यांग का आयतन इन मिलिलीटर चलिए सूत्र में चीजों को रखें बताओ बैटा विले का द्रवेमान किता दिया है पांच गराम ह जी आयतन्किता दिया है व्याथ 500 ml, ठीक अब इसमें आते हैं, इसमें नौर्मलता जच आप करेंगे, फिर से वीले के तरह में मान क्या दिया है व्याथ 5 गराम और यहाँ भी आयतन्किता दिया है व्याथ, 500 ml अब दोनों प्रश्णों में क्या फर्क है बस यहां पर आपको यहां पर आपको अडू भार लेना है और यहां पर तुल्यांग की भार लेना है तो बताए स्ट फोर का अडू भार कितना होता है 98 और उसका तुल्यांग की भार क्या होता है तो 98 divided by 2, two से क्यों divide किया? टू से क्यों डिवाइट किया? तूकि S2O से 4, दो H निकालता है, लीजिए, इसको हल करते ही, आपको answer मिल जाएगा, इसका 1 काई होता है बेटा, मोल प्रति लिटर, और इसका होता है, तुलियांग प्रति लिटर, लीजिए, इस प्रकार से आपको इसका प्रश्ट जो है वो हल करना होगा एक जैसे होते हैं मुलरता और नॉर्मलता बिलकुल एक जैसे होते हैं बस इसमें अडू भार लेते हैं इसमें तूली आंकी भार लेते हैं बस इतना ही फरक है बेटा स्क्रीन शॉट लीजिए फिर आपको मैं व रासरण दाप पढ़ाया था मैं कुछ बच्चे आप लिक रहे हैं कि नोट्स जो है वो कंप्रीट है मैं क्लियर कर दूं नोट्स बिल्कुल कंप्रीट है बेटा अब अलग अलग राजियों में जो पूस्तके चलती हैं उसमें जो कंटेंट होते हैं एक दो छोटी मोटी करने के बाद अगर एक दो टॉपिक कउछ अलग से आपके सिलेबस में आ भी जाए तो इतना पढ़ने के बाद आप में इतना ताकत आचुका होता है कुछ छोटी मोटी चीज़ें अगर एक्स्ट्रा आपको आपके बुक में मिल जाए तो पढ़ने से आपको वो समझ में आही जाएगा क्योंकि बेटा मैं व्यक्तिगत तोर पे 36 गड़ बोर्ड का पुस्तक या भोपाल बोर्ड का पुस्तक या राजिस्थान बोर्ड का पुस्तक मैंने अलग से देखा नहीं है पर मुझी इतना पता है कि सब के सिलिबस में कुछ थोड़ा बहुत फरक रहता है तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जो मेजर सिलिबस है जो CBSC के सिलिबस होता है जो NCRD सिलिबस है वो आपको पूरा करवाया जा रहा है पर एक दो छोटी मोटी चीज हैं किसी किसी में स्किप रहती हैं किसी किसी में एक्स्ट्रा दी होती हैं तो प्लीज कभी ऐसा मज़ समझेगा कि आपको नोट्स जो दिया गया है उसमें कोई चीज नहीं है अगर आपके पास पूस्तक अवलेबल है तो एक बारना आप ये समझो कि इस चेप्टर को इतने डीपली इतने इतमिनान से इतने अच्छे से बताया गया है कि आप अगर पूरा चेप्टर समझ गया हो तो एक दो छोटी मोटी टॉपिक अगर आपके सीलेबस में होंगे भी ने बैटा उसको पढ़के आप समझ ही जाओगे इतना मैंने आपको काबिल बना दिया है तो प्लीज आप न इस बात को लेके परशान मत होए कि कोई टॉपिक जो है चोटा मोटा छूड गया है आपके बोर्ड के हिसाप से या आपके पूस्तक में कोई टॉपिक दिया है हमारे नोट्स में टॉपिक नहीं है तो आपको NCR टीका एक फिक्स सीलेबस दिया जा रहा है पर हां लगबक सभी राज्यों में सेम सीलेबस होता है तो आपको मैं इस काबिल बना रहा हूं बेटा कि कोई छोटी मोटी चीजे अगर आपके पूस्तक में दी हुई होगी एक्स्ट्रा तो उसको पढ़के आप समझ ही तो चलो अब मैं आपके सामने कुछ प्रश्ण रखता हूं जो आप मुझे बना के दिखाएंगे बेटा तो चलो फिर कोशर आगे बढ़ते हैं तो मेरे खाल से हम प्रश्ण 6 तक पहुंच चुके थे पिछले क्लास में 6 तक हम लोग ने कर लिया था मुललता मुललता मुल लीजिए प्रश्ण आ चुका है नौर मलता का पहला प्रश्ण आपके सामने है चलो यह उमझे बना के दिखाओ बेटा यह प्रश्ण आप मुझे बना के दिखाएं अभी से अबvatा आठ करेंगे इसको बनाना इस्टार्ट करेंगे जहां दिक्कत होगी आप मुझे बता दीजेगा जहां परशानी होगी आप मुझे बताएंगे बनाए इसको पहले तो एमजी ओएच होल ट्वाइस का पहले तो पहले तो अडू भार अडू भार निकालो बेटा किसका एमजी ओएच होल ट्वाइस कुछ बताएगा एमजी ओएच होल ट्वाइस का अडू भार किता होगा किता होगा इस का अडू भार 58 ध्यान दीजेगा 58 तो चलो बताओ क्या आप लोगों ने भी ऐसे ही बनाया बेटा नॉर्मलता का प्रस्ण अठारा दसामना दो पांच गराम मेगनिस्यम हाइड्रोकसाइड लिया गया है विलियान का आयतन दिया गया है 200 मिलिलीटर और और एमजी ओएच होल ट्वाइस का अडू भार होता है बेटा 58 और एमजी ओएच होल ट्वाइस दो ओएच निकालेगा तो डिवाड़ेड़ अडू बद बस इतना बता दो ऐसे की हो क्या एसे की हो क्या अडू भार बता दू रामू चलों ठीक अडू पर बतायFr T था हूं लगता है आपने चैप्टर पूरा निपढ़ा है मैंनि सियम चेप्टरवसी ऑर औक छीजन दो और सीजन दो और दरता है तो उससे अड़ू भार मिल जाता है ठीक है इस तरह से निकालते हैं हम दो अडू भार ठीक है आगे बढ़ते हैं चलिए अगले प्रष्ण के तरफ चलते हैं बैटा लीजिए ये प्रष्ण बनागे दिखाईए ये प्रष्ण बनाएंगे जैसे मैंने अभी बताया था सेम वो ऐसे ही करेंगे फटाफट कीजिए बताएंगे आँसर आपको क्या रहा ह है इस चेपटर के सारे जो बड़े टॉपीक हैं जो मज़ेदार टॉपीक है वो हमने कर लिया है ये थो बस एक छोटा सी टॉपीक बचा हुआ था जो हम कम्प्लीट कर रहें बेटा और अगले क्लास में हम लोग इस चेपटर का मल्टीपल चॉइस कोशन करेंगे एम सिक्य या फटाफट बनाएंगी प्रस्ने को इस्क्रीन थोड़ा कट रहे क्या थोड़ा नीचे रख देता हूं हां इसको बनाईए यह टॉपिक इजी है आसानी से बन जाता है को दीकत नहीं सारे बच्चे कर लेते हैं इसको हो गया क्या बात है वेरी गुड राजकुमार पायल र अब जbor इस प्रष्ण को आये यह बहुत इंपॉर्ट इंप्रस्न राबाया यह यह बहुत इंपॉर्टं कर दोनों ग्याद करना है मोलरता और नार्मलता और नॉरमलता करना चली फटा बनाए इसको इसको फटाश एंगे बिटा आप लोग न अपन इड्र आइडि में अ इस एक ने लिखा है मेडिवियल एक्सपेरिमेंट कि नामें तो हमें बोलने में परिशानी होती है तो मैं चाहता हूं थोड़ा अच्छा सा नाम अपने आइडी के बना लें ताकि अगर आप आंसर दे तो मैं आपको आपका नाम लेकर बता सब्सक्राइब कि यह बच्चे न कक्या नॉर्मलता भी सेम है कंफर्म करेंगे प्लीज क्या दोनों से मारा रहा है इसका यह मतलव निकला सुनना यह दोनों में हाज़ी हाज यह क्या मतलव होता है पंट तरश क्या मतलव सुनो मैं आपको इस प्रस्टर पाण इम्पोर्प्रस्टा और नॉर्म्लता ग्याद करो प्रेंट हर्णाक करना है इसको बना तुर मोलर्था और करने को श्रभ प्रस्टा में बहुत तो इस प्रस्श्ड में जल्दी बताइं बेटा मोलर्था आ रहा है वो इसमें आंसर तो लिखा नहीं है जरा अनसर तो बता बैटा है इसमें जल्दी बताओ क्या अंसर निया निया है सह दो जीरो पॉइंट स्वाय रहें करेक्ट जीरो पॉइंट वण आएगा और नौर्मलता कि तद बताऊ थो है जी नौर्मलता कितना रहा बताएंगे नौर्मलता कितना रहाएंगे नौर्मलता आ रहा है जिरो पॉइंट टू तो अब सुनो अब सुनो मैं क्या बताने जा रहा हूं जरा पहले वाले प्रश्ण में आओ पहले वाले प्रश्ण में मोलर्ता और नौर्मलता सेम आया था सेम आया था और इस वाले प्रश्ण में मोलर्ता के तुलना में नौर्मलता डबल आ रहा है ऐसा क्यूं तो बेटा घौर से सुनना पहले वाले प्रश्ण में आपने कौन सा योगी के लिया है HCl कौन सा कमपाउंड लिया है HCl तो मैं आपको बता दूं HCl HNO3 HClO4 इसके अलावा NaOH, KOH, NH4OH बेटा इन सभी योगी कों में क्या समान बात है इन सभी योगी कों में ये समान बात है कि ये लोग जब तूटते हैं तो एक H निकालते हैं एक H या फिर एक OH तो बेटा वे सारे योगीक जो एक H निकालते हैं या एक OH निकालते हैं इनका मोलर्ता और नौर्मल्ता दोनों एक जैसा होता है सेम होता है जब भी किसी प्रश्ण में ऐसा योगीक आ जाए जिसमें एक H निकलता हो या एक OH निकलता हो तो बेटा इसका मोलर्ता और नौर्मल्ता एक जैसा होगा लेकिन इसके बाद वाले प्रश्ण में क्या हुआ था इसके बाद वाले प्रश्ण में कौन सा योगीक है अगा है H2SO4, H2SO4, H2SO3, H2SO3, इनको देखो इसके बाद है कि जाएं ओएच होल ट्वाईस, एम जी ओएच होल ट्वाईस, जै्देन ओएच होल ट्वाईस तो ये सब ऐसे प्रश्ण है आप ऐसे योगिक हैं गोर्ज देखो ये सब ऐसे योगिक हैं जो टूटने पर 2H निकालेंगे या फिर 2OH निकालेंगे तो कोई भी ऐसा प्रश्ण जिसमें ऐसा योगिक आ जाए जिसमें 2H या 2OH निकालने का छमता हो तो बेटा तै है कि मोलर्ता के तुल्ला में नौर्मल्ता आपको दुगना मिलेगा यानि कि मोलर्ता नौर्मल्ता के आधा होगा मोलर्ता नौर्मल्ता के आधा होगा तो इसे फाइदा क्या होगा फैदा क्या होगा अगर आपको इन में से कोई भी योगिक परश्ण में दिया रहेगा तो बेटा मोलर्ता ग्याद करो मोलर्ता ग्याद करो नौर्मल्ता अपने आप इस संबन्द से भी निकाल सकते हो आपको मुलर्ता और नॉर्मल्ता अलग-अलग हल करनी के आवशकता नहीं है बस मुलर्ता निकाल लो बेटा उसको डबल कर दो तो आपको नॉर्मल्ता मिल जाएगा मुलर्ता निकाल लो डबल करते ही नॉर्मल्ता मिल जाएगा तो इस प्रकार से आपको direct question बनाना है अगर आपके सामने ऐसा योगीक आ जाए जो 2H निकालेगा या 2OH निकालेगा तो बेटा ऐसे में ये सम्मध बनके तयार होता फटा फटा फट इसका screenshot लिजी आप लोग तो इसी प्रकार एक तीसरा conclusion देखो बेटा मालो आपको ऐसा योगीक मिला जैसे की H3PO4, H3PO3 आप देख पा रहे हैं ये एक ऐसा योगीक है H3PO4, H3PO3 इसके लावा CROH whole thrice ALOH whole thrice COOH whole thrice तो बेटा अब अगर आपके प्रस्टन में कोई ऐसा योगीक आ जाए जो तूटने से 3H निकालेगा या 3 OH निकालेगा तो बेटा ऐसे प्रस्टनों में Molarity और Normality के बीच में ये संबंध होता है याने कि जो Normality होगा वो Molarity के 3 गुना होगा 3 गुना तो आप क्या करोगे ऐसे प्रस्टनों में बस Molarता निकाले ना आपको अपने हाँ पता चल जाएगा लीजिए इसको स्क्रिंशॉट ले लीजिए बटा क्लास का टाइमिंग चेंज नहीं हो पाएगा मैं चमा चाहूंगा क्योंकि शाम को जो क्लासेश हो रही थी वो हपते में 3 दिन हो रही थी पर जो सुबह क्लासेश ले रहा हूँ इसको मैं 5 दिन, 6 दिन ले पा रहा हूँ तो सीलेबर बस जल्दी हो पाए इसलिए हम लोग класс सुबह रख रहा है क्यों सुबह जब मैं क्लास लेता हूँ तो हपते में 5 दिन, 6 दिन, 5 दिन, 6 दिन ऐसे रखता हूं class को पर शाम को हपते में सिब तीन दिन class ले पा रहा था तो सुबे class करने के पीछे यही करन है कि मैं ज़्यादा दिन class ले पाऊं ताकि सिल्वा सही समय में खतम हो सके ताकि मैं ज़्यादा ज़्यादा चीजी आपको बता सकूं अगर आप live नहीं आ सकते तो वीडियो तो recorded आपको मिली जाता है वहां से आप देख लें कोई दिकत नहीं है हाँ बैटा तो चलो फिर अगला प्रश्ण अब इस प्रश्ण में मोल प्रभाज आ गया तो चलो मोललता समझ लिया हम लोग नहीं मोललता समझ लिया हम लोग नहीं नॉर्मलता समझ लिया जितने भी मैंने अडू संख्या गुड पढ़ाए सब में मोल प्रभाज आया हेंडरी के निया में भी मोल प्रभाज आया तो मोल प्रभाज मेरे ख्याल से सबको पता है क्या होता है फिर बिचलिए एक बार मैं आपको बताएता हूँ बैटा कि आखिर मोल प्रभाज क्या ह होता है एक बार मैं आपको बताता हूँ मोल प्रभाज क्या होता है बेटा यहाँ पर हम अनुपात निकालते हैं मोल प्रभाज में हमको अनुपात निकालना होता किसका अनुपात सुनो जहां से मान लो आपके पास एक बरतन है यह मुझे मालूम है सब को पता है एक बरतन है इस बरतन में दो चीजे हैं A और B माल लो इस बरतन में दो चीजे हैं A और B तो बेटा इस बरतन में आपको A के मोल भी मिलेंगे और B के मोल भी मिलेंगे तो किसी ने पूछा चलो मोल प्रभाज निकालो आपको पता हो बेटा मोल प्रभाज को X से दर्स आते हैं मोल प्रभाज को X से दर्स आते हैं तो अगर किसी ने बोला चलो A का मोल प्रभाज निकालो A का मोल प्रभाज निकालो कैसे निकालोगे? उपर लोगे आप A की मोलो की संख्या और नीचे क्या लोगे बेटा? नीचे लोगे फिर से A की मोलो की संख्या प्लस बी की मोलो की संख्या तो गौर सुनेंगे बेटा आपको जिस पदार्थ का जिस पदार्थ का मोल परभाज निकालना है आपको उपर में उसी का मोल लेना है उपर में उसी का मोल लेना है और नीचे में नीचे में लेना है कुल मॉलों की संख्या नीचे में लेना कुल मॉलों की संख्या इसको मैं simple भाषा में लिए खूं तो अगर A का मॉल प्रभाज निकालना था आप यहां लेंगी बेटा मोल्स आफ ए मोल्स आफ ए प्लस मोल्स आफ बी आप तो पूरा चैप्टर पढ़े हैं बेटा और ना जाने कितने बार हमने मोल परभाज निकाला है इसको ऐसे लिखेंगे और मेरे खयाल से आपको यह पता होगा की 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 मोल कैसे निकालते हैं अब भी अभी कुछ दिर पहले बताया हूँ मोल कैसे निकालते हैं दरवेमान बटे आडविक दरवेमान दरवेमान बटे आडविक दरवेमान तो बेटा अगर आपको ए का मोल निकालना है तो ए का दरवेमान बटे ए का आडविक दरवेमान निची आईए एका दरवेमान बटे एका आणविक दरवेमान प्लस फिर क्या रिखूंगा एका माफ कीजिए बी का दरवेमान बटे बी का आणविक दरवेमान तो ये मुझे मालूब है आप सबको पता तो इस परकारते हम मोल प्रभाज निकालते हैं तो बटा मोल प्रभाज क्या मतलब हुआ किसी भी विल्यन में किसी एक यौगिक के मोल को जब हम कुल यौगिक के साथ तुल्ना में रखते हैं तो हम कहते हैं हमने उस यौगिक का क्या निकाल दिया अपर प्राणी निकाल दिया फिर से रिपड करता हूं ह undertake कुल योगी को, जहां सुनेंगे, इस विल्यन में कुल मोलो की संख्या के तुलना में, किसी एक योगी का मोलो की संख्या कितनी होगी, यह उस योगी का मोल परभाज कहलाएगा, एक फिर से रिपिट करता हूँ, क्या होता है, कुल मोलो की संख्या के सामने, किसी एक योगी का मोलों की संख्या कितनी पाई जाएगी ये उस योगिक का मोल प्रभाज कहलाएगा और अगर बेटा आप बी का अगर आप बी का निकालेंगे तो लगभग ये भी वय सही निकलेगा इसका स्क्रीनशॉट लीजिए फिर प्रस्ट में बनाएंगे हम लोग इसक्रीनशॉट लेंगे बेटा नाजमीन बेटा हां मैं सुबे नौ बजे लगभग हर दिन लाइव आउंगा सो मुआर से सुक्रुवार या सो मुआर से सनीमार कभी कभी सनीमार क्लास गैप होता है बाकि लगभग सो मौर से सनी मौर तक सुबे नौ बजे में हर दिन आपको मिलूँगा ठीक है तो चलो फिर प्रश्ण बनाएं प्रश्ण बनाएं तो लीजिए आपके सामने प्रश्ण आ रहा है बेटा मोल मोल हाँ या गया मोल अंश लीजिए इस प्रश्ण में बोला गया है कि एक बरतन है उस बरतन में दो योगिक हैं क्या क्या एने ओवेच है बेटा और जल है और जल तो चलो आपको क्या करना है इस प्रश्ण में आपको प्रत्यक घटक का मोल प्रभाज निकालना है तो आपको मोल प्रभाज निकालना है एने ओवेच का फिर आपको मोल प्रभाज निकालना है जल का चलो बना लोगे बना लोगे कि बताना पड़ेगा बेटा बना लोगे बताना पड़ेगा आपने मोल प्रभाज पहले भी इस चेप्टर में कई बार किया इसलिए पूछ रह नहीं होती मतलब पढ़ाई इतना बड़ा हो चुका है पढ़ाई इतना वाष्ट हो चुका होता है कि अप कोई गर्मी छुट्टी नहीं लगेगी अगर आप एक बड़ा लक्ष बना के रखें तो भूल जाओ छुट्टियों के बारे में कोई गर्मी छुट्टी नहीं होगी आपको पूरे गर्मी भर पढ़ाया जाएगा बैटा समर वेकेशन में लाइव क्लास अटेंड कर पाऊं इसलिए पूछ रहे हो हां बैटा पूरे अभी गर्मी भर क्लास थुरूआउट थूरूआउट आपके क्लास से सुबह चलेंगी चलिए अब आगे अच्छा बैटा ए अगर आपने अफ कमोल प्रभवाज निकाला मालो आपने हल किया आपने क्या लिया होगा बैटा एज Kommol नीचे एन ए ओएज का मोल और वाटर का मोल जब इसको हल की होगे तो यह उतर आया होगा 0.048 0.048 तो याद रखना अगर आपको किसी प्रश्ण में दो-दो चीजों का मोल प्रभाज निकालना हुआ तो आप किसी एक का ही मोल प्रभाज निकालना बाकी दूसरे को 1 से माइनस कर देना तो आंसर आ जाएगा बेटा याद रखना अगर किसी प्रश्ण में आपको दो-दो योगिक का मोल प्रभाज निकालना हो तो आप किसी एक कबस निकालना दूसरे को 1 से माइनस करोगे आपका आंसर आ जाएगा क्यों सर आ जाएगा कियोंकि किसी भी one में दो योगी को का मोल प्रभाज का योग 1 हो तो याद रखना थी आपका अगर किसी प्रशन में समय और मुझे बना दिखाद के साथ में तकी मैं यह सत् каж इसको बना सकते हैं अगर आपको ग्लुकोस का मोल प्रभाज निकालना है तो ग्लुकोस के मोल ग्लुकोस के मोल और क्या है इसमें साथ में जल है तो जल के मोल इसको और ऐसे लिखोगे बेटा इसको और ऐसे लिखोगे ग्लुकोस का द्रवेमान ग्लुकोस का आडविक द्रवेमान ग्लुकोस का आडविक द्र ग्लुकोस का द्रविमान किता दिया है 1.8 ग्राम, उसका अडू भार होता है बैटा 180 ग्राम, वी फिसक अडू भार किता होता अठार बस यहीं तो करना है आपको बताइए सब नहीं किया सब नहीं किया प्लिस कंफर्म करेंगे साबास तो बेटा अब हम लोगों ने यह चैप्टर कंप्लीट कर लिया बहुत बड़ा चैप्टर था करीब 13-14 क्लास लग गए हमको इस चैप्टर को पूरा करने में तो बेटा मैंने अपने तरफ से इस चैप्टर में जो कुछ में बता सकता था डीपली सी डीपली बता सकता था मतब मज़दार करके बता सकता था मैंने कर दिया मैंने आपको इस चैप्टर का सब कुछ बता दिया फि पूरा अलग अलग रहता है तो अब मैंने इस चैटर को पूरा कम्पीट करा दिया अगले जो क्लास होगा अगले क्लास में इस चैप्टर का हम हम MCQs करेंगे, MCQs कोशन करेंगे, और बैटा, MCQ करने के लिए, ये चेप्टर में आपको बहुत अच्छी पकड़ होनी जरूरी है, तो मुझे नहीं पता कि आपने सारा चेप्टर पूरा-पूरा पढ़ा है की नहीं, सारे क्लासेस आपने अटेंड किये हैं की नहीं, तो मै आप लोगों को दो दिन का टाइम देता हूं, तो बैटा, कल और परसो, दो दिन आप इस चेप्टर को अच्छे से पढ़ लो, सो मुआर को, यानि की मंडे को, मंडे को हम इस चेप्टर का, हम इस चेप्टर का MCQ करेंगे, और ये क्लास, जो MCQ वाली क्लास है, वो एक घंट से जादा समय भी लग सकता है, याद रखना, मैं आपको दो दिन का टाइम दे रहा हूं, टाइम इसले दे रहा हूं, क्योंकि आपने पूरच चेप्टर तो पढ़ लिया है, बैटा, पर मैं चाहता हूं कि MCQ भी आप से फटा-फट, फटा-फट बने, मुझे जादा effort लग होके आईएगा, तो बैटा, सुबे नौ बजे, सुबे नौ बजे, सो मुआर को, हम इस चेप्टर के MCQ करेंगे, एक बार अच्छे से पढ़ के आईएगा, मैं उमीद करता हूं, आप आएंगे, और MCQ जल्दी-जल्दी बना पाएंगे, तो चलिए, आप सब को बहुत-ब से खरिवादी टोब बजे को, हम इस चाल करता हुआवा भ सबना का स्बढ़ को, हम इस चाल सुälवादी करता हुआख रभणे पाएंगे, सर्दी-जलदी करता चा